हेलो बच्चों, welcome जय CLC. तो बेटा आज अपन Math-Chem का जो अपना पेपर नंबर 18 है उसका अपन सॉल्यूशन स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और बच्चों इस पेपर के अंदर अपने पास एरिया अंडर कर्व जो टॉपिक है कैलकुलस का, ठीक है, उसको कवर किया गया है, ठीक है। सो let's start, ठीक है। तो बेटा इसमें वही 30 सवाल है पेपर के, है ना, टेस्ट सीरीज के पैटर्न के हिसाब से इसमें भी 30 सवाल है। 25 सवाल के अंदर वही प्लस फोर माइनस वन मार्किंग रहेगा। और सेट बी के अंदर अपने पास इंटीजर टाइप के क्वेश्चन हैं जिसमें क्या है प्लस फोर एंड जीरो, ठीक है। तो बेटा पहला सवाल, find the area bounded by the curves, ठीक है ना, y equals to sin x, y equals to sin x and y equals to cos x between two consecutive points of intersection, ठीक है ना। तो बेटा इसको कैसे करेंगे देखिएगा। तो बेटा अपने पास वही है, इसका ग्राफ बना लेंगे अपन पहले। तो अपने पास ग्राफ कैसा बनेगा, इसका ग्राफ बन जाएगा sin x का बेटा ग्राफ ऐसा बन जाएगा, ठीक है, and graph of cos x will be like this one, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे क्या है, एक बार बेटा इंटरसेक्शन यहाँ पे होगा, एक तुम्हारा बेटा इंटरसेक्शन आपका यहाँ पे होगा। ये पॉइंट कौन सा आपका पाई बाय फोर, और प्यारे बच्चों ये आपका जो पॉइंट है ये कौन सा अपने पास five times of pi by four, ठीक है, this point, this point. तो आपको यार साफ साफ यहां से दिख रहा होगा कि जो एरिया अंडर कर्व्स है ना, इनके कॉन्सेक्यूटिव पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के बीच में कौन सा ऐसा एरिया रहा बोलो बेटा, ये साफ साफ दिख रहा अपने को ये एरिया ना, this part, this part, this is the area, ठीक है। तो इसको आंसर कैसे निकालेंगे बोलो बेटा, आपका निकल जाएगा बस पाई बाय फोर से आपको स्टार्ट करना है और five times of pi by four. Graph ऊपर आपको दिख ही रहा है साफ साफ बेटा, ग्राफ किसका ऊपर आ रहा है, साइन एक्स का, तो साइन एक्स माइनस का कोस एक्स और बेटा आपके पास dx, ठीक है। तो साइन एक्स का इंटीग्रेशन बेटा माइनस का कोस एक्स और कोस एक्स का माइनस, सॉरी साइन एक्स, तो माइनस का साइन एक्स, और limit will be from pi upon four to five pi by four. तो बेटा फाइव पाई फोर बाई ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, तो आपका बन जाएगा root one by root two, और यहां से माइनस का तो pi by four pi four, तो बन जाएगा four times one by root two, so that becomes two into root two. So बेटा इस सवाल का जो आंसर अपने पास बनेगा वो बन जाएगा first option will be correct. Okay, easy सवाल है। सेकंड वन देखिएगा, सेकंड वन इससे बच्चों क्या, find the ratio in which the area bounded by the curves, ठीक है, y square equals to twelve x and x square equals to बारह y is divided by the line x बराबर थ्री, ठीक है। तो इसका डायग्राम बेटा कैसा बनेगा देखिएगा, y square equals to बारह एक्स, तो इसका आपके पास ग्राफ बन जाएगा कुछ ऐसा करके, ठीक है। फिर हमारे पास यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू बारह वाई, तो इसका बेटा ग्राफ बन जाएगा अपने पास कुछ ऐसा ऐसा बन जाएगा। ये बेटा पॉइंट हमारे पास क्या आएगा, बारह कोमा बारह, ठीक है। अब उसने बोला find the ratio in which the area bounded by the curves, ठीक है, y square equals to बारह x and x square equals to बारह वाई, ठीक है, is divided by the line x equals to three. तो बेटा अपने पास क्या है, ये जो आपको लाइन दिख रही है ना यहाँ पे, this line is, this line is what you, ये बेटा लाइन है, है ना, ये लाइन है, this line. तो उसने बोला बेटा find the ratio in which the area bounded by this two graphs, ठीक है, is divided by the line. तो बेटा आपको ना ये वाला रेशियो निकालना है बेटा, ये वाला, इसको आपने ए वन मान लिया और बेटा आपने इसको ए टू मान लिया। तो आपको भी क्या निकालना है यहाँ पे, ये रेशियो निकालना बेटा, इन दोनों एरियाज ए वन और ए टू का रेशियो निकालना बस, ठीक है ना। तो बड़े आराम से कर सकते हैं हम। तो यहां से ए वन क्या आएगा बेटा, A one will be, A one क्या आएगा बेटा, ए वन साफ साफ दिख रहा है अपने को कि ये एरिया निकाल लीजिए आप, बाउंडेड एरिया, ये पार्ट का, इस पार्ट का एरिया निकाल लीजिए। तो ए वन यहां से अपने पास क्या बनेगा, अच्छा ये पॉइंट क्या आपका जीरो से तीन, तो जीरो से तीन और अपर पार्ट कौन सा इसका, रूट बारह एक्स माइनस, बेटा इसमें लोअर पार्ट कौन सा आपका, ये लाइन वाला पार्ट है, सॉरी ये वाला ग्राफ है, तो एक्स स्क्वायर अपॉन बारह और बच्चों डी एक्स, ठीक है भाई, ये बेटा अपने पास यहां बन गया, ठीक है, this is A one, ठीक है बेटा, ये अपना सेवन बन जाएगा, ठीक है। आप इसको इंटीग्रेशन कर लेना, वैल्यू पुट करें बेटा आपके पास यहाँ पे बनेगा फोर्टी फाइव बाई फोर, बेटा इसका यहाँ से वैल्यू बनेगा forty five by four A one का, ठीक है ना। अब मैं यहाँ से ए टू निकालता हूँ, देखिए ए टू यहाँ से अपने पास क्या बनेगा, ये पार्ट, तो ए टू पहले अपन बेटा उसका पूरे का एरिया निकाल लेते तो उसमें से ए वन बाहर कर देंगे तो ए टू बच जाएगा बस। मतलब मुझे ए टू ये वाला पार्ट निकालना है, ये पार्ट निकालना है। इसके दो तरीके हैं, एक तो तीन से लेके बारह तक इंटीग्रेशन कर दो, अपर पार्ट माइनस का लोअर पार्ट, ठीक है, तीन से बारह कर दीजिए आप। तो इसके लिए क्या करें बेटा, ए टू कैसे निकालें बोलो बेटा, ए टू अपना निकल जाएगा यहाँ पे तीन से लेके, ये तीन से लेके बारह, और अपर पार्ट कौन सा आपका, रूट बारह x minus x square upon twelve, ठीक है बेटा, और आपका डी एक्स, ये तो बचेगा आपका यार। देखो ए टू तीन से लेके बारह, तो बेटा ये तुम्हारे पास यहाँ पे आ रहा है, ये तुम्हारे पास बच्चों यहाँ पे आ रहा है one forty seven by four, है ना। इसको इंटीग्रेशन करने के बाद बेटा ये इसका वैल्यू बनेगा one forty seven by four. तो आपको एरिया रेशियो निकालना बस यहाँ पे, तो बस आ गया आपका। तो यहाँ से A two by A one, यहाँ से क्या है बेटा, A two by A one will be one forty seven को one forty five by four से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा बेटा, मतलब इसमें आंसर किस फॉर्म में दिए यहाँ पे, चलिए कोई दिक्कत नहीं, तो ए वन ए टू निकाल लीजिए, ए वन बाई टू निकाल लीजिए। तो ए वन क्या अपने पास फोर्टी फाइव बाई फोर अपॉन इसका क्या है वन फोर्टी सेवन, तो बेटा रेशियो क्या बनेगा अपने पास forty five upon one forty seven, ठीक है ना। सो that is answer, ठीक है। थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल बेटा, थोड़ा सा कैलकुलेशन वैसे यहाँ पे और कुछ नहीं है।
Next problem third one, find the area bounded by the this curve, ठीक है ना। तो इसका पहले डायग्राम बना लीजिए आप। अ, अपने पास क्या y equals to log mod x है ना, अपने पास क्या बेटा y equals to log mod x है। तो यार इसका डायग्राम अपने पास कुछ ऐसा बन जाएगा बेटा, ऐसा log mod x अगर आप कैसा बनेगा, कुछ ऐसा करके बन जाएगा बच्चों, ऐसा करके, ठीक है। ये वाला ये पॉइंट अपने पास है वन कॉमा जीरो और ये पॉइंट बच्चों अपने पास क्या माइनस का वन कॉमा जीरो, ये ना बच्चों। तो अपने पास है find the area bounded by this one and y equals to zero, and बेटा y zero कौन सा लाइन होगा आपका, ये लाइन होगा आपका, ठीक है। तो y zero से तो बाउंडेड एरिया कौन सा दिख रहा है बेटा आपको, दिख रहा है बाउंडेड जो एरिया दिख रहा है अपने को वो ये दिख रहा है बेटा ना, ये पार्ट, ये बेटा आपका आंसर बन जाएगा। तो इसको क्या करते हैं बोलो बेटा, एक्चुअल आंसर क्या बनेगा यहाँ से बोलो, एरिया बेटा आपका बन जाएगा, area will be twice of, बेटा ये पार्ट ये पार्ट दोनों सेम है, तो twice of integration from zero to one और किसका बोलो भाई, log x dx। अब log x का इंटीग्रेशन पता है अपने को, log x का इंटीग्रेशन क्या होता है, x log x minus x, तो यहां से क्या बनेगा twice of x log x minus x और लिमिट फ्रॉम जीरो टू वन। अब बेटा वन रखा तो ये वन वाला पार्ट जीरो, यहां पे रखा तो, तो बेटा बन जाएगा टू इंटू ये बन जाएगा वन, वन पे ये वन, सॉरी ये जीरो माइनस वन ना, और माइनस जीरो बेटा ये भी जीरो तो पूरा जीरो, तो क्या बन गया आपका माइनस टू का मोड। तो आंसर क्या बन गया बेटा, क्योंकि एरिया आपका नीचे आ रहा ना, देखो नीचे दिख रहा है आपको, तो आपको पता है कि लाइन से नीचे जो एरिया बनेगा वो नेगेटिव बनेगा, बट आंसर क्या बनेगा अपना, it should be positive. तो यहाँ पे क्या टू का मोड लगा दिया तो आंसर भी टू, ठीक है। तो बेटा इस पार्ट का आंसर क्या बनेगा आपका टू स्क्वायर यूनिट, ठीक है। Next one, fourth one, fourth part देखिए बेटा, वक्र x बराबर two y minus y square and y x से घिरा क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। मतलब ये बेटा आपके पास x के आपका x equals to two y minus y square and बच्चों अपने पास क्या y equals to and y axis, ठीक है। इससे बच्चों जो बाउंडेड एरिया आ रहा है वो मुझे यहाँ पे क्या करना है, है ना, फाइंड करना भाई। तो पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं आप। इस वाले कर्व का डायग्राम कैसा बनेगा, ये हमारे पास क्या x बराबर, सॉरी ये बच्चों हमारे पास क्या x बराबर ये हमारे पास बच्चों यहाँ पे x बराबर y कॉमन ले लिया यहाँ पे, तो टू माइनस का y, ठीक है। तो यार ऑब्वियसली बात है बन जाएगा आराम से इसका ग्राफ, ठीक है, y axis के अलोंग बन जाएगा। तो y axis के अलोंग बेटा क्या इसका ग्राफ बनेगा, देखो इस साइड से देखिएगा आप, तो डायग्राम कैसा बनेगा बोलो, जीरो और आपका टू, तो बेटा इसका डायग्राम कुछ ऐसा बन जाएगा अपने पास, ऐसा डायग्राम, ठीक है। This is the graph of x equals to two y minus y square, parabolic graph बनेगा but on the y axis. Find the area bounded by this curve and y axis. तो बेटा आपका ये y axis रहा, ये तुम्हारा कर्व रहा, तो एरिया बाउंडेड कौन सा आपका ये है ना, this is the graph answer. तो इसको निकालने का तरीका बेटा क्या होगा बोलो, जीरो से लेके टू और आपका x dy है ना। Y dx कब आएगा, जब आप एरिया फाइंड कर रहे हो अलोंग the x axis, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखें आप, ठीक है, कि एरिया आप किसी भी एक्सिस के अलोंग निकाल सकते हो, उससे कोई फर्क वाली बात नहीं है, ठीक है। बट इस बात का आपको खास ध्यान रखना है कि जब आप एरिया निकाल रहे हो किसके along, along the x axis, तो क्या आएगा, limit will be in the form of x and y dx. And जब बच्चों आप एरिया वाई एक्सिस के अलोंग निकाल रहे हैं तो क्या आएगा, limit will be in the form of y and it will be x dy, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बच्चों x dy है। अब value of x will be, तो जीरो से लेकर टू बच्चों, और x क्या आपका two y minus y square और आपका dy, ठीक है ना, ये बच्चों आपका बन गया यहाँ पे। तो अब इसको काउंट कर लें आप, अपने पास ये आ रहा बच्चों, तो जीरो से लेके two, two y minus y square और dy, ठीक है। अब इसका इंटीग्रेशन कर दें क्या, तो इसका पहले बन जाएगा y square by two minus y cube by three and limit will be from zero to two. अब बेटा टू लिख दीजिए आप, टू रख दीजिए आप, तो चार बटा दो, तो दो आ जाएगा, दो माइनस आठ बटा तीन, ठीक है। तो अब इसको यहाँ पे अपन देखें तो क्या आएगा बोलो, छह माइनस का दो, तो माइनस का दो बटा तीन, उसका मोड़ लगा दिया आप एरिया, तो एरिया अपने पास क्या बनेगा, सॉरी कहीं पे गड़बड़ कर देगा, two y minus y square, तो वाई स्क्वायर बाई टू, नहीं sorry y square by two नहीं बेटा, यहाँ पे तो वाई स्क्वायर तो टू से टू कट गया ना यहाँ पे, सॉरी इसको हटा दो यहाँ पे, तो ये बन गया चार, तो चार बारह माइनस का तो बन गया बेटा आपका चार बटा चार थे बारह ना, तो बारह बटा बारह माइनस आठ तो बन गया चार बटा तीन। सो बेटा इस सवाल का आंसर अपने पास क्या बन गया, चार बटा तीन, है ना, option four will be correct. Next पे जाओ पांचवे पे, सवाल पांच, ठीक है ना। तो बेटा इसमें अपने ग्राफ बनाना बस, ठीक है ना। यहाँ पे find the area bounded by y equals to sin inverse x and y equals to cos inverse x and x axis, ठीक है ना। Cos inverse x, sin inverse x and बच्चों x axis, ठीक है। इन तीनों साइड से बाउंडेड जो एरिया आ रहा है वो अपने को फाइंड करना है। तो चलिए इसका डायग्राम बनाते हैं पहले। एरिया अंडर कर्व में बच्चों क्या करना आपको, उसका ग्राफ ढंग से बनाना है, ठीक है ना, और आपको बस क्या करना है, इंटीग्रेशन को ढंग से बस अप्लाई करना है, ठीक है, बस वही आपका एरिया अंडर कर्व में क्या है, सिंपल ग्राफ प्लस इंटीग्रेशन, ठीक है, दोनों का मिला जुला आपका क्या है, एक संगम है, क्या है, एरिया अंडर कर्व। तो साइन इनवर्स एक्स का पहले ग्राफ बना लीजिए आप। तो साइन इनवर्स एक्स का बच्चों ग्राफ कैसा बनेगा अपने पास, ऐसा ऐसा बन जाएगा सब। और कोस इनवर्स एक्स का ग्राफ ये अपने पास कुछ बच्चों ऊपर से आके ऐसा आएगा, ठीक है, ऐसा आएगा, ठीक है। ये अपने पास क्या बच्चों एक कोमा जीरो है, ठीक है भाई। तो अपने पास बच्चों एरिया कौन सा आएगा बोलो, एरिया बच्चों अपने पास कौन सा है, sine inverse x, cos inverse x and x axis, ठीक है। वाई एक्सिस होता तो बच्चों ये आपका ये वाला पार्ट बाउंड होता, बट यहाँ पे उसने क्या बोला, एक्स एक्सिस, तो आपका जो बाउंडेड बच्चों एरिया होगा वो ये होगा आपका ना, ये होगा, ठीक है। ये पॉइंट कौन सा आपका, this point is pi by four, है ना, ये पाई बाई फोर। तो यार इसके दो तरीके हो सकते हैं, या तो यहां से लगा दो आप जीरो से one by root two sine inverse x का, और फिर वन पाई बाई फोर से लेके sorry one by root two से लेके वन और कोस वाले का। या बच्चों आप इंटीग्रेशन क्या करते हैं, अलोंग वाई एक्सिस करते हैं, तो अलोंग वाई एक्सिस, इससे आपका इजी पड़ेगा बच्चों, अलोंग वाई एक्सिस से। तो क्या जाएगा बोलो, वाई एक्सिस का अलोंग कैसे करें, limit will be in the form y, तो वाई जीरो से लेके कहां तक जा रहा है बोलो बेटा, जीरो से लेके अपर लिमिट क्या आपका पाई बाई फोर है, जीरो से लेके पाई बाई फोर। और ये अगर आप कौन सा आपका x निकालना आपको, तो ये अपने पास y equals to cos inverse x है, तो x क्या आएगा cos y, तो cos y माइनस का sin y और आपका dy, है ना भाई। ये ग्राफ ऊपर वाला माइनस का लोअर और dy। अब cos y का इंटीग्रेशन क्या होता है, sin y, तो sin y plus cos y और लिमिट कहां से कहां, जीरो से लेके पाई अपॉन फोर। तो ये one by root two, one by root two, तो रूट टू, तो रूट टू माइनस ये जीरो ये वन, तो रूट टू माइनस वन, तो आंसर क्या बनेगा बेटा, root two minus one. So option second will be correct, है ना, सेकंड बच्चों ऑप्शन विल बी करेक्ट, ठीक है। Next one, six one.
छठवां सवाल देखिए बच्चों, find the area of the region bounded by the curves, ठीक है ना। तो डायग्राम बना लो ढंग से इसका, बस डायग्राम बना रहे हैं अपन, y equals to x square by plus two, तो ये अपने पास बन गया एक्स स्क्वायर प्लस टू का ग्राफ, ठीक है। एंड y बराबर x, तो y इक्वल्स टू x बच्चों कहां से पास करेगा अपना, ये यहां से पास करेगा। ये लाइन कौन सा आपका, y बराबर x है, और फिर x बराबर जीरो से लेके बेटा तीन तक, x जीरो तो बेटा ये हो गया आपका, x जीरो तो ये हो गया ना, और x बराबर बेटा तीन ये हो गया, ठीक है ना। ये कौन सा आपका x बराबर तीन है, ठीक है। तो उसने बोला find the area of the region bounded by the curves, ठीक है ना, y equals to x square plus two, मतलब ये पहला branch, y equals to x means second branch, x बराबर जीरो मीन्स ये वाला ब्रांच, एंड x बराबर तीन बच्चों ये ब्रांच, ठीक है। तो आपका एरिया कौन सा बनेगा आपका, ये part, this part will be the answer. ये जो बच्चों यहाँ दिख रहा है अपने को ना, this will be our answer, है ना। ये जो आपको एरिया बाउंडेड दिख रहा है वो बच्चों अपने पास यहां से क्या बनेगा, अपना रिक्वायर्ड जो एरिया है वो यहीं से ही बच्चों के आपका काउंट होने वाला है। तो अब इसको कैसे निकालेंगे यार, रिक्वायर्ड एरिया को जीरो से लेकर तीन निकाल लीजिए, क्या बनेगा अपने पास, जीरो से लेकर तीन, है ना, जीरो से लेकर तीन। अपर ग्राफ कौन सा आपका, एक्स स्क्वायर प्लस दो का है, तो एक्स स्क्वायर प्लस दो माइनस लोअर ग्राफ बच्चों कौन सा आपका, एक्स है, है ना। जीरो से लेके बच्चों तीन तक, और अपर ग्राफ ये वाला, लोअर ग्राफ ये, बस, ठीक है। ये लगाते हैं आपका लिमिट, और जो इंटीग्रल फंक्शन बनेगा वो कौन सा बनेगा, अपर ग्राफ माइनस का लोअर ग्राफ। तो यहां पे क्या बनेगा, upper graph x square plus दो है, लोअर ग्राफ बच्चों की एक्स आपका, तो माइनस एक्स एंड आपका dx। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का x power three by three plus का दो x minus x square by two, ठीक है, और बच्चों जीरो से लेके तीन, ठीक है। अब इसमें पुट करके देखेंगे तो ये हमारे पास बच्चों आ जाएगा ट्वेंटी वन बाई टू, है ना, twenty one by two. So option first will be correct, option first will be correct. Next one, next one, ठीक है।
बेटा नेक्स्ट अपने पास क्या, find the area enclosed by the curves, ठीक है ना, एक्स स्क्वायर बराबर वाई। तो बेटा इसका पहले डायग्राम बना लीजिए आप। एक्स स्क्वायर वाई का बच्चों ग्राफ कौन सा बनेगा अपने पास, ये बनेगा, ये ग्राफ, ठीक है। फिर सेकंड हमारे पास कौन सा है, y equals to x plus two. तो बेटा जब x को जीरो y को जीरो किया तो माइनस टू, मतलब ये पॉइंट माइनस का टू कोमा जीरो, और जब हमने x को जीरो किया तो y का मान बनेगा बेटा टू, तो ये बन जाएगा, ठीक है ना। अब उसने बोला है कि find the area enclosed by the curves, ठीक है ना, x square equals to y and y equals to x plus two and x axis, ठीक है। तो बच्चों आपका इस ग्राफ से इस ग्राफ से एक्स एक्सिस है, तो तीनों से मिलकर आपका बेटा ये वाला जो एरिया ना वो यहाँ पे बाउंड हो रहा है। अब ये पॉइंट अपन निकालें, ये पॉइंट निकालें यहाँ पे ध्यान से, ये पॉइंट अपन यहाँ से निकालें तो अपने पास ये पॉइंट्स क्या बनेंगे बेटा, ये पॉइंट निकाल लीजिए आपका यार, उसमें रख दीजिए आप, तो एक्स स्क्वायर बराबर एक्स प्लस का टू, तो यहाँ पे एक्स का मान क्या आएगा बेटा, माइनस का एक और दो आएगा बच्चों, है ना। तो ये पॉइंट अपने पास कौन सा बन गया आपका, ये जो पॉइंट है बच्चों ना, ये पॉइंट अपने पास बन गया x equals to minus one, ये पॉइंट, ठीक है। तो अब इसका आंसर क्या निकलेगा बेटा, माइनस दो से लेके, आप इसमें ऐसा कर सकते हो कि माइनस दो से लेके माइनस वन लाइन के लिए, तो एरिया क्या बनेगा, एरिया बन जाएगा बच्चों माइनस दो से लेके माइनस एक, और किसके लिए बेटा, माइनस दो से लेके माइनस एक लाइन के लिए ना, तो लाइन के लिए यहाँ पे y क्या आएगा, लाइन के लिए बच्चों y क्या अपने पास x plus का दो dx और प्लस, अब बच्चों पैराबोला के लिए, तो पैराबोला के लिए कहां से बोलो, माइनस एक से लेके जीरो तक ना, तो माइनस एक से लेके जीरो और बच्चों एक्स स्क्वायर और dx, ठीक है ना। तो अब इसमें इंटीग्रेशन कर दो इसका, तो x square by two plus two x minus two से लेके माइनस एक और प्लस एक्स स्क्वायर का बच्चों x power three by three और माइनस एक से लेके जीरो, है ना। अब बच्चों सब पुट करेंगे ना तो तुम्हारे पास आंसर बन जाएगा इसका फाइव बाई सिक्स, है ना। You can calculate is easily ना, आप इसको बच्चों कैलकुलेशन जो है इंटीग्रेशन करने के बाद जो वैल्यू पुट करने वाली चीजें हैं, है ना, उसको थोड़ा सा मैं स्किप कर रहा हूँ एंड है ना, उसको आप आराम से इजीली क्या बच्चों पुट करके देख सकते हो, answer will be five by six, है ना। So option C will be correct. इस वाले पार्ट का बच्चों आंसर क्या बनेगा अपने पास, C part will be the answer, C part बच्चों will be the answer. Next सवाल eighth number, find the area bounded by Bounded by y equals to log x, तो बच्चों log x अगर अपने पास ऐसा बन जाएगा, माइनस का log x, तो बच्चों माइनस log x अगर आप कैसा बनेगा, ये अपर तो लोअर बन जाएगा आपका, ऐसा बन जाएगा सब, ऐसा वाला। ये पॉइंट कौन सा अपना एक कॉमा जीरो है। Y equals to minus का log e base minus x, ठीक है ना। तो बच्चों इसका अगर आप कैसा बन जाएगा अपने पास, फिर से फर्दर ऐसा वाला बन जाएगा, ऐसा वाला, और minus log e base minus x, ठीक है। तो बच्चों उसका अगर आप कैसा बन जाएगा बोलो, फिर से ऐसा बन जाएगा, ठीक है ना। तो find the area bounded by this four graphs, ठीक है ना। तो बाउंडेड एरिया बच्चों कहां दिख रहा है आपको बोलो, ये पार्ट देखो ना, ये पार्ट, ये पार्ट कंप्लीट जो ये पार्ट दिख रहा है बच्चों, ये अपने पास क्या बन गया यहाँ पे बोलो, this is the answer, ठीक है। अभी आपको मैंने बोला था ये बच्चों क्या बनेगा आपका रिक्वायर्ड जो एरिया बच्चों क्या बनेगा, फोर टाइम्स इंटीग्रल फ्रॉम, किसी एक का निकाल लो यार भाई, ये पार्ट, ये पार्ट, ये पार्ट, चारों का बराबर एरिया ना, चारों पार्ट्स का एरिया क्या भाई बराबर है, तो किसी एक पार्ट का निकाल लीजिए आप। तो four times zero to one log x और dx, ठीक है। इसका मैंने अभी निकाला था बच्चों, एक सवाल पहले किया था ना, इसका वैल्यू क्या था, वन आया था, तो ये बन गया फोर इंटू वन, तो आंसर क्या बन गया बच्चों चार। तो इस सवाल का अपने पास आंसर क्या बन गया four, four square unit. Next सवाल नाइन्थ वन, नाइन्थ वन बच्चों, है ना, नाइन्थ वन, ठीक है। The area of the region है ना इन विच बच्चों ऐसा हो रहा है, ठीक है, एंड एक्स पॉजिटिव आपका, तो आपको साफ साफ दिख रहा है बच्चों ये अपने पास y क्या है, y अपने पास है थ्री माइनस का two x minus x square, ठीक है। तो पैराबोलिक ग्राफ बनेगा तो, ठीक है, पैराबोला है ना ये तो। अब इसका वर्टेक्स कहां पे आएगा, इसका वर्टेक्स कहां पे आएगा बच्चों, वर्टेक्स के लिए y dash will be minus का टू माइनस का टू एक्स, सो वर्टेक्स कहां पे आएगा, माइनस एक पे आएगा। तो बच्चों इसका ग्राफ कैसा बनेगा, माइनस एक बच्चों आपका यहां पे आ गया, ये माइनस एक कोमा जीरो आ गया बच्चों यहाँ पे, है ना। अब इसका यहाँ पे पैराबोलिक ग्राफ का शेप कैसा बनेगा देखिएगा, माइनस एक यहाँ पे रखा तो तीन प्लस दो पांच माइनस एक, तो बच्चों इसका ग्राफ बन जाएगा अपने पास ऐसा, ये ग्राफ बन गया, ठीक है। ये वर्टेक्स इसका यहाँ पे बन गया माइनस एक कोमा चार। अब क्या बोला उसने, the area of the region in which this one and x positive बच्चों, एक्स पॉजिटिव कहां पे, यहाँ पे एक्स पॉजिटिव है, तो बच्चों एक्स पॉजिटिव और बेटा यहाँ पे वाई क्या आपका वाई मोर देन जीरो है, तो वाई मोर देन जीरो कहां बेटा, लाइन से ऊपर होगा, और x positive means what we have इस साइड में, और ये डायग्राम, तो बेटा बेटा ये आपका जो है ना यहाँ पे दिख रहा है, ये आपका पार्ट, ये part this much, this will be the answer. अब इसको निकालें कैसे बोलो भाई, एक्स पॉजिटिव बेटा इस साइड में, वाई पॉजिटिव उस साइड में, और आपका ग्राफ ये, तो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट और फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर बच्चों ये पार्ट, ठीक है। अच्छा ये इसका पॉइंट कौन सा बोलो बेटा, ये पॉइंट, ये पॉइंट निकालना पड़ेगा इसका। जब y को जीरो किया तो x का मान ये बेटा आ जाएगा, y को जीरो किया तो x का मान आ जाएगा एक, तो बेटा ये पॉइंट तुम्हारे पास है एक कोमा जीरो।
तो बेटा ये रिक्वायर्ड एरिया यहाँ से क्या बनेगा, जीरो से लेके एक वाई डी एक्स और वाई यहाँ पे क्या अपना थ्री माइनस का two x minus x square और आपका डी एक्स, ठीक है ना। अब इसको निकाल लीजिए यार, इसको निकालें कैसे बोलो बेटा, ये three x minus x square minus x power three by three और आपका जीरो से एक, तो तीन माइनस एक माइनस एक बटा दो, तो दो माइनस बटा एक बटा तीन, तो क्या बन गया आपका पांच बटा तीन। तो आंसर क्या बन गया सवाल का, फाइव बाई थ्री। तो इस वाले पार्ट का बच्चों आंसर क्या बना अपने पास, five upon three. So option first will be correct. जिन बच्चों का पांच बटा तीन आंसर आया है उनका बिल्कुल आपका आंसर सही है। नेक्स्ट सवाल टेंथ नंबर देखिएगा बेटा, दोनों ग्राफ बनाओ पहले, फाइंड द एरिया है ना, lying in the first quadrant है ना बेटा, फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर, ठीक है, and bounded by the curves, ठीक है। तो ये अपने पास कैसा बनेगा बच्चों, एक्स क्यूब बच्चों ग्राफ तुम्हारे पास ऐसा बनेगा, ठीक है। और जो फोर एक्स वाले बच्चों लाइन है वो कैसी बनेगी बोलो, वो लाइन तुम्हारे पास बच्चों कुछ ऐसी आएगी, ऐसा ऐसे आएगी, ठीक है ना, ऐसे आएगी बच्चों, ठीक है। अब मुझे बच्चों ये निकालना इसका ये पार्ट का आंसर है ना, ये पार्ट का आंसर। अब मुझे ये पॉइंट चाहिए इसका यार, तो पॉइंट कैसे निकालेंगे, इन दोनों ग्राफ्स का इंटरसेक्शन पॉइंट ना, तो कैसे निकालेंगे यार, एक्स क्यूब बराबर चार एक्स, तो यहाँ पे एक्स का मान क्या आएगा, जीरो आएगा, टू आएगा और माइनस का टू आएगा। तो बच्चों ये अपने पास पॉइंट कौन सा बन गया, एक्स बराबर दो, ये पॉइंट तुम्हारा कौन सा होगा बोलो, एक्स बराबर माइनस दो। बट उसने क्या बोला बेटा, एक्चुअल बाउंडेड एरिया कौन सा है, ये पार्ट प्लस ये पार्ट है ना, दोनों सेम सेम आ रहा है। बट उसने अपने बोला है कि इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो बेटा ये तो थर्ड क्वाड्रेंट तुम्हारा, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट ये बच्चों, तो मुझे ये निकालना बस। तो इस वाले पार्ट का आंसर क्या बनेगा, जीरो से लेके दो, अपर ग्राफ कौन सा आपका फोर एक्स है ना, तो four x minus lower graph कौन सा बच्चों, एक्स क्यूब का ग्राफ है। तो अब इसको फाइंड कर लें आप आप, तो ये बनेगा चार एक्स स्क्वायर, तो दो x square minus x power चार बटा चार और जीरो से लेके दो। तो यहां से बेटा क्या बनेगा बोलिए भैया, आठ माइनस का चार, तो आंसर क्या बनेगा अपने पास चार। सो इस वाले पार्ट का आंसर अपने पास क्या बनेगा बच्चों, four. So four square unit, ठीक है। टेंथ वाले पार्ट का आंसर क्या बन गया, चार बच्चों स्क्वायर यूनिट, ठीक है। बेटा नेक्स्ट वन देखिए ग्यारह सवाल, Next one, let f x का आपका बच्चों मिनिमम, इनका बच्चों मिनिमम लिया जा रहा है, ठीक है ना, and then area bounded by f x and x axis, ठीक है ना। तो बच्चों पहले इसका मिनिमम अगर आप बनाते हैं हम, देखिए कैसा बनेगा यार। ये अपने पास लाइन कौन सी है बोलो, this line is y equals to one plus x. तो ये कहां से पास करिए बोलो बेटा, ये लाइन तुम्हारी यहां से पास करेगी, ऐसे करके यहां से पास करेगी। ये पॉइंट कौन सा अपना, माइनस का एक कॉमा जीरो, और ये पॉइंट कौन सा बच्चों, जीरो कॉमा एक है, ठीक है। अब हम दूसरा ग्राफ बनाते हैं, हमारे पास ये ग्राफ कौन सा है देखिएगा अभी, y equals to root of one minus x, ठीक है बेटा। ये अपने पास कौन सा y equals to one minus x का रूट है, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, y square will be minus x minus एक, ठीक है ना। तो बच्चों ये पैराबोलिक ग्राफ बन जाएगा तुम्हारा। तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा बोलेगा, इसका बच्चों ग्राफ कुछ ऐसा आ जाएगा, ठीक है ना, ऐसा ग्राफ। ये पॉइंट कौन सा बनेगा तुम्हारे पास, एक कॉमा जीरो, ठीक है। तो अब रिक्वायर्ड एरिया कौन सा बोलो बेटा, उसने बोला है मिनिमम, तो बेटा मिनिमम का ग्राफ कौन सा बनेगा बोलेगा, कौन सा बनेगा देखिएगा बेटा, यहाँ पे तो अपर पार्ट है तो मिनिमम बच्चों यहाँ पे ये बनेगा, ठीक है, और इसके बाद बच्चों ये बनेगा, ये पार्ट, और कौन सा आपका एक्स एक्सिस। तो बच्चों आपके पास ये वाला जो आंसर है ना, ये पार्ट जो दिख रहा है आपको, ये part, this part will be the answer, this part बच्चों will be the answer, ठीक है। ये पार्ट बच्चों अपने पास यहाँ पे क्या सवाल का आंसर बन जाएगा, ठीक है ना, ठीक है। ये पार्ट बच्चों अपने पास यहाँ पे सवाल का क्या आंसर बन जाएगा, ठीक है। तो इसको निकालने का तरीका अपन वही अपना सकते हैं बेटा यार, देखिएगा, या तो आप ऐसा कर लो इसको यार कि माइनस एक से लेके जीरो, इसके दो तरीके हैं, अलोंग एक्स एक्सिस निकालेंगे इसको यार, तो कैसे निकालेंगे, माइनस एक से लेके जीरो, ठीक है, कैसे निकालेंगे बेटा, माइनस एक से लेके जीरो, ठीक है, तो माइनस एक से लेके जीरो, माइनस एक से लेके जीरो, और यहाँ पे लाइन आ रही है आपकी, तो लाइन यहाँ पे कौन सी बोलो, x plus one d x, और प्लस जीरो से लेके बेटा एक तक, जीरो से लेके एक तक कौन सा आपका ये पैराबोलिक ग्राफ का बनाना चाह रहा है, and that is one minus x का अंडर रूट डी एक्स। अब इसका इंटीग्रेशन कर दीजिए आप, तो x का x square by two, one का x और माइनस एक से लेके जीरो, प्लस इसका क्या बनेगा बेटा, वन माइनस एक्स की पावर थ्री बाई टू और यहाँ पे टू बाई थ्री, ठीक है ना, और माइनस वन, थोड़ा माइनस का साइन आपका बाहर आ जाएगा, यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पे जीरो से लेके एक, ठीक है, जीरो से लेके बच्चों एक। तो अब देखिएगा इसको बस फाइंड कर लो यार, पुट करके फाइंड करना इसको, ठीक है ना। देखिएगा इस पार्ट से जीरो तो माइनस यहां से एक बटा दो माइनस का एक माइनस का दो बटा तीन और यहाँ पे एक रखा तो जीरो है ना, और जीरो रखा था बच्चों माइनस का एक, ठीक है, ये बच्चों यहाँ बन जाएगा अपना माइनस का जीरो, ठीक है, सही बात है। तो ये बन गया अपने पास बच्चों यहाँ पे एक बटा दो और प्लस का दो बटा तीन, तो एलसीएम तुम्हारा आ गया यहाँ पे छह एलसीएम आ गया, तो तीन प्लस यहाँ पे चार सात, तो बेटा आंसर क्या बन गया आपका सात बटा छह। तो सवाल का आंसर क्या बन गया बच्चों seven by six. So seven by six option D will be correct, है ना, option D will be correct. Next one देखिएगा सवाल नंबर बारह, बेटा बारहवां सवाल हमारे पास देखिए यहाँ पे क्या है, बारहवां सवाल, ठीक है। If the area bounded between the x axis and the graph, तो बच्चों पहले इसका ग्राफ बना लीजिए आप, ये भी तुम्हारे पास पैराबोलिक ग्राफ होगा, तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा देखिएगा, यहाँ पे आपका तीन एक्स कॉमन आ रहा है, तो तीन एक्स कॉमन लेने के बाद यहाँ पे दो माइनस का एक्स, ठीक है, तीन एक्स इंटू दो माइनस एक्स। तो यार ये ग्राफ कैसा बनेगा अपने पास, ये ग्राफ तुम्हारे पास जीरो और दो, तो इसका ग्राफ अपने पास बनेगा बच्चों कुछ ऐसा, ऐसा ग्राफ बन जाएगा इसका ना, ऐसा ग्राफ, ठीक है, ऐसा ग्राफ बन जाएगा इसका यार। अब उसने बोला कि if the area bounded between the x axis, ठीक है, and the graph of this one between the ordinates x equals to one, x बच्चों वन कहां पे आएगा आपका, x आपका वन बच्चों यहाँ पे आएगा, यहाँ पे, यहाँ पे this point is one comma zero, ठीक है, क्योंकि इसका वर्टेक्स क्या आएगा छह माइनस का छह एक्स, तो x बराबर वन बच्चों इसका वर्टेक्स बनेगा अपने पास। Between the ordinates x equals to one and x equals to a, तो बच्चों a पता नहीं अपने को यार कि a कहां पे जाएगा, a का अपने को पता नहीं एक्चुअली में ना a कहां पे जाएगा अपना, ठीक है। तो अपना यहां से y क्या अपना, यहां बच्चों अपना y है छह एक्स माइनस छह एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो मुझे एरिया को बच्चों क्या लेके आना, नाइनटी लेके आना है, तो उसके लिए a कहां होना चाहिए आपका, ये पूछा आपने से, ठीक है। तो यार a कहां पे होगा बोलो, पहली बात तो इसका इंडिकेशन कर लीजिए आप, इसका इंडिकेशन क्या आएगा बोलो, छह एक्स माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर बच्चों। इसका इंडिकेशन क्या आएगा देखिएगा, क्या छह x minus three x square ना, ठीक है। इसका इंडिकेशन क्या आएगा यार, इसका इंडिकेशन बच्चों आएगा three x square minus x cube आएगा बच्चों, ठीक है। अब मान लीजिए मैं एक से लेकर दो वाला इस पार्ट का आंसर निकालना चाह रहा हूं, एक से लेकर दो वाले पार्ट का, तो इसका आंसर यहां से क्या बनेगा देखिएगा, एक से लेकर दो है ना, इतने पार्ट का आंसर क्या, इतने पार्ट का आंसर क्या बनेगा। फिर दो से लेकर तीन तक जा सकते हैं बच्चों अपन, अपने को एरिया 19 फाइंड करना है भाई, अपने को छोटे पार्ट में इसको ना टुकड़ों में जोड़ते हुए बच्चों अपने को जो आंसर उसको 19 लेके आना है, उसको 19 लेके आना है यार। तो यहां से क्या बनेगा, एक से लेकर दो, तो I two minus I one, ठीक है। इतने पार्ट का आंसर बच्चों क्या बनेगा, इतने पार्ट का क्या बनेगा देखिए यार, ये इतने पार्ट का आंसर। तो यहाँ पे ना अपन ये करेंगे ना यार, एक से लेकर दो वाले पार्ट का आंसर, तो अपर लिमिट माइनस का लोअर लिमिट एक से लेकर दो वाले पार्ट का, तो पहले बन जाएगा तुम्हारे पास ये चार बारह माइनस का दो की पावर तीन आठ माइनस एक रखा तो तीन माइनस एक, तो क्या बनेगा आपका चार माइनस का दो, तो बेटा यहाँ पे आपका बनेगा दो। मतलब इस पार्ट का बच्चों आंसर क्या बना, एरिया क्या बना दो। अब मैं इतना पार्ट का आंसर काउंट कर लूंगा, ये काउंट कर लूंगा बेटा दो से लेकर तीन वाले का, दो से लेकर तीन वाले का भी देख लीजिए आप क्या आएगा। तो इसी में क्या करते हैं अपन, दो से लेकर तीन पुट कर देंगे क्या, तो इसमें दो से लेकर तीन देख रहा हूं तो वो क्या आएगा देखिएगा, पहले तीन आएगा तो तीन मतलब दो से लेकर बच्चों तीन वाले का देख रहे हैं, दो से लेकर तीन तक का, उसका क्या आएगा तीन माइनस का दो तो सत्ताईस, सत्ताईस माइनस का सत्ताईस माइनस, इसको अपन दो पे देखें तो दो पे क्या आएगा देखिएगा, दो पे बारह, तीन चौक बारह, बारह माइनस का आठ, तो ये बच्चों क्या बना आपका माइनस का चार। माइनस चार क्यों आ रहा बेटा, क्योंकि एरिया आपका नीचे आ रहा है, तो इसका एरिया क्या बनेगा, मतलब इंटीग्रेशन बच्चों क्या होता है जब लाइन से बिलो होता है ना तो उसका लिमिट के अकॉर्डिंग बच्चों वैल्यू क्या आएगा नेगेटिव, बट एरिया लिखते टाइम क्या कर देंगे हम लोग उसको प्लस कर देंगे, ठीक है। तो बच्चों इसका अपने पास एरिया क्या आ रहा बोलो, चार आ रहा है। अब तीन से लेकर चार वाले निकालेंगे तो ऑब्वियस बात है इससे बड़ा एरिया है, क्योंकि ज्यादा एरिया कवर कर रहा है, नीचे ज्यादा मैक्सिमम ज्यादा आ रहा है ना, ये कम आ रहा है, ये ज्यादा दिख रहा है अपने को, तो ऑब्वियस बात है ये जो वैल्यू आएगी ना ज्यादा आएगी बेटा यहाँ से। तो I three से लेके तीन से लेके चार निकाल लो, अब तीन से लेके चार देखो बेटा क्या आएगा आपका, तीन से लेके चार वाले का, तीन से लेके चार वाले क्या आएगा, तो चार सौ सोलह, सोलह तीन अड़तालीस माइनस चार को सिक्सटी फोर माइनस तीन का तो सत्ताईस सत्ताईस जीरो, तो यहां बन गया बेटा माइनस का सिक्सटीन। बेटा इसका एरिया क्या आपको आएगा बोलो, minus sixteen means positive sixteen आएगा, ठीक है। अब देखिए सवाल को ढंग से पढ़िएगा आप बेटा। सवाल में क्या लिखा उसने, A can take the value है ना between the ordinates x equals to 1 to a is 19 unit, then a can take the values, ठीक है। तो बेटा a कहां पे आएगा, देखो एक से लेके बेटा दो तक आपका आ रहा दो, दो से लेके तीन तक आपका आ रहा चार, तो चार दो छह बना, तो 19 कब बनेगा, 19 कब बनेगा जब ए तुम्हारा यहां पे हो कहीं पे भी हो, तीन से लेके चार के बीच में होगा ना, क्योंकि तीन से लेके चार तक बेटा कंप्लीट आपका सोलह आ रहा है, तो सोलह चार बीस और आपका दो बाईस, मुझे क्या लेगा 19 लेके आना है, तो ऑब्वियस सी बात है जो ए होगा ना वो तीन से बच्चों ज्यादा होगा और चार से कम होगा। सो ए कहां पे होगा, A has to be in between three to four, तीन से ज्यादा होगा पक्का और चार से छोटा होगा, तब जाके तुम्हारा एरिया क्या बनेगा, दो यहां से चार यहां से और चार दो छह, और बच्चों आपका सोलह रहा ना, तो मान लीजिए एक कहीं पे आ रहा है, उसके लिए आपका किसी के लिए आपका तेरह भी बनेगा, तो तेरह और छह उन्नीस, ठीक है। इसी प्रकार से बच्चों आपका एक पॉइंट कहां पे जाएगा, एक से जीरो ना, एक से दो मेरा, तो जीरो से एक माइनस एक जीरो और माइनस दो से लेके एक, सिमेट्रिक हिसाब से बेटा एक पॉइंट आपका यहां पर भी आ जाएगा। तो आंसर, आंसर कौन सा बनेगा, टू वैल्यूज, वन बेटा तीन से चार में और दूसरा माइनस दो से माइनस एक। So option C will be correct, ठीक है। ये बढ़िया सवाल था, अच्छा सवाल था, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा तेरहवां सवाल, तेरहवां सवाल देखिए बेटा, इसमें क्या है, तेरहवां सवाल, ठीक है, इसको देखिएगा। The area of the region whose boundaries are defined by the this one 2 cos x and 3 tan x and y axis। तो 2 cos x y बराबर 3 tan x और y axis, बस इसका ग्राफ बनाना अपने को यार। तो अपने पास क्या बनेगा, 2 cos x ग्राफ कैसा बनेगा बेटा, वो अपना ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा ऐसा, ठीक है। और y x three tan x का, तो इसका ग्राफ सभी को दुनिया को पता ही है, इसका ग्राफ कैसा बनता भाई, ये पॉइंट कौन सा पाई बाई टू, तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा तुम्हारे पास ऐसा करके, एंड वाई एक्सिस, तो वाई एक्सिस अपने पास कहां पे दिख रहा है अपने को, ये वाला, तो two cos x three tan x and y axis, तो आपका एरिया कौन सा बन गया बेटा, ये वाला बन गया, ठीक है। और ये पॉइंट कौन सा बनेगा जहां पे दोनों ग्राफ्स का इंटरसेक्शन हो रहा बेटा, वो पॉइंट अपने पास बनेगा ये पॉइंट, ये पॉइंट कौन सा है, पाई बाई थ्री आएगा क्या, पाई बाई थ्री भी इसका मान थ्री रूट थ्री आएगा, इसका मान भी पाई बाई थ्री पे two into root three by two, तो आ जाएगा अपने पास यहाँ पे pi by pi by six पे क्या आएगा बेटा, ये पाई बाई थ्री पे ये बनेगा आपका पाई बाई सिक्स आएगा ना, पाई बाई सिक्स आएगा, हाँ, क्योंकि पाई बाई सिक्स पे ये बनेगा दो गुणा रूट थ्री बाई टू, तो दो से दो कट जाएगा, और पाई बाई सिक्स पे ये बनेगा तीन गुणा वन बाई रूट थ्री, तो रूट थ्री, तो बच्चों ये पॉइंट बनेगा पाई बाई सिक्स, ये पॉइंट, ठीक है। तो अब लिख दीजिए आंसर, बस आंसर क्या बनेगा बोलो, एरिया क्या बन जाएगा बोलो बेटा इसका, जीरो से लेके pi by six, upper graph कौन सा आपका दो कोस एक्स माइनस का लोअर ब्रांच कौन सा आपका थ्री टेन एक्स और आपका डीएक्स, ठीक है ना। मतलब एरिया निकालना बिल्कुल जादू तरीका है, सिंपल ग्राफ बनाओ, उसके बाद देखना है कि एरिया कौन कौन से ब्रांचेस से कौन कौन से ग्राफ से आपका जो एरिया है वो बच्चों बाउंड हो रहा है ना, कि कौन कौन से ब्रांचेस से अपना एरिया वो जो बाउंड हो रहा है, ठीक है, उसकी लिमिट स्टार्ट कहां से हो रही है, तो लिमिट स्टार्ट करते हुए, ठीक है, और उस बाउंडेड जो आपका जो इंटीग्रल फंक्शन बन रहा है उसी का क्या करना है बच्चों, अपने को बस इंटीग्रेशन करने के बाद अपने को एरिया निकालना होता है, ठीक है। तो अब इसका इंटीग्रेशन कर दीजिए आप, तो टू साइन एक्स माइनस इसका बनेगा थ्री टेन एक्स का क्या होता है अभी याद आ गया, लॉग सेक एक्स। अब लिमिट पुट कर दें जीरो से लेके पाई बाय सिक्स वाला, तो पाई सिक्स पे ये बन जाएगा एक माइनस का थ्री इंटू लॉग, और सेक पाई बाय सिक्स क्या होता है one upon cos pi by six, तो दो बटा रूट तीन, जीरो रखने पे ये भी जीरो और सेक जीरो होता है वन, तो लॉग वन जीरो, ये आ जाएगा आपका आंसर बेटा। तो वन माइनस का three log e base two minus, और बेटा ये ऊपर जाएगा तो रूट तीन की पावर माइनस का एक बटा दो, तो यहाँ पे आ गया जाएगा three by two log e base three, ये आ जाएगा। ये आपको कहाँ पे दिया देखिएगा, one plus three by two log e base three minus का थ्री लॉग ई बेस टू, है ना। So option B will be correct, option B will be correct. इस सवाल का अपना जो आंसर है वो बी हो जाएगा बच्चों, थर्टीन का बी हो जाएगा, ठीक है। अब फोर्टीन देखिए, फोर्टीन नंबर, फोर्टीन नंबर, ठीक है। The area of the close figure bounded by this one, ठीक है, एंड the abscissa axis, ठीक है ना बेटा। एब्सिस एक्सिस कौन सी होती है अपनी, है ना, एक्स एक्सिस होती है, ठीक है।
वह भुज एक्स के साथ होगा, ठीक है ना, ऐसा भी। तो डायग्राम सीधा दिख रहा है अपने को यार, ग्राफ सीधा वाई भी दिया अपने को, एक्स भी दिया है, तो आंसर क्या आएगा, रिक्वायर्ड एरिया क्या आएगा, माइनस एक से लेके प्लस एक, इसके लिए पहली ब्रांच काम में जाएगी तो माइनस एक्स स्क्वायर प्लस का दो डी एक्स, और फिर बच्चों क्या आएगा आपका, एक से लेके दो तक जाना ना, तो एक से लेके दो तक आपकी सेकंड ब्रांच बच्चों ये वाली यूज हो जानी है, तो दो एक्स माइनस एक और डी एक्स। अब इसको फाइंड कर लें आप, ठीक है। इसको फाइंड करने पे क्या बनेगा अपना देखिएगा, इस वाले पार्ट का minus x cube by three plus two x minus x से लेके प्लस एक प्लस यहां से क्या बनेगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और बेटा एक से लेके दो, ये बन जाएगा, ठीक है। लिमिट रखना बस इसमें बस, तो माइनस का एक बटा तीन प्लस का दो माइनस एक बटा तीन माइनस का दो प्लस चार माइनस का दो माइनस जीरो, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा बेटा ऐसे, माइनस का दो बटा तीन प्लस का चार, चार यहां से चार आठ तो छह, तो आंसर क्या बनेगा बेटा छह तीन अठारह तो सोलह बटा तीन, तो आंसर क्या बनेगा बेटा sixteen by three. So option first will be correct, है ना बेटा, पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है, first part will be correct. Easy सवाल था। फिफ्टीन नंबर देखिएगा सवाल पंद्रह, इसमें बच्चों के अपने पास ए का मान ज्ञात करो जिसके लिए वक्र this one वह निर्देशांक अक्षों के साथ निर्देशांक एक्स व रेखा एक्स बराबर एक से घिरा क्षेत्रफल क्या बेटा न्यूनतम है, ठीक है, मतलब coordinate axis and the line x बराबर ए है ना अटेंड्स the minimum values, ठीक है। तो ये जो ग्राफ बच्चों होगा अपने पास बेटा एक्स बराबर एक, ठीक है, एक्स बच्चों तुम्हारे पास एक तो यहाँ पे आ गया, और ये जो ग्राफ अपने पास बनेगा वो अपने पास कैसा होगा, जीरो बेटा एक का एक आ जाएगा, ठीक है ना। तो बाउंडेड जो एरिया बनेगा बच्चों यही बनेगा आपका कहीं पे, है ना, क्योंकि ये एक्स स्क्वायर ग्राफ आपका, तो वो ऑब्वियसली बात है ऐसा ग्राफ बनेगा, पैराबोलिक ग्राफ बनेगा इसका, ऐसा करके ऐसा पैराबोलिक ग्राफ बन जाएगा, ठीक है ना। तो मुझे मेरे पास है ना यहाँ पे आपका बच्चों ये आपका यहाँ पे क्या आपका एरिया बाउंड हो रहा है, बस यहीं पे आपका एरिया बाउंड हो रहा है। इसी एरिया को मुझे क्या करना है बच्चों, मिनिमाइज करना है, इसी एरिया को ना, इसी एरिया को मुझे क्या करना है, मिनिमाइज करना है। तो पहले इस एरिया को निकाल लीजिए आप, एरिया क्या बनेगा, जीरो से लेके एक तक जा रहा है, और a square x square plus a x plus one d x, ये एक आपका बच्चों बाउंडेड एरिया बनेगा। अब इसमें क्या इंटीग्रेशन कर दीजिए, तो a square x cube by three plus a x square by two और प्लस एक्स बच्चों, और जीरो से लेके आपका एक तक, ठीक है, जीरो से लेके आपका एक तक। अब इसमें लिमिट पुट कर दें आप, तो पहले पार्ट बनेगा a square by three plus a by two और प्लस बच्चों वन। अब मुझे इसको मिनिमाइज करना है, तो आप सब जो लोग जानते ही हो कि किसी भी है ना, किसी भी इक्वेशंस को है ना, किसी फंक्शंस को मिनिमाइज कब करेंगे बोलो, जब उसका डेरिवेटिव जहां पे जीरो होगा उसी पॉइंट पे वो क्या बनेगा बेटा, मिनिमम वैल्यू बनेगा, ठीक है ना। तो इसका डेरिवेटिव बना दें अभी, इसको मिनिमाइज करना अपने को, तो ए स्क्वायर का टू ए बाई थ्री और इसका ए बाई टू का plus one by two that is zero, तो two a by three will be minus का वन बाई टू। बेटा ए का मान यहाँ पे क्या है बोलो, माइनस का थ्री बाई फोर। तो बेटा ए का मान क्या बन गया, माइनस का थ्री बाई फोर। मीन्स ए जब आपका माइनस का थ्री बाई फोर है उस केस के अंदर ये जो बाउंडेड एरिया होगा that has to be minimum, ठीक है। तो ए का यहां से वैल्यू क्या बनेगा बेटा, माइनस का three by four. So option C will be correct, C part will be correct, ठीक है, C part will be correct one, ठीक है। थोड़ा नेक्स्ट सवाल देखिएगा, नंबर सिक्सटीन देखिएगा, नंबर सोलह। थोड़ा नंबर सोलह में हमारे पास क्या है यहाँ पे देखिएगा, the area of the region bounded by x बराबर zero, y equals to zero and x two, y two and y less than equals to e power x and y क्या बच्चों more than equals to log x आपका, ठीक है। तो पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं आप ढंग से यार। ये बच्चों आपकी y zero हो गई, ये तुम्हारे पास x बराबर जीरो हो गया, फिर हमारे पास यहाँ पे y क्या आपका ई पावर एक्स है ना, तो बच्चों ई पावर एक्स है तुम्हारे पास ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा। फिर हमारे पास यहाँ पे क्या है log x आपका, तो इसका बच्चों ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा। ये पॉइंट कौन सा आपका एक कॉमा जीरो है और ये पॉइंट बच्चों कौन सा आपका जीरो कॉमा एक है, ठीक है यार। अब बोला x बराबर दो, x दो बच्चों यहाँ पे होगा, y दो तुम्हारा यहाँ पे होगा, तो बच्चों मेरे पास ये पार्ट आ गया, ठीक है। तो अपने को the area of the region bounded by this one है ना, तो बच्चों अपना एरिया कौन सा बनेगा बोलेगा, अपना बच्चों एरिया बनेगा एक तो ये पार्ट और बच्चों एक तुम्हारे पास ये पार्ट, सॉरी सॉरी ये नहीं बनेगा यार, कौन सा बनेगा देखिएगा, ये लाइन और बच्चों तुम्हारे पास ये लाइन, ठीक है ना। एरिया कौन सा बनेगा देखिएगा बच्चों, x दो ये y दो है ना, तो बच्चों अपने पास ये कंप्लीट जो है ना ये वाला पार्ट है, इन सभी से बाउंडेड जो एरिया है वो ये बन जाएगा बच्चों। तो इसको भी कैसे निकालेंगे आप, देखो इस पार्ट का एरिया इस पार्ट का एरिया बिल्कुल सेम बन जाएगा तुम्हारे पास, तो इस एक पार्ट का एरिया निकाल लीजिए, वो क्या बनेगा एक से लेके दो और आपका log x, ठीक है ना, क्योंकि जितना पार्ट इस जो एरिया ये बनेगा उतना एग्जैक्ट एरिया यहाँ पे आने वाला है। तो एक से लेके दो log x dx, इसको निकाल लीजिए आप। इसका इंडिकेशन क्या होता है, x log x minus का x एक से लेके दो तक, एक से लेके दो तक, इसमें रखा तो दो, two log e base two minus का टू माइनस, यहाँ पे जब एक रखा तो ये जीरो और ये माइनस एक, तो क्या बन गया बेटा ये, ये बन गया अपने पास two log e base two minus का एक, है ना। तो अपने पास कंप्लीट अभी ये यहाँ से एरिया क्या बनेगा बेटा, इसका कंप्लीट क्या आएगा, ये दो ये दो चार स्क्वायर बन गया ना। तो अपना एरिया क्या बनेगा, चार माइनस ये भी और ये दोनों बराबर है ना, तो टू टाइम्स ऑफ इस पार्ट का area which is two times of log e base two minus one. तो आंसर क्या बन गया आपका, चार दो छह, तो छह माइनस का चार log e base दो है ना, छह माइनस का चार log e base दो है ना। तो बेटा फर्स्ट जो पार्ट इसका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है, first part will be correct. Seventeen देखिएगा, नंबर सेवनटीन है ना, the area seventeen number, वो इस पर सब प्रॉपर है ना, सब ढंग से, okay. The area bounded by the x axis, the graph y equals to fx, ठीक है, and the lines x equals to a to b is equal to this one. मतलब उसने ये बोला कि एक से लेके b तक और fx dx, वो अपने पास बच्चों यहाँ पे क्या आ रहा है, ये आ रहा है under root b square plus एक माइनस का रूट दो, ये तो आ रहा बेटा, ठीक है। Then F x क्या होगा बच्चों, ऑब्वियसली बात है बी आपका एक से बड़ा होगा, then F x is, तो एफ एक्स बच्चों यहां से क्या आएगा, तो दोनों साइड में अपन क्या कर दें, लेबनिज रूल लगा दें, दोनों साइड में क्या करते हैं बेटा, डेरिवेटिव कर दें हम। तो यहां से एफ ऑफ बी क्या आएगा बेटा, F of b will be, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, two b upon two into root over b square plus एक, रूट टू का जीरो, तो बेटा ये कट गया आपका यहां से, तो यहां से एफ एक्स क्या आएगा आपका, f x will be, f b आ रहा ना, तो f x will be x upon under root one plus x square ना, तो एफ एक्स बच्चों बन जाएगा x upon under root one plus x square, option D will be correct. Next देखिएगा अठारह नंबर, अठारह नंबर सवाल देखिए बेटा, एटीन में देखिए बच्चों अपने पास क्या है, let f x be non negative, f x क्या बच्चों ऋणात्मक संतत फलन है, इस प्रकार है कि वक्र y बराबर एफ एक्स, एक्स एक्स और कोटियों x बराबर pi by four and x equals to beta से घिरा क्षेत्रफल बच्चों ये दिया अपने को, तब f dash pi by two क्या होगा, तो इसमें भी अपने पास वही है क्या बेटा, पाई बाय फोर से लेके और अपना बीटा, है ना, और अपने पास एफ एक्स क्या रहा बोलेगा, पाई बाय फोर से लेके बीटा एफ एक्स, ये तो होगा भाई एफ एक्स का पाई बाय फोर से लेके बीटा, तो एरिया कैसे निकालेंगे, एफ एक्स का इंडिकेशन और कहां से कहां तक, पाई बाय फोर से लेके बीटा तक, और ऋणात्मक है ही नहीं आपका, वो पॉजिटिव फंक्शन है, तो ऑब्वियसली बात है इसी से ही आपका आंसर आ जाएगा यार, है ना। जब ग्राफ लाइन से ऊपर है तो इसी इंडिकेशन से कि आपका कुछ भी मोड वगैरह कुछ भी नहीं लेना अपने को, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ये इंडिकेशन कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो रिक्वायर्ड एरिया क्या बनेगा, पाई बाय फोर से लेके बीटा तक और एफ एक्स, और वो यहां से क्या दिया अपने को, beta sine beta plus pi by four into cos beta और प्लस और रूट टू इंटू बीटा। अपने से यहां से क्या पूछा बच्चों, अपने से पूछा f dash pi by two यहां से क्या आएगा, तो इसका डेरिवेटिव मार दो फटाफट बस। तो इसका एफ बीटा यहाँ पे ना लेबनिज रूल लगाने पे एफ बीटा यहाँ पे क्या आएगा बेटा, इसका भी डेरिवेटिव कर दो, तो beta cos beta plus sine beta plus, sorry minus आएगा ना, minus minus pi by four into sine beta और इसका बच्चों आ जाएगा रूट टू, ठीक है। अपने को f dash pi by two निकालना है तो फिर से इसका क्या करते हैं बेटा, डेरिवेटिव कर दें, तो f dash beta will be, फिर से क्या आएगा बेटा इसका, बीटा इंटू माइनस का साइन बीटा और प्लस का कोस बीटा, और यहां से बेटा आपका प्लस का कोस बीटा माइनस का pi by four into cos beta. अब यहां पे क्या करते हैं अपन, पाई बाई टू रख देंगे यहाँ पे, तो यहां से अपने पास f dash pi by two यहां से क्या आएगा बच्चों, f dash pi by two will be pi by two यहां पे रखा तो ये पार्ट जीरो, ये पार्ट भी जीरो एंड ये पार्ट भी जीरो। सो अपने पास यहाँ पे क्या आएगा बच्चों, माइनस का pi by two into sine pi by two will be one, तो ये बन गया वन, और कोस बीटा जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो। सो अपने पास एक्चुअल बच्चों आंसर यहां से क्या बन गया, माइनस का पाई बाई टू, ठीक है। So f dash pi by two will be minus का पाई बाई टू, ठीक है। तो बेटा आंसर क्या बन गया अपने पास, f dash pi by two will be minus का pi upon two. So option C will be correct, है ना। तो प्यारे बच्चों इस सवाल का जो आंसर बन रहा है वो अपने पास यहां से क्या रहा है, माइनस का पाई बाई टू, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा नाइनटीन नंबर सवाल, नेक्स्ट वन।
देखिए यार, the area enclosed between the curves, ठीक है ना, this one and the line x बराबर two a above the x axis, ठीक है। तो यार एक बार पहले अपन ढंग से इसका ग्राफ बनाएगा इस वाले पार्ट का, y square into two a minus x और बराबर बच्चों अपने पास यहाँ पे क्या एक्स क्यूब है ना, इसका ग्राफ बनाते हैं यार, ठीक है। तो अपने पास ये साइड क्या है बोलो, y square will be x cube upon two a minus x, ठीक है ना, ये आएगा बच्चों। तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे अपने पास आएगा बच्चों टू ए, ये लाइन कौन सा आपका एक्स बराबर टू ए आ गया। अब देखो यार ये अपने पास ये साइड पॉजिटिव है, सो ये भी साइड अपने पास क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, ठीक है। ग्राफ बनाने का तरीका ये तो रहेगा ना। अब यहां से अपने पास क्या एक्स बराबर जीरो है, ये लाइन कौन सा आपका एक्स बराबर जीरो है, तो ग्राफ तुम्हारे पास जीरो से लेकर आपका टू ए के बीच में बाउंड होगा बस। क्यों? क्योंकि इसके बाद तो ये नेगेटिव बन गया और यहाँ पे क्या बेटा ये साइड नेगेटिव बन जाएगी, तो अपने पास ग्राफ बच्चों यही बनेगा। और टू ए पे क्या है एसिम्प्टोट बनेगा, क्योंकि एक्स को टू ए रखते ही क्या बन जाएगा तुम्हारा टू ए, टू ए की क्यूब अपॉन जीरो, तो क्या बनेगा इनफाइनाइट। तो बेटा यहाँ पे कैसा ग्राफ बनेगा ऐसा, और जीरो पे तुम्हारा बनना है जीरो, बस आ गया आपका। तो बेटा ये तुम्हारा ग्राफ यहाँ बनना बस ये पार्ट, ठीक है। तो उसने क्या बोला अपने को, वक्र तथा x बराबर टू ए द्वारा परिबद्ध x अक्ष के ऊपर का क्षेत्रफल होगा। तो बच्चों अपने पास यही आंसर आ रहा है, यही अपना रिक्वायर्ड आंसर होगा बस। तो ये एरिया कैसे निकालेंगे यार इसको, इस एरिया को बच्चों हम कैसे निकालेंगे देखिएगा। तो अपना रिक्वायर्ड आंसर क्या बनेगा, area will be integral from zero to two a, और इसका y क्या है, इसका y बच्चों बन जाएगा root of x cube upon two a minus x और आपका dx। बोलिए बच्चों यहां तक कोई दिक्कत वाली बात? Y dx करते हैं ना, तो यहाँ पे y क्या बन गया आपका, y बच्चों अपने ये बन गया। अब इसको सोल्व कर लेंगे अपना आराम से यार, क्या दिक्कत है। मैं क्या कर रहा हूं, पुट x बराबर टू ए, क्योंकि टू ए माइनस एक्स है ना, तो टू ए, चलो मैंने साइन स्क्वायर थीटा पुट कर दिया बच्चों। तो यहाँ पे dx क्या बनेगा, dx बन जाएगा two a into two sine theta और साइन थीटा का कोस थीटा और आपका डी थीटा। बोलिए बच्चों यहां तक कोई दिक्कत वाली बात? तो अपने पास यहां से अपना एरिया क्या बन जाएगा, सॉरी इंटीग्रल क्या बन जाएगा, इसके लोअर लिमिट क्या आएगी, जब x आपका जीरो था तो थीटा भी क्या आएगा, जीरो आएगा बच्चों। जब x आपका टू ए है तो टू ए से टू ए कट गया और थीटा क्या आएगा बेटा, पाई बाई टू आ जाएगा ना, प्लस माइनस का pi by two, but we will take plus pi by two.
अब अंडर रूट के अंदर क्या आ जाएगा बच्चों, ये बन जाएगा तुम्हारे पास एट ए स्क्वायर साइन की पावर छह theta upon two a minus x. तो बेटा टू ए और आपका cos square theta into dx का बेटा dx अपने पास है चार a square sine theta cos theta और डी थीटा, ठीक है बेटा। अब देखो यहाँ पे क्यूब आएगी ना भाई, ए से स्क्वायर से बेटा आपका एक पावर कैंसिल हो गई, टू पावर बच गई, यहाँ पे चार आ गया बच्चों। तो अपने पास यहाँ पे एरिया क्या बनेगा, देखो दो बाहर आ जाएगा यहाँ से और चार दो नहीं आठ, ठीक है, एक ए यहाँ से बाहर आ जाएगा तो एट ए क्यूब, ठीक है। कोस स्क्वायर से बच्चों ये कोस आपका यहाँ से उड़ जाएगा, अंदर से अपने पास क्या आएगा, साइन की पावर तीन बाहर आएगी, एक यहाँ पे साइन, तो साइन पावर चार थीटा और डी थीटा। बोले बेटा यहाँ तक सही है क्या? इसको मैंने सिंप्लीफाई करके बच्चों इस रूप में लिख लिया है, ठीक है भाई। आपने क्या करना अभी यहाँ पे, and of course limit is from zero to pi by two. अब इसको अपन क्या करेंगे यार, अपन जानते हैं इसको पावर छोटा कर लेंगे इसका, तो दो अंदर लेके जाएंगे, यहाँ पे चार यहाँ लिख देंगे आपका, तो चार a cube integration zero to pi by two और टू साइन, इसको अपन क्या लिखेंगे आपका, इसको लिख देंगे अपन, हमारे पास क्या देखेगा साइन स्क्वायर थीटा है ना, इसके पावर बच्चों अपने पास क्या दो है, ठीक है। तो इसको अपन क्या लिखेंगे बताओ, चलो इसको आठ लिखते हैं एक बार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। साइन स्क्वायर अपन लिख सकते हैं आपका वन माइनस का cos two theta upon two, इसी का पावर दो है ना, वन माइनस का cos two theta upon two, इसी का पावर दो बच्चों आ जाएगा, ठीक है। अब इसके दो पावर बाहर निकाल दो, यहाँ पे बन जाएगा दो a cube limit from zero to pi by two, ये one plus cos square two theta minus two into cos two theta. फिर से बेटा यहाँ पे क्या करना है, इसका पार्ट का तो आंसर आपका, इस वाले पार्ट का आंसर आपका कोस का साइन में आएगा तो वो जीरो आपका, ये पार्ट तो बेटा आपको जीरो दे देगा, ठीक है ना, क्योंकि इसका इंटीग्रेशन करें तो क्या आएगा आपका sine two theta by two आएगा, उसमें जीरो पे भी जीरो, पाई बाय टू भी जीरो, तो इस पार्ट का तो देखना ही नहीं आपका। और यहां से बनेगा यहां से बन जाएगा तो टू ए क्यूब, और बेटा यहां से क्या बनेगा देखिएगा, one plus cos square theta को मैं यहां से क्या लिखूंगा, one plus cos four theta upon two, ठीक है। तो बच्चों पाई बाई टू यहां से आएगा, पाई बाई टू यहां से आएगा, तो यहां से क्या बन गया आपका, यहां से बच्चों अपने पास बनेगा two a cube into pi by two यहां से, pi by two, pi by two यहां से आएगा बच्चों, पाई बाई फोर तुम्हारा यहां से आएगा, ठीक है, ये बनेगा, क्योंकि यहां से अपने पास बनेगा वन बाई टू, तो पाई बाई टू के साथ ये बनेगा, तो यहां से बना टू ए क्यूब इंटू ये बन गया अपने पास चार कॉमन एलसीएम आ गया, तो चार के साथ आपका बन गया यहाँ पे दो पाई, तो तीन पाई बटा चार, दो से दो कट गया बच्चों, तो क्या थ्री पाई है ना बच्चों, ये बन जाएगा तुम्हारे पास, कौन सा आंसर बन जाएगा सवाल का, ए स्क्वायर ना, यहाँ पे a square a square a square आपका, तो बेटा आपका आंसर बन गया यहाँ पे three pi a square by two, ठीक है, three pi a square by two, तो option B will be correct है। थोड़ा सा कैलकुलेशन है, इंटीग्रेशन, बाकी कुछ भी नहीं है, सवाल इजी है। नेक्स्ट ट्वेंटी नंबर देखिएगा, ठीक है, देखिए बेटा ट्वेंटी नंबर क्या अपने पास, ठीक है, twenty number, the area bounded between the by the graph, ठीक है बेटा, एक तो ये है एंड द लाइंस, तो बेटा ये तो अपने पास पैराबोलिक ग्राफ है, वाई स्क्वायर क्या अपने पास माइनस एक्स माइनस वन है, तो ये तो पैराबोलिक ग्राफ बन गया आपका ये वाला पार्ट, इसका ग्राफ कैसा बनेगा अपने पास, ऐसा बन जाएगा साहब। ये पॉइंट कौन सा अपना ए कोमा जीरो पे है ना, ए कोमा जीरो पे आ रही तो, एंड द लाइंस वाई क्या अपने पास मोड एक्स बाई एक्स है, तो मोड एक्स बाई एक्स का ग्राफ कैसा बनेगा बेटा, एक्स जब पॉजिटिव बेटा तो आपके पास बनेगा ये वाला पार्ट, और जब तुम्हारे पास एक्स नेगेटिव बेटा तो ये आपका ये वाला ग्राफ, ठीक है। अब उसने बोला कि x minus एक से लेके वन बाई टू तक, तो माइनस एक कहां पे आएगा बेटा, यहां पे आएगा, this part is x equals to minus का एक, एंड ये पार्ट क्या आपका x equals to one by two, तो ये पार्ट x बराबर एक बटा दो, ठीक है। तो बाउंडेड एरिया कहां दिख रहा है अपने को, देखो एक तो यहां दिख रहा है अपने को बच्चों, और एक तुम्हारे पास यहां से लेके यहां तक दिख रहा है यार। अब इसको निकालेंगे कैसे यार, इसको निकालने का तरीका क्या रहेगा बोलो, देखो माइनस एक से लेके बेटा यहां जीरो तक आ जाएगा पहले पार्ट तो, तो माइनस एक से लेके जीरो, और अपर ग्राफ कौन सा आपका, अपर ग्राफ तुम्हारे पास माइनस एक है ना, और लोअर ग्राफ बच्चों ये अपने पास अपर ग्राफ माइनस एक माइनस, बच्चों ये ब्रांच कौन सी है, लोअर ब्रांच कौन सी बोलो, लोअर ब्रांच हमारे पास कौन सी होती है बोलो बेटा, है ना, अपने पास कौन सा बोलो, अपने पास y क्या बेटा, देखो यहां से क्या अपने पास y square क्या अपने पास वन माइनस एक्स है ना, तो यहां पे y क्या आएगा बोलो बेटा, plus minus under root one minus x आने वाला है, ठीक है। तो ये ब्रांच बनेगी माइनस वाली और ये ब्रांच बच्चों बनती है प्लस वाली। तो माइनस एक से लेके जीरो, माइनस एक, minus under root one minus x है ना, माइनस वाली ब्रांच और dx, और प्लस बच्चों जीरो से लेके आपका एक बटा दो, और अपर ब्रांच कौन सी है यहाँ पे एक माइनस, ये ब्रांच कौन सी है आपकी वन माइनस एक्स, ठीक है। अब बच्चों इसका सिंपल इंटीग्रेशन करना है, ठीक है ना, बस वही तो यार, समझ गए इस बात को भाई। माइनस एक से लेके ये जीरो तक आ जाओ, अपर ब्रांच कौन सी है माइनस एक, लोअर ब्रांच कौन सी बेटा, मैं ऐसा बोल रहा हूं बेटा, ये ब्रांच हमारे पास कौन सी है y equals to root of one minus x, ये ब्रांच हमारे पास बेटा कौन सी है नीचे वाली, मतलब इसके नीचे वाली ये ब्रांच कौन सी है minus under root one minus x. तो क्या करेंगे, माइनस एक से लेके जीरो माइनस एक, उसमें से माइनस करेंगे किसको भी, इस वाली ब्रांच को, इस ब्रांच को देखो माइनस एक माइनस इस ब्रांच को मैंने यहाँ पे माइनस कर दिया है, और प्लस जीरो से लेके बेटा वन बाई टू तक, इसमें क्या करेंगे अपर ब्रांच माइनस का लोअर ब्रांच, तो अपर ब्रांच इसमें कौन सा है वन है, तो one minus root over one minus x d x, ठीक है। अब इसका सिंपल सा इंडिकेशन है, वैल्यू पुट करेंगे तो अपने पास बच्चों ये आपका सवाल का आंसर आ जाएगा three by root two minus ग्यारह बटा छह, three by root two minus का इलेवन बाई सिक्स, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन करना है, ये वैल्यूज पुट करनी है, और आपको इस सवाल का पहला जो पार्ट है वो आपको बच्चों मिल जाएगा, फर्स्ट पार्ट, ठीक है, सिंपल इंटीग्रेशन है। नेक्स्ट सवाल twenty first, sorry twenty first, twenty first देखिएगा, find the area bounded by the curves, ठीक है ना, बाय the curves, ठीक है ना, x square equals to four y and straight line x equals to four y minus two. तो इसका ग्राफ बना लो पहले आप, इसका ग्राफ कैसा बनेगा, ऐसा बन गया। इसका कैसा बनेगा, जब x को जीरो पुट किया तो y का मान एक बटा दो, ठीक है, और जब y को जीरो किया तो x का मान माइनस दो, इसका ग्राफ बेटा ऐसा बन जाएगा, ठीक है। ये पॉइंट कौन सा आपका माइनस का दो कोमा जीरो, ठीक है। तो अपने को क्या है, find the area bounded by this one, तो बाउंडेड एरिया कहाँ दिख रहा है अपने को, ये तो बस बाउंडेड एरिया। अब ये पॉइंट और ये पॉइंट निकालो बस, सीधी सी बात है, ऑब्वियस सी बात है। अब इन पॉइंट्स को कैसे निकालेंगे यार, उसको वहां डाल दीजिए, तो चार वाई बराबर वाई स्क्वायर, सो चार वाई, एक सेकंड एक सेकंड, X square equals to four y आ रहा ना बच्चों अपने पास, तो यार ऐसा कर लो इसको आप कि एक्स स्क्वायर बराबर चार वाई, और चार वाई यहाँ से क्या आएगा बोलो, एक्स प्लस का दो आ जाएगा ना, बराबर एक्स प्लस का दो आ जाएगा साहब। तो यहाँ पे x square minus x minus का दो बराबर जीरो। तो बेटा इसके रूट्स क्या आएंगे, एक और सॉरी माइनस एक और दो आ जाएंगे साहब, है ना, माइनस एक और दो। तो ये बस आ गया आपका यार, ये पॉइंट कौन सा आपका माइनस एक पे, ये दो पे, तो आंसर क्या बनेगा अपना माइनस एक से लेके दो। अपर ग्राफ कौन सा आपका लाइन का है, तो लाइन में वाई क्या बनेगा तुम्हारा, लाइन का वाई निकालेंगे ना पहले, लाइन का वाई माइनस पैराबोला का वाई, तो लाइन का वाई क्या आएगा एक्स प्लस का दो बटा चार माइनस पैराबोला का वाई क्या आएगा बेटा एक्स स्क्वायर बाई चार और आपका dx, ठीक है। अब इसको निकाल लीजिए आप, क्या बनेगा इसका, इसका बनेगा एक्स स्क्वायर बाई दो तो x square by eight plus एक बटा दो ना, तो एक्स बटा दो माइनस एक्स की पावर तीन बटा तीन, तो एक्स की पावर तीन बटा बारह, और लिमिट क्या रखना अपने को माइनस का एक से लेकर दो तक रखना बच्चों, ठीक है। रख लीजिए आप आराम से, आ जाएगा आंसर अपना। दो रखा तो एक बटा दो प्लस एक माइनस आठ बटा बारह माइनस एक रखा तो एक बटा आठ माइनस का एक बटा दो और ये माइनस माइनस प्लस एक बटा बारह, ठीक है। अब एलसीएम एलसीएम यहां से ले लो बेटा, नाइन बाई एट आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, nine by eight will be the answer. इसका बेटा आंसर आपका नाइन बाई एट आ जाएगा, ठीक है, नाइन अपॉन एट। बाईस नंबर आ जाएगा बेटा, बाईस नंबर। तो वैल्यू ऑफ ए, मतलब ऐसा सवाल मैंने पहले बेटा आपको करवा दिया है, एग्जैक्ट सेम सवाल है, है ना, एग्जैक्ट बेटा सेम है आपका सवाल यहाँ पे दिख रहा है अपने को। Value of a for which the area bounded by the curves, ठीक है ना, y equals to zero मतलब एक्स एक्सिस, x बराबर ए से ले दो हैज the least value, है ना। तो क्या करेंगे, एरिया कैसे निकालेंगे, ए से लेके दो ए, और एरिया फंक्शन कौन सा आपका x by six plus one upon x square, ठीक है ना, और dx, ठीक है ना। बच्चों आपका JEE मेंस के पेपर के अंदर आपकी खास बात यह है कि एरिया का सवाल थोड़ा सा मे बी लेंदी हो सकता है, बट इजी रहेगा आपका। एरिया का आपको जो सवाल है बच्चों वो क्या आपका इट में भी लेंदी, बट बच्चों सवाल क्या अपना ऑब्वियस बात है हमेशा ही आपका इजी सवाल रहता है, ठीक है, करने वाला सवाल होता है, ठीक है ना, उसको टाइम के अंदर बच्चों आप कर सकते हो सवाल को, ठीक है। तो बहुत ढंग से इसके प्रैक्टिस रखें चैप्टर की आप। तो x by six plus one upon x square d x, इसका इंडिकेशन कर दो अभी यार फटाफट। इंडिकेशन क्या है इसका आपका, एक्स स्क्वायर बाई बारह, ठीक है, क्योंकि एक्स का एक्स बाई टू आएगा, एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा ना, और प्लस इसका आएगा बच्चों एक्स की पावर माइनस दो का एक्स की पावर माइनस दो प्लस एक, तो माइनस एक बटा एक्स, ठीक है, और ए से लेकर बच्चों दो ए। अब लिमिट रख दो इसमें यार, तो यहाँ पे दो ए रखा तो दो ए को रखा तो बच्चों यहाँ पे कितना है अपने पास, चार ए स्क्वायर अपॉन बारह माइनस एक बटा दो माइनस ए रखा तो ए स्क्वायर बाई बारह और माइनस का वन बाई ए, ठीक है ना भाई। तो ये अपना क्या बन गया यहाँ पे, ए स्क्वायर बाई तीन, सॉरी ए स्क्वायर बाई तीन आएगा, minus one by two A और माइनस का ए स्क्वायर बाई बारह माइनस का वन बाई टू ए प्लस का वन बाई टू, तो प्लस का वन बाई टू ए, ठीक है, ये आ जाएगा बेटा, ठीक है। अब इसको आप सोल्व कर लीजिए। आप बारह यहां से आपका एलसीएम आ गया, तो यहां से बच्चों आपका बारह एलसीएम आ गया, तो बारह चार ए स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर, तो थ्री ए स्क्वायर अपॉन बारह, चार बारह एलसीएम आ गया तो चार माइनस तीन, ठीक है ना, और प्लस का वन बाई टू ए। तो बेटा ये क्या बन गया आपका इसमें ए स्क्वायर बाई चार बन गया ये तो, और प्लस का वन बाई टू ए, ठीक है ना। ये बच्चों क्या आपका एरिया है ना, ये एरिया है। अब मुझे क्या करना है बेटा, इसी को ही मिनिमाइज करना है बस यार। तो मिनिमाइज कैसे करेंगे, सिंपल सी बात है, इसका डेरिवेटिव करते हैं आप तो बस। तो इसका डेरिवेटिव बच्चों यहां से क्या बनेगा, टू ए बाई फोर, और यहां से क्या बनेगा माइनस का one upon two A square and that is zero, ठीक है। तो ये one by two one by two बेटा यहां से जीरो हो गया आपका, तो A cube will be one, तो बेटा ए का मान क्या बन गया अपने पास one. So value of A will be one, then area becomes minimum. तो इस पार्ट का आंसर क्या बन गया बच्चों, value of A will be one, है ना, option C will be correct, ठीक है। नेक्स्ट सवाल पे जाओ, तेरह नंबर सवाल, तेईस नंबर बच्चों ना, तेईस नंबर। डायग्राम बनाओ बेटा, इसका डायग्राम बनाओ पहले। ये अगर आपका ऐसा बनेगा देखिएगा, जीरो और तीन, तो बेटा तीन से आगे आपका जब रहेगा तो पॉजिटिव रहेगा ग्राफ ऐसा, और यहां पर भी ऐसा रहेगा ग्राफ। और दूसरी अपन लाइन कौन सी बेटा, वाई एक्स टू एक्स है, तो ये लाइन कैसे पास करेगी बताओ, ऐसे करके यहां से ऐसे पास कर जाएगा आपके, ऐसे करके, मतलब तुम्हारा ऐसा रहेगा, यहाँ पे ऐसे बेटा ऐसे पास कर जाएगा, ऐसे नीचे से रहेगी, ठीक है ना, ऐसा पार्ट।
बेटा ये अपना पहला ग्राफ कैसा बनेगा देखिएगा, जीरो और तीन पे ना, तो जीरो और बेटा तीन, ठीक है। थोड़ा इसका ग्राफ तुम्हारे पास बनेगा कुछ ऐसा करके, है ना, ऐसा करके, मतलब ऐसा ग्राफ बन जाएगा बेटा इसका, ऐसा ऐसा ग्राफ बनेगा इसका, ठीक है। और जो लाइन वाई टू एक्स वाला लाइन बेटा वो कैसे पास करेगी, ऐसे करके ऐसे पास करेगी, यहाँ से ऐसा, और बेटा आपका फिर यहाँ से लेके ऐसा ऐसा पास कर जाएगा, ठीक है। ऐसे तो पास करेगी ना, ऐसे पास करेगी बेटा, ठीक है, ऐसे पास करेगी यार, ऐसे तो नहीं यार, बल्कि थोड़ा सा इसको ढंग से बनाते हैं एक बार। जीरो और आपका तीन, पहले इन दोनों पॉइंट्स का ग्राफ्स का इंटरसेक्शन पर निकाल लीजिए आप। वो क्या कहेंगे बोलो, x into x minus तीन का स्क्वायर बराबर x, तो बेटा एक तो x zero आपका आ गया, और एक कौन सा है बोलो, x minus का तीन बराबर प्लस एक माइनस एक, तो x का मान एक तो चार आ गया, एक बेटा दो आ गया। तो दोनों ग्राफ कहाँ कहाँ पे, दो पे चार पे बेटा कट करेंगे, एक दो पे एक चार पे, ठीक है ना। तो ये लाइन तुम्हारे पास ऐसे बन जाएगी बेटा, ऐसे करके, ठीक है। ये तो वाई एक्स एक्स है, और ये अपने पास ग्राफ कैसा बनेगा आपका, जीरो से तीन के अंदर ये भी पॉजिटिव ये पॉजिटिव, तो आपका ऐसा करके ऐसा ग्राफ बन जाएगा इसका। और बेटा फिर से बेटा यहाँ पे क्या आपका तीन से लेकर आपका एक बार बेटा फिर से ऐसे कट करेगा, ऐसे कट करेगा, ठीक है। तो बेटा बाउंडेड एरिया तो यहाँ दिख रहा अपने को, एक तुम्हारा यहाँ दिख रहा अपने को, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे यार अपने इसको, एक तो अपने पास दो पे इसको कट कर रहा है, मतलब ये पॉइंट कौन सा अपना दो है, एक अपना चार है बेटा। तो इस पार्ट को इस पार्ट को निकाल लीजिए आप। तो कैसे निकालेंगे बोलो, जीरो से लेके दो तक अपर पार्ट कौन सा आपका, x into x minus तीन का, ये करेंगे ना अपर पार्ट माइनस का लोअर पार्ट, तो x into x, x into x minus three का square minus x d x, ठीक है ना। और बेटा इस पार्ट को क्या करते हैं आप, प्लस यहां से क्या बेटा आपका ये पार्ट कौन सा आपका बोलो, यहाँ पे ये पार्ट मतलब जीरो से लेके दो तक अपना गया, और फिर यहाँ पे अपना क्या आपका ये ये पार्ट अपना कौन सा आएगा आपका यहाँ पे तीन से लेके जीरो से लेके आपका दो आ गया एक तो, और इसको चार पे कट कर रहा आपका, ठीक है ना। जीरो से लेके दो, या फिर ऐसा कर लो बेटा जीरो से लेकर दो निकालो, उसको दो से गुणा कर दें फिर आप, है ना, फाइनली, ठीक है। या फिर ऐसा नहीं करना चाह रहे हो बेटा तो फिर क्या कर लो आप, अदरवाइज जीरो से दो अलग निकाल लो और फिर बेटा आपका दो से चार इसको अलग निकाल लें आप, दो से चार, ठीक है। वो एक ग्राफ रहेगा तुम्हारे पास, ये अपना नीचे ग्राफ आएगा और यहां से क्या करना है आप दो से लेकर चार x into x minus three का होल स्क्वायर माइनस बच्चों एक्स, ठीक है ना, ऐसा कर लें। इसमें थोड़ा कैलकुलेशन बेटा बेटा लेंदी रहेगा, आप क्या कर लें इस वाले पार्ट को निकाल लें, उसको दो से गुणा कर दें, ठीक है ना। तो थोड़ा सा सवाल का जो लेंथ बच्चों बड़ा रहेगा, इंडिकेशन वगैरह करना पड़ेगा, बट सवाल का आपका आंसर आ जाएगा बेटा आठ, है ना, eight will be the answer, ठीक है। आसान सवाल है, मतलब आसान तो क्या, थोड़ा लेंदी सवाल रहेगा, ठीक है, ऐसा है। Next twenty four, twenty four number, if A is the area bounded, है ना, बाय the graph system, ये तो सर्कल का ब्रांच है, ठीक है, and y equals to x cube minus x, then the value of a by pi by a। तो सर्कल का बच्चों पहले ब्रांच बना लो, प्लस वाला ब्रांच सर्कल का, तो ये सर्कल का ब्रांच बच्चों कुछ ऐसा बन जाएगा, ऐसा वाला ब्रांच, ठीक है। ये पॉइंट क्या आपका ए कोमा जीरो वाला, ये पॉइंट बच्चों के अपने पास माइनस का ए कोमा जीरो वाला। अब ये अपने पास कौन सा बेटा, x into x minus one और आपका बच्चों एक्स प्लस वन है, तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा अभी, इसका बच्चों ग्राफ बन जाएगा तुम्हारे पास ऐसा और ऐसा वाला, ठीक है। तो अपने पास क्या बाउंडेड एरिया कौन सा दिख रहा है अपने को, बाउंडेड बच्चों एरिया आपका ये दिख रहा है, ये वाला पार्ट, ये पार्ट, ये पार्ट। आप साफ साफ देख रहे हैं बेटा कि जितना पार्ट यहाँ पे कम हुआ है उतना पार्ट यहाँ पे बच्चों एक्स्ट्रा हो गया ना। तो इस पार्ट को मैं यदि यहां मर्ज करके यहां लगा दूं तो अपने पास क्या आपका इसका सेमी सर्कल का एरिया बन गया। तो भाई ये पार्ट यहाँ पे एक्स्ट्रा ऐड हो रहा है, ये पार्ट यहाँ पे उतना ही आपका पार्ट क्या यहाँ पे लेस हो रहा है। तो इसको मैं यहाँ पे फिल कर दूं तो ये पार्ट पूरा यहाँ बन जाएगा आपका, ये पार्ट, ये पार्ट क्या आपका सेमी सर्कल है, और सेमी सर्कल का यहाँ पे एरिया क्या बनेगा बेटा, क्या बनेगा भाई, कंप्लीट का एरिया बनेगा पाई आर स्क्वायर. इसका आर का मान क्या एक है, तो सेमी सर्कल का एरिया क्या बनेगा, पाई बाई टू बनेगा। तो अपने को फाइंड क्या करना है, पाई बाई ए निकालना बेटा। तो पाई बाई ए यहां से क्या बनेगा, pi upon pi by two. तो आंसर क्या बनेगा बेटा, दो बन जाएगा सब। तो इस वाले पार्ट का आंसर क्या बनेगा आपका दो, ठीक है। Next one twenty five, twenty five number.
25 भी बड़ा आपका आसान सवाल है, बिल्कुल आसान सवाल अपना, ठीक है। 25 में क्या करेंगे अपन, find the area of the region bounded by the limits. तो यहाँ पे क्या करना अपने को, जीरो से लेके पाई बाय टू, ठीक है, और साइन एक्स माइनस का कोस एक्स, ठीक है ना इसका बेटा, या फिर ऐसा कर लो इसको यार, डायग्राम बना लो पहले आप तो बस, डायग्राम साइन एक्स का ग्राफ बनेगा तुम्हारे पास ऐसा, और कोस का बच्चों ग्राफ बनेगा आपका ऐसा। अब जीरो से लेके पाई बाय टू निकाला अपने को, तो ये आपका जीरो, यहाँ पाई बाय टू, तो ये पॉइंट कौन सा अपना पाई बाय फोर वाला पॉइंट है। तो इस वाले पार्ट में क्या करेंगे अपन, जीरो से लेके pi by four, upper part में कौन सा है, कोस है ना, तो कोस एक्स माइनस का साइन एक्स डी एक्स, और प्लस पाई बाय फोर से लेके बच्चों पाई बाय टू वाले पार्ट में, इसमें कौन देखो आपका साइन ऊपर निकल गया ना, तो साइन एक्स माइनस का कोस एक्स और आपका डी एक्स, ठीक है। आप इसको काउंट कर लेना आराम से। So answer will be first part है ना, इस वाले पार्ट का बच्चों आंसर आपका जाएगा पहला पहला पार्ट, ठीक है। ट्वेंटी अब देखो बेटा आपका सेक्शन जो बी है उसमें अगेन यहाँ पे क्या अपने पास पांच सवाल है and marking will be plus four and zero, marking will be plus four and zero. देखिए पहला सवाल, the area enclosed by the curve, ठीक है ना, area enclosed by the curve, ठीक है ना, ऐसा है, x positive and x axis, ठीक है। तो इसका डायग्राम कैसा बनेगा बेटा, जीरो और आपका तीन, ठीक है ना, और माइनस तीन, तो इसका डायग्राम कुछ ऐसा बन जाएगा आपका, ऐसा बन जाएगा डायग्राम यार, ठीक है। जीरो पे, सॉरी जीरो पे इसको जीरो बनना ना, तो इसका डायग्राम कुछ बच्चों ऐसा बन जाएगा अपने पास, जीरो पे जीरो, तीन पे जीरो फिर से ना बेटा, तो कुछ ऐसा डायग्राम बन जाएगा अपने पास, ऐसा डायग्राम। तो find the area by the curve, ठीक है ना, this one, क्योंकि तीन पे नौ माइनस का नौ जीरो, तो अपने को बेटा ये एरिया निकालना है, ये वाला पार्ट का, this part का बच्चों एरिया निकालना है। तो कैसे बनाएंगे उसको बोलो बेटा, वो जीरो से लेके तीन, इंटीग्रल फंक्शन कौन सा अपने पास, x into nine minus x square d x. अब इसको टी मान लो तो बस नाइन माइनस एक्स स्क्वायर को टी माना बेटा, तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस का दो एक्स या टी स्क्वायर मान लो, माइनस का दो एक्स डी एक्स बराबर टू टी डी टी, तो दो से दो कट गया बच्चों, तो एक्स डी एक्स क्या बन गया आपका, माइनस का टी डी टी बन गया, ठीक है। अब इसको पुट कर दो मैं यहाँ पे यार, है ना, तो लिमिट क्या आपका, एक्स को जीरो रखा तो टी का मान तीन, एक्स को तीन रखा तो टी का मान जीरो, और एक्स डी एक्स का मान माइनस का टी डी टी और नाइन माइनस एक्स स्क्वायर बेटा टी, तो टी स्क्वायर हो गया, ठीक है ना। ये बेटा आपका बन जाएगा वैल्यू। तो अब यहाँ पे क्या है, इसको मैं फर्दर यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, जीरो से लेके तीन टी स्क्वायर और आपका डी टी, तो t power three by three और जीरो से लेके बेटा नाइन, तो आंसर क्या बन गया आपका नाइन, ठीक है। बेटा सवाल का आंसर क्या बन गया अपने पास नाइन, तो फर्स्ट पार्ट का जो आंसर बनेगा वो बनेगा नाइन। फर्स्ट पार्ट का जो बच्चों अपने पास आंसर बन रहा है वो क्या बन रहा है अपने पास नाइन बन रहा बेटा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बेटा, नेक्स्ट सवाल देखिए, let's see with the curve passing through, बेटा सी आपका कर्व है जो यहां से पास कर रहा है ना, पासिंग थ्रू टू कोमा टू है ना। माना मान लीजिए कि सी आपका एम दो कोमा दो से होकर जाने वाला एक ऐसा वक्र है कि वक्र के किसी बिंदु की स्पर्श रेखा का ढाल बिंदु की कोटि, ढाल बेटा क्या बिंदु की कोटि के है ना व्यतिक्रम में है। यदि वक्र सी रेखा x बराबर दो से घिरा क्षेत्र ए है तो थ्री बाई टू का मान होगा। मतलब यहां से क्या है टेंजेंट है ना, स्लोप और टेंजेंट, वो क्या होता है डी बाई डी होता है किसी बिंदु पे, और वो क्या बेटा इस reciprocal of the ordinate, ordinate क्या होता है आपका वाई होता है, तो वन अपॉन वाई के बच्चों बराबर है। तो इसको डिफरेंशियल इक्वेशन बन गया, इसको सोल्व कर लें आप। तो यहां से y dy will be dx, तो यहां से y square by two will be x plus का कॉन्स्टेंट। अभी वक्र कहां से पास कर रहा है, दो कोमा दो से पास कर रहा है, तो यहाँ पे क्या चार बटा दो, तो दो बराबर दो प्लस का सी, तो सी का मान बेटा क्या बन गया आपका जीरो बन गया बस। तो यहाँ पे वक्र क्या बन गया आपका वाई स्क्वायर बराबर दो एक्स, तो पैराबोलिक बच्चों ग्राफ बन गया आपका, ठीक है। तो पैराबोलिक ग्राफ कैसा बनेगा अपने पास, ये ग्राफ ऐसा बन गया आपका, ठीक है, दो पॉइंट दो से पास ही कर रहा है। If the area bounded by curve C and the line x बराबर दो बच्चों ये लाइन बनेगी आपकी, ठीक है। ये बच्चों आपका एरिया की बात कर रहा है, इस एरिया की बात कर रहा है, इस एरिया की, इस एरिया की बात कर रहा है। तो इस एरिया को कैसे निकालेंगे बताओ, इस एरिया को निकालेंगे अपन बड़े आराम से, कैसे बोलिएगा बेटा, इस एरिया को कैसे निकालेंगे बोलो, इसको दो से गुणा कर दें, अपर पार्ट का निकाल लो, जीरो से लेके दो और वाई डी एक्स, ठीक है ना। तो दो गुणा जीरो से लेके दो और y का मान यहाँ पे क्या है बेटा, वाई स्क्वायर टू एक्स है ना, तो y का मान क्या आएगा root two into root x d x, तो बन जाएगा बेटा टू रूट टू और रूट एक्स का मान कितना आएगा, रूट एक्स का इंडिकेशन क्या आएगा, एक्स की power three by two upon three by two और limit will be from zero to two. तो बच्चों ये अपने पास बन गया यहाँ पे चार रूट दो बटा तीन इंटू दो की पावर क्या तीन बटा दो, तो दो इंटू रूट दो। तो इसको अपन सही से कैलकुलेट करें तो आठ सॉरी ये क्या बन गया अपने पास, चार दूनी आठ दूनी सोलह बटा तीन बन गया बेटा, क्या बन गया आपका सोलह बटा तीन बन गया। और अपने को निकालना है थ्री ए बाई टू, तो three by two into A का मान हमारे पास क्या आ रहा है सोलह बटा तीन आ रहा बेटा, तीन से तीन कट गया और आपका आठ। तो इस सवाल का आंसर क्या बन रहा है अपने पास, eight will be the answer. ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखिएगा नंबर थ्री। नंबर थ्री बच्चों अपने पास क्या है, the area enclosed by this one comma coordinate axis and the ordinates x equals to three है ना, is 45। If m and n are the x axis intercept of the graph of y equals to fx then the value of m plus n plus a is, ठीक है। तो पहले अपने को यहाँ से बच्चों इसका a निकालना पड़ेगा, तभी अपन क्या कर सकते हैं इसके इस ग्राफ की बच्चों इंटरसेप्ट्स को अपन फाइंड कर सकते हैं आपका। तो एरिया क्या है इसका, वो आ जाएगा जीरो से लेकर तीन, क्योंकि ऑर्डिनेट एक्सिस के साथ में है ना आपका, comma coordinate axis and the ordinate this one. तो बन गया बारह plus a x minus x square d x. और बच्चों आपका जो एरिया दिया है वो क्या आपका this area is equal to forty five। बात को सीख पा रहे हैं क्या? अब यहां से अपन क्या कर लेंगे, बड़े आराम से ए को निकाल लेंगे यार, तो इसको इंटीग्रेशन कर दीजिए आप, तो बारह x plus a x square by two minus x power three by three और लिमिट क्या आपका जीरो से लेके तीन है, that is forty five. अब बेटा इसमें पुट कर दें आप, so thirty six plus nine a by two, ठीक है, और माइनस का सत्ताईस तो बन गया माइनस का नौ बराबर फोर्टी फाइव। तो बच्चों यहां से क्या बन गया अपने पास, ये बन गया आपका ट्वेंटी सेवन, इधर जाएगा तो ट्वेंटी एट, तो nine a by two will be eighteen, तो दो से दो कट गया बच्चों आपका, तो ए का मान क्या बन गया आपका चार। तो बेटा अपने पास यहाँ पे ए का मान क्या बन गया फोर बन गया अभी, ठीक है ना। अब ए का मान अपने पास फोर बन गया, तो अब मुझे बेटा इसकी इंटरसेप्ट निकालनी है, ठीक है, ए का मान चार रख दो इसमें यार, तो हमारे पास एफ एक्स क्या है आपका यार, एफ एक्स हमारे पास है बारह प्लस ए का मान क्या चार एक्स माइनस एक्स स्क्वायर है, ठीक है। अब इसके एक्स इंटरसेप्ट कब आएंगे बेटा, एक्स इंटरसेप्ट कहां से आएंगे, जहां पे वो एक्स एक्सिस को कट करता है, मींस वहां पे वाई जीरो होगा, तो यहाँ पे क्या करते हैं वाई को जीरो रख दें आप और उसकी फैक्टर बना लें, तो माइनस एक्स स्क्वायर प्लस छह एक्स माइनस का दो एक्स प्लस का बारह बराबर जीरो, तो माइनस एक्स एक्स माइनस का छह माइनस सॉरी माइनस एक्स, एक्स माइनस छः माइनस का दो, एक्स माइनस का छः बराबर जीरो, ठीक है। तो बेटा इसकी इंटरसेप्ट क्या आ गई बोलो, एक तो छह आ गई बेटा, एक माइनस का दो आ गई, ठीक है। तो एम का मान बेटा आ गया छह, एन का मान माइनस का दो, ए का मान चार, तो एक्चुअली यहाँ पे आंसर क्या बन गया बेटा, इसकी वैल्यू क्या बन गई हमारे पास आठ, है ना, इसकी वैल्यू क्या बन गई बेटा आठ, so value will be eight. Next सवाल फोर नंबर देखिएगा, फोर्थ नंबर देखिए बेटा, fourth number, if the area bounded by the this curve, ठीक है, एंड the x axis, ठीक है। तो यार इसका ग्राफ बना लीजिए आप, इसका ग्राफ कैसा बनेगा, जीरो और वन, कुछ ऐसा ग्राफ बनेगा इसका, कट करेगा इसको, तो बेटा ये अपना एरिया आ गया बस यहाँ पे इतना ही बस, जीरो से लेके एक, इसका ग्राफ का इंडिकेशन, तो एक्स की पावर चार बटा तीन माइनस एक्स की पावर एक बटा तीन और आपका डी एक्स, ठीक है। अब इसको फाइंड कर लें यार, तो यहाँ पे क्या बनेगा, एक्स की पावर एक बटा चार प्लस एक अपॉन एक बटा चार प्लस एक माइनस एक्स की पावर एक बटा तीन प्लस एक अपॉन एक बटा तीन प्लस एक and limit will be from zero to one, ये तो बनेगा यार, ठीक है। तो अब निकाल लीजिए यहाँ पे, क्या दिक्कत है, यहाँ पे अपने पास क्या आएगा देखिएगा, ये बन गया एक, तो ये बन गया आपका चार, मतलब यहां से लिमिट पुट करने के बाद क्या बनेगा, चार इसका एलसीएम आ गया, तो ये बनेगा आपका एक प्लस चार, है ना, तो ये बनेगा चार बटा पांच माइनस यहां से क्या बनेगा तीन बटा चार बन जाएगा सब, है ना, तीन बटा चार, ये बन जाएगा चार बटा पांच और ये बन जाएगा तीन बटा चार। अब इसमें ट्वेंटी आपका एलसीएम आ गया वो शायद ट्वेंटी यहां से एलसीएम आया तो सिक्सटीन, ये तो आएगा ना, कहीं गड़बड़ कर दिया हमने, अरे सॉरी वो चार बटा तीन आएगा गुरु। यहाँ पे क्या आएगा अपने पास, ये इंडिकेशन आएगा जीरो से लेके जीरो से लेके एक, एक्स की पावर चार बटा तीन माइनस एक्स की पावर एक बटा तीन और डी एक्स, ठीक है। अब इसका इंडिकेशन कर देंगे अपन, तो एक्स की पावर चार बटा तीन प्लस एक अपॉन चार बटा तीन प्लस एक माइनस एक्स की पावर एक बटा तीन प्लस एक अपॉन एक्स की पावर सॉरी एक बटा तीन प्लस एक, बच्चों इसका यहाँ पे मोड़ आ जाएगा सब, ठीक है ना, ऐसा आ जाएगा। तो अब इसमें देखें अपन तो यहाँ पे क्या बनेगा अपने पास, ये तीन नीचे से एलसीएम लिया आपने तो बन गया आपका तीन बटा सात माइनस, यहाँ पे आपका तीन एलसीएम आ गया, तीन नीचे आ गया तो बेटा ऊपर बन गया आपका तीन बटा चार, ठीक है, तीन बटा चार। अब यहाँ पे एलसीएम क्या रहा आपका, देखिएगा एलसीएम अट्ठाईस बच्चों, यहाँ पे एलसीएम आ गया आपका, तो नौ माइनस सात या इक्कीस, सात सौ अट्ठाईस है ना, इक्कीस, थोड़ा ये क्या बन गया अपने पास यहाँ पे, ये अट्ठाईस है ना, तो तीन सौ बारह आएगा यहाँ पे, बारह बेटा बारह यहाँ पे आ जाएगा आपका, और यहाँ पे सात या इक्कीस, तो माइनस का नौ बटा अट्ठाईस, इसका मोड लगाना पड़ेगा बेटा, तो ए का मान यहाँ पे क्या बन गया नौ बटा अट्ठाईस, ठीक है, तो नौ बटा अट्ठाईस बन गया बेटा, तो ट्वेंटी एट इंटू ए का मान क्या अपने पास नौ बटा अट्ठाईस है, तो इसको कैंसिल कर दें आप, तो आंसर क्या बन गया आपका नौ। तो फोर्थ वाले पार्ट का बच्चों आंसर क्या बन गया अपने पास नौ बन गया, ठीक है। नेक्स्ट पांचवा सवाल देखिएगा, Question number five, if the area enclosed by this one, बेटा ये सर्कल तुम्हारे पास सर्कल का पार्ट आ गया, ये सर्कल आ गया आपका, ठीक है ना, सर्कल आ गया। If the area enclosed by the curve है ना y equals root x, तो बेटा इसका डायग्राम कैसा बनेगा रूट एक्स वाले का, ये बन गया आपका y equals to root x, ठीक है, and y x equals to minus का रूट वाई है ना, तो x equals to minus root y अगर आप कैसा बनेगा बोलेगा, वो जाएगा तुम्हारा सेकंड क्वाड्रेंट में जाएगा, y positive होगा वहां पे और x negative होगा। भाई इसके लिए बेटा y क्या होगा पॉजिटिव, x कैसा होगा नेगेटिव, तो बेटा ये ब्रांच कहां पे जाएगा तुम्हारे पास, ये ब्रांच बेटा यहाँ पे खुलेगा ऐसा, ठीक है, अब वो एक्स एक्सिस, ठीक है, मतलब एक्स एक्सिस बच्चा बेटा ऊपर, ठीक है, ए बेटा, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से यार, तो मेरा एरिया यहाँ पे कौन सा बनेगा देखिएगा बेटा, मेरा एरिया यहाँ पे कौन सा बनेगा बेटा आपका ये वाला पार्ट यहाँ पे आंसर बन जाएगा, ये पार्ट। अब देख पा रहे हैं कि यार यहां से ना इस पार्ट का बेटा एरिया और इस पार्ट का एरिया बिल्कुल सेम आएगा, ठीक है, तो इस पार्ट को मैं यहां से लगा के, मतलब ये मान लीजिए आपका अल्फा बेटा, तो ये भी क्या आपका अल्फा ही है, ठीक है। अब इस अल्फा को मैं यहाँ पे सेट कर दूं तो मेरे पास ये एरिया बच जाएगा बेटा, ये वाला पार्ट का एरिया, ठीक है ना, इस पार्ट का एरिया, तो ये अपने पास क्या है बोलो वन बाई फोर ऑफ, मतलब इस पार्ट का एरिया क्या बन गया अपने पास, इस पार्ट का एरिया, मतलब इसको फिल कर दे यहाँ पे, तो ये आपका वन बाई फोर बन गया ना, one by four of this equal to one by fourth of area of given circle, of given circle ना। अब बेटा गिवन सर्कल का एरिया क्या बनेगा, पाई आर स्क्वायर, तो इसका एरिया क्या बनेगा, एरिया ऑफ सर्कल वो क्या बनेगा बेटा, पाई आर स्क्वायर, तो पाई इंटू are square का मान क्या, दो है, ठीक है। इसका वन बाई फोर्थ क्या बनेगा बेटा, this implies required area, required बेटा एरिया क्या बनेगा बोलो, इसको चार से भाग लगा दें तो क्या बनेगा, पाई बाई टू बन जाएगा बेटा, ठीक है। अपने को निकालना भी क्या है बेटो, तो ए का मान बन गया आपका पाई बाई टू, तो पाई बाई टू यहाँ लगा दें आप, तो इससे कट गया आपका, तो आंसर बन गया आपका आठ। तो इस वाले पार्ट का बच्चों आंसर क्या बन गया आपका एट बन गया, ठीक है ना। सो I hope, ठीक है, आपका पेपर बच्चों बहुत अच्छा हुआ होगा, ठीक है। ये अपना इस पेपर का पूरा कंप्लीट आपका एज ए वीडियो आपको बच्चों सॉल्यूशन था, ठीक है। I hope, ठीक है, you are doing very well, ठीक है। Thank you, जय CLC बच्चों।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं Navratan Jangid, team chemistry, team CLC। स्वागत है आपका CLC के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। Math chem paper number 18 chemistry topic periodic table का वीडियो सॉल्यूशन अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। कोई भी क्वेश्चन आपका अगर गलत हुआ है या कोई क्वेश्चन आपको छोड़ना पड़ा है, उससे संबंधित टॉपिक को वापस देखने की आवश्यकता है कि निश्चित रूप से कहीं कोई कमी रही है, इसीलिए आपका क्वेश्चन कोई गलत हुआ है। तो स्टूडेंट, Math-Chem सीरीज जो आपके लिए चल रही है ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि एक ही चैप्टर में इतने सारे क्वेश्चंस जो हैं वो आपके मेहनत से आपके लिए बनाए जा रहे हैं। तो अगर कोई क्वेश्चन आपका गलत हो रहा है तो एक तरीके से आप उस टॉपिक की केवल उस चीज को आप डिस्कस कर रहे हो, है ना, जो आपके लिए एक प्रकार से टॉपिक में थोड़ी कमजोरी रही है, ठीक है ना। तो अपन बात करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। फर्स्ट क्वेश्चन है, the ionization potential of lithium potassium are 5.4 and 4.3 electron volt respectively. The ionization potential of sodium will be. Lithium तथा सोडियम के आयनन विभव क्रमशः 5.4 तथा 4.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो सोडियम का आयनन विभव कितना होगा? स्टूडेंट, ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अपने पास फर्स्ट ग्रुप की अगर अपन बात करें, अगर फर्स्ट ग्रुप की बात करें स्टूडेंट, तो lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium. Student ये फर्स्ट ग्रुप है। नीचे जाने पर आप जैसा कि जानते हो कि साइज बढ़ेगा, और साइज बढ़ेगा तो इलेक्ट्रॉन को निकालना आसान हो जाएगा, तो आईपी घटेगा। तो स्टूडेंट अगर अपन बात करें लिथियम, सोडियम और पोटेशियम की, इस साइड में जाने पर आईपी जो है वो घट रहा है। आईपी घट रहा है, इसका मतलब सबसे ज्यादा आईपी लिथियम का होगा और सबसे कम किसका होगा, पोटेशियम का। और सोडियम के लिए जो आईपी की वैल्यू होगी वो intermediate of lithium and potassium होगी। तो स्टूडेंट लिथियम के लिए वैल्यू है 5.4 और पोटेशियम के लिए 4.3, तो सोडियम के लिए वैल्यू आएगी इंटरमीडिएट, मतलब इन दोनों के बीच में डाटा आएगा 4.9। तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट, अपना थर्ड आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन क्वेश्चन नंबर सेकंड की अगर अपन बात करें तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है स्टूडेंट।
Element having highest IP value is, उच्चतम आईपी मान वाला तत्व है। तो अपने पास जो तत्व दिए गए हैं स्टूडेंट, अगर अपन बेरिलियम की बात करें, अपन नाइट्रोजन की बात करें और अगर अपन बात करें नियोन की, तो ये तो तीनों एलिमेंट एक ही आवर्त से, एक ही पीरियड से बिलोंग करते हैं। अगर इन तीनों की बात करें तो स्टूडेंट अपन लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो जनरली अपन बात करते हैं जेड इफेक्टिव बढ़ता है, इसलिए आईपी जो है वो बढ़ेगा। तो इनमें आईपी जो है वो सबसे ज्यादा किसका होगा, नियोन का। हीलियम की बात करें तो स्टूडेंट ये भी इसी ग्रुप का है। अगर अपन किसी ग्रुप के अंदर नीचे जाते हैं तो साइज बढ़ती है, और साइज बढ़ती है तो आईपी जो है वो स्टूडेंट डिक्रीज होता है। तो यहाँ पर डिक्रीज होने का मतलब हुआ कि हीलियम का आईपी क्या होगा, सबसे ज्यादा। मैक्सिमम आईपी किसका होता है पूरी पीरियोडिक टेबल में, इवन हीलियम जो है वो मैक्सिमम आईपी वाला एलिमेंट है। तो हीलियम जो है वो अपना आंसर होगा, आंसर कौन सा होगा, सेकंड। नेक्स्ट देखते हैं अपन question number third. Question number third की अगर अपन बात करें स्टूडेंट तो इसमें कौन कौन से एलिमेंट हैं, फ्लोरीन, फास्फोरस, सल्फर और क्लोरीन। इसमें पूछा गया अपने को निम्न में से किस रूपांतरण में न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता है। अब स्टूडेंट इसमें अपने को ऊर्जा की आवश्यकता के बारे में बोला है, तो निश्चित रूप से अगर किसी प्रक्रम में, किसी प्रोसेस में अगर एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है तो उसका डेल्टा एच अपन पॉजिटिव से अपन डिनोट करते हैं। इसका मतलब कौन से प्रोसेस में डेल्टा एच का मान लीस्ट पॉजिटिव होगा, ठीक है ना, ये अपना पॉइंट है बेसिकली, ठीक है। तो स्टूडेंट इसको अपन थोड़ा कंसेप्चुअली करते हैं। देखो स्टूडेंट अगर मैं बात करूं फ्लोरीन, मैं रिवर्स रिएक्शन, देखो फ्लोरीन माइनस जो है वो एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है स्टूडेंट्स, एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है, तो यहां पर जो एनर्जी का इन्वॉल्वमेंट होगा वो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो स्टूडेंट इसको अपन आईपी ऑफ एफ माइनस कह सकते हैं, और रिवर्स जो प्रोसेस होगा इसको अपन कह सकते हैं फ्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो यहां पर जो एनर्जी होगी उसको अपन delta H EG of F कह सकते हैं। इसी प्रकार से स्टूडेंट सेकंड प्रोसेस अपना पी माइनस, पी माइनस जो है वो एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है, एक इलेक्ट्रॉन अगर स्टूडेंट रिलीज कर रहा है तो इसको अपन बोल सकते हैं आईपी ऑफ पी माइनस। और रिवर्स वाले प्रोसेस को अगर आप नाम देना चाहते हो तो आप लिख सकते हो यहाँ पर delta H EG of P, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पर वैल्यू बराबर होगी बट साइन चेंज होगा, जैसे आईपी पॉजिटिव होगा और डेल्टा एच ईजी क्या होगा नेगेटिव, बट मैग्नीट्यूड क्या होगा सेम। थर्मोडायनेमिक्स में आप पढ़ते भी हो कि किसी प्रोसेस में रिएक्शन में जो एनर्जी दे रखी होती है रिएक्शन को रिवर्स करने पर मैग्नीट्यूड वही रहेगा, केवल साइन चेंज होगा। तो यहाँ पर आईपी ऑफ एफ माइनस और delta H EG of F, ये वैल्यू क्या होगी आपस में बराबर, बट साइन इनके अपोजिट होंगे। चलो अपन सल्फर वाले के लिए भी लिख लेते हैं। सल्फर माइनस जो है वो अगर एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है स्टूडेंट, तो अपन इसको लिख सकते हैं आईपी ऑफ एस माइनस, और इधर वाले प्रोसेस को अपन लिख सकते हैं student delta H E G of S. इसी प्रकार से Cl minus, Cl minus अगर एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है तो स्टूडेंट इसको अपन क्या बोल सकते हैं, आईपी ऑफ Cl minus, और इधर वाले प्रोसेस को अपन स्टूडेंट लिख सकते हैं delta H E G of Cl। Clear है? अब अपन बात करते हैं, देखो इधर अपने पास फॉस्फोरस है, सल्फर है, क्लोरीन है और फ्लोरीन है। जैसा कि अपन जानते हैं इस साइड में जाने पर डेल्टा एच ई जी का नेगेटिव वैल्यू बढ़ता जाएगा, मतलब इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है। फॉस्फोरस, सल्फर और क्लोरीन के अंदर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा किसकी होती है, क्लोरीन की। और फ्लोरीन और क्लोरीन में ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसकी होती है, क्लोरीन की। तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसकी होगी, क्लोरीन की होगी स्टूडेंट। और सबसे कम इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसकी होगी, फॉस्फोरस की। Least, least negative delta H E G value होगा। मतलब स्टूडेंट ये जो वैल्यू है ये लीस्ट नेगेटिव होगा, ये वाला जो वैल्यू है वो क्या होगा, लीस्ट नेगेटिव। अब आपको ये दिख नहीं रहा होगा, ठीक है ना, लेकिन मैं बोल रहा हूं तो आप समझ जाओ, ये लीस्ट नेगेटिव होगा, ठीक है ना, लीस्ट नेगेटिव, ये वाला लिखते हैं लीस्ट नेगेटिव, लीस्ट नेगेटिव। तो स्टूडेंट वैल्यू तो ये भी उतना ही होगा, लेकिन ये लीस्ट पॉजिटिव अपन लिख सकते हैं इसको, लीस्ट पॉजिटिव। तो लीस्ट पॉजिटिव आंसर अपना किसके लिए होगा स्टूडेंट, आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। क्लियर है? अब अपन आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर। Which of the following represent correct order of electron affinity? Student electron affinity का ऑर्डर पूछा है तो अपने को फ्लोरीन और क्लोरीन एक ही ग्रुप के एलिमेंट है, ऑक्सीजन और सल्फर, ऑक्सीजन और सल्फर ये भी एक ही ग्रुप के हैं। अपने को पता है कि ग्रुप में नीचे जाने पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है, खासकर सेकंड से थर्ड, थर्ड से नीचे जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी घटेगी, बट ये वाला अपन जानते हैं। सल्फर से क्लोरीन इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है और यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है, तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी स्टूडेंट किसकी होगी, क्लोरीन की होगी। और उसके बाद में नंबर आएगा फ्लोरीन का, और उसके बाद में नंबर आएगा सल्फर का, और उसके बाद में नंबर आएगा ऑक्सीजन का। तो बेसिकली आप ये ऑर्डर जो है इसके अकॉर्डिंग अपन बात करेंगे तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट अपना, फोर्थ। अब अपन स्टूडेंट बात करने जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5।
क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, the hydration energy of Mg plus two ion is lesser than that of magnesium plus two ion की जल योजन ऊर्जा निम्न में से किससे कम है? तो स्टूडेंट देखो, जल योजन ऊर्जा की अगर अपन बात करें तो हाइड्रेशन जो होता है, हाइड्रेशन जो होता है वो बेसिकली अपन ये कह सकते हैं, एक तो डिपेंड करता है चार्ज पर, चार्ज जितना ज्यादा हो और साइज जितनी कम हो, ठीक है ना। तो अब बेसिकली हाइड्रेशन किसका ज्यादा होगा, hydration energy of Mg plus two. अगर अपन बात करें एल्यूमिनियम, अपने पास एल्यूमिनियम है स्टूडेंट और मैग्नीशियम है, इन दोनों में अगर अपन साइज की बात करें स्टूडेंट तो साइज जो है वो मैग्नीशियम का क्या होगा, ज्यादा। अब मैग्नीशियम का साइज अगर ज्यादा है तो आप स्टूडेंट हाइड्रेटेड साइज की अगर अपन बात करें या हाइड्रेशन एनर्जी की अगर अपन बात करें तो Mg plus two और Al plus three में किसका हाइड्रेशन ज्यादा होगा, Al plus three का ज्यादा होगा। तो Al plus three से कम हाइड्रेशन एनर्जी जो है वो मैग्नीशियम रखेगा। बाकी अगर आप देखोगे है ना, आंसर तो अपने को मिल गया एल्यूमिनियम, लेकिन अगर अपन बेरियम की बात करें, कैल्शियम की बात करें, सोडियम की बात करें तो बेरियम, कैल्शियम और सोडियम, ये अगर अपन मैग्नीशियम की अगर अपन बात कर रहे हैं तो मैग्नीशियम प्लस टू की तुलना में ये साइज में क्या होते हैं, लार्ज। साइज में लार्ज होगा तो इनका हाइड्रेशन क्या होगा, कम, ठीक है ना। इनका हाइड्रेशन अगर कम होगा तो आप ये कह सकते हो Mg plus two जो है वो इनकी तुलना में ज्यादा हाइड्रेशन एनर्जी रखता है। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा है अपने को कि मैग्नीशियम प्लस टू से कौन कम hydration energy, magnesium plus two की हाइड्रेशन एनर्जी किससे कम है, तो केवल Al plus three से कम है। बाकी ये जो तीन एलिमेंट आपको दे रखे हैं, तीन स्पीसीज दे रखे हैं, इनसे तो ज्यादा ही है। तो आंसर अपना कौन सा हो गया स्टूडेंट, फर्स्ट। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, question number six. Among the following oxide which one is different from other three oxide. अगर अपन बात करें स्टूडेंट PbO, SnO, ZnO, ये अगर ऑक्साइडों की बात करें तो ये तो एम्फोटेरिक है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, जबकि MgO जो है स्टूडेंट ये अपना बेसिक ऑक्साइड है सिंपल, तो ये बेसिक है और बाकी एम्फोटेरिक है, तो ये इन बाकी सबसे अपना क्या हो गया, ये वाला डिफरेंट हो गया। Answer will be first. Student next अपन बात करते हैं question number seven. Question number seven देखो स्टूडेंट, इनमें से कौन सा यौगिक अधिकतम अम्लीय है। अगर मैं इन एलिमेंट को अगर अपन पीरियोडिक टेबल के हिसाब से रखें तो बोरॉन, बोरॉन के बाद में अगर अपन फास्फोरस सल्फर क्लोरीन की बात करें तो फास्फोरस सल्फर और क्लोरीन इस साइड में, तो स्टूडेंट इनके अगर ऑक्साइड की बात अपन करते हैं तो इनमें सबसे ज्यादा एसिडिक नेचर जो है वो क्लोरीन का आएगा, क्योंकि आप जो है वो ऑक्साइडों का एसिडिक नेचर की अगर अपन बात करें तो आप डायरेक्ट ई एन से आप निकाल सकते हो, ठीक है ना। तो ई एन यहाँ पर किसकी सबसे ज्यादा होगी, क्लोरीन की। तो C L two O seven जो है वो सबसे ज्यादा एसिडिक होगा as compare to S O three और एज कंपेयर टू यहाँ पर फॉस्फोरस का अपने को पी फोर ओ टेन अपने को दे रखा है और यहाँ पर ऑक्साइड दे रखा है बी टू ओ थ्री। तो सबसे ज्यादा एसिडिक कौन सा होगा, C L two O seven. Answer will be first. Question अपन लेते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 की अगर अपन बात करें, which of the following ion is most unlikely to exist, इनमें से कौन सा, आ, किस आयन के अस्तित्व की न्यूनतम संभावना है। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन को अपन करने के लिए अपन ये सोच सकते हैं कि जैसे फॉर एग्जांपल लिथियम है, वो एक इलेक्ट्रॉन लेकर एल आई माइनस बना रहा है, बेरिलियम जो है वो एक इलेक्ट्रॉन लेकर बी ई माइनस बना रहा है, और इसी प्रकार से बोरोन जो है स्टूडेंट वो एक इलेक्ट्रॉन लेकर बी माइनस बना रहा है, और एफ जो है वो एक इलेक्ट्रॉन लेकर क्या बना रहा है स्टूडेंट, एफ माइनस। यहां पर ये गैसियस आयन है यहाँ पर, ठीक है ना, गैसियस आयन है और ये गैसियस स्पीसीज अपने पास बन रही है। अच्छा, यहाँ पर जो वैल्यू होगी एनर्जी की वो delta H E G one होगी, यहाँ पर भी डेल्टा एच ई जी वन होगी, यहाँ पर भी डेल्टा एच ई जी वन होगी। तो स्टूडेंट अगर अपन बात करें generally, generally, generally delta H E G one जो है वो नेगेटिव होता है, और delta always delta H E G two चाहे डेल्टा एच ई जी थ्री हो, ये ऑलवेज क्या होती है वैल्यू पॉजिटिव, और मैग्नीट्यूड इनका बढ़ता जाता है इस टाइप से, क्योंकि एनायन और इनकमिंग इलेक्ट्रॉन के बीच में क्या होता है रिपल्सन। लेकिन कभी कभार डेल्टा एच ई जी वन का मान भी आपको पॉजिटिव मिल सकता है। जैसे अगर अपन सेकंड पीरियड की अगर अपन बात करें स्टूडेंट, तो बेरिलियम, नाइट्रोजन और नियॉन ये वो एलिमेंट है जिनका डेल्टा एच ई जी वन भी क्या होता है स्टूडेंट, पॉजिटिव डाटा आता है। क्यों? क्योंकि बेरिलियम थोड़ा क्वाइट स्टेबल है, इसका इलेक्ट्रॉन टू पी में जाएगा, इनकमिंग इलेक्ट्रॉन टू पी में। नाइट्रोजन भी स्टेबल है, थोड़ा स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, तो ये भी इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी इसकी कम है, और नियॉन का भी स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, तो इनको इनके साथ में इलेक्ट्रॉन जोड़ते हो तो डेल्टा एच ई जी वन का मान पॉजिटिव आता है, ठीक है ना। और अगर अपन थर्ड पीरियड में बात करें स्टूडेंट, तो मैग्नीशियम और आर्गन इनका क्या होता है, delta H E G one positive. Phosphorus का पॉजिटिव तो नहीं होता बट काफी लेस नेगेटिव होता है। तो आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर ये जो डेल्टा एच ई जी के मान आपको दे रखे हैं, ये वाला वैल्यू जो है वो नेगेटिव में होगा, ये वाला वैल्यू आपका नेगेटिव में होगा, ये वाला वैल्यू भी आपका नेगेटिव में होगा, और ये वाला वैल्यू स्टूडेंट क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ये वाला वैल्यू क्या है, पॉजिटिव। और आपको पता है कि प्रोसेस जो एक्सोथर्मिक होता है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस स्पॉन्टेनिटी को फेवर करता है। तो यहाँ पर अगर अपन कंपेयर करें कि कौन सा जो है वो कंपाउंड, कौन सी स्पीसीज नहीं बननी चाहिए या फिर एक प्रकार से बनने वाली स्पीसीज चूंकि एंडोथर्मिक है तो ये वाला अनलाइकली टू एग्जिस्ट अपन इस आंसर को अपन टिक करेंगे। तो आंसर अपना कौन सा होगा यहाँ पर, सेकंड। क्लियर है। अब अपन लेते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर 9 लेते हैं स्टूडेंट। काफी अच्छा क्वेश्चन है, उम्मीद है आपका ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं हुआ होगा। Which is the correct order of ionization energy. आपको आयोनाइजेशन एनर्जी का आपको ऑर्डर पूछा है और इसमें अपने को स्पीसीज दिया। देखो स्टूडेंट, एक तो दिया है फ्लोरीन और एक फ्लोरीन माइनस है, एक क्लोरीन है और एक क्लोरीन माइनस है। तो अगर अपन आईपी की जनरल बात करें स्टूडेंट, तो आईपी की अपन बात करें तो न्यूट्रल की तुलना में कैटायन का आईपी ज्यादा होता है और एनायन का आईपी क्या होता है, कम। तो यहां पर आप कह सकते हो कि आईपी जो है वो किसका ज्यादा होगा, यहां पर फ्लोरीन का ज्यादा होगा और यहां पर क्लोरीन का। स्टूडेंट फ्लोरीन और क्लोरीन के आईपी की अगर अपन बात करें तो इस साइड में जाने पर आप जानते हो स्टूडेंट साइज घट रही है या बढ़ रही है, साइज बढ़ रही है, साइज बढ़ रही है तो आईपी जो है वो घटेगा, मतलब किसका आईपी ज्यादा होगा, फ्लोरीन का ज्यादा होगा। अब स्टूडेंट अपने को चेक ये करना है कि F माइनस और Cl माइनस में से आईपी किसका ज्यादा होगा। तो आईपी का मतलब ये होता है स्टूडेंट कि इलेक्ट्रॉन अपन निकाल लें, इससे इलेक्ट्रॉन निकाल लिया तो ये यहां पर जो एनर्जी होगी वो आईपी ऑफ F माइनस होगी। इसका Cl माइनस का आईपी अपने को चेक करना है तो स्टूडेंट इससे इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा, कुल मिलाकर बात यह है। तो यहाँ पर जो एनर्जी इन्वॉल्व होगी उसको अपन आईपी ऑफ Cl माइनस कह देंगे। अब एक चीज और अपन चेक करते हैं स्टूडेंट कि अगर इस अपोजिट प्रोसेस की अगर मैं बात करूं तो ये क्या है student, delta H E G of F, और इस अपोजिट प्रोसेस को यहां अपन क्या लिख सकते हैं student, delta H E G of C L. अब देखो student delta H E G of C L और I P of C L minus magnitude तो सेम होगा बट साइन जो है वो अपोजिट होगा। इस प्रोसेस में आईपी ऑफ एफ माइनस और delta H E G of F magnitude same होगा बट साइन जो है वो क्या होगा, डिफरेंट होगा। तो अपन delta H E G of F और एफ और सी एल का अपने को ये तो पता है स्टूडेंट कि एफ और सी एल इन दोनों में से इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा किसका होता है, सी एल का, मतलब ये मोर नेगेटिव होगा। ये क्या होगा स्टूडेंट, मोर नेगेटिव। ये मोर नेगेटिव होगा मतलब डाटा आपका मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा तो IP of C L minus more positive होगा।
ये क्या होगा? मोर पॉजिटिव। मोर पॉजिटिव होने का मतलब ये हो गया कि Cl minus का एक प्रकार से आईपी क्या हो गया स्टूडेंट? ज्यादा। Cl minus का F minus से आईपी क्या हो गया? ज्यादा। Cl minus के लिए मोर पॉजिटिव लिख रहे हैं as compare to F, F minus. तो अब स्टूडेंट अपन ऑर्डर बना सकते हैं, तो अपन कह सकते हैं कि सबसे ज्यादा, देखो अपन कह सकते हैं कि F minus की तुलना में आईपी ज्यादा होगा Cl minus का, और Cl minus की तुलना में Cl का ज्यादा होता ही होता है, और Cl की तुलना में F का क्या होगा? ज्यादा। तो ऑर्डर अपना कौन सा होगा? ये वाला। तो ये आंसर अपने को किसमें मिल रहा है स्टूडेंट? सेकंड के अंदर। Answer will be second. ये क्वेश्चन काफी फेमस क्वेश्चन है स्टूडेंट। अगर ये क्वेश्चन आपका गलत हुआ तो दोबारा गलत ये नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर अगर अपन 10 की बात करें, क्वेश्चन नंबर 10 में in which of the following process energy is absorbed, कौन से प्रोसेस के अंदर एनर्जी का अवशोषण होता है? तो देखो स्टूडेंट, अगर अपन इस प्रोसेस की बात करें तो ये तो डेल्टा एच इजी वन है, और delta H EG one generally negative होगा और इस केस में नेगेटिव ही होना है। ये वाला जो प्रोसेस है स्टूडेंट, इसके अंदर डेल्टा एच इजी टू है, और डेल्टा एच इजी टू जो है वो क्या होता है स्टूडेंट? ऑलवेज पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि एनायन और इस इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन होना है। ये वाला जो प्रोसेस है स्टूडेंट, इसमें से अपन एक इलेक्ट्रॉन जो माइनस कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन यहां पर क्या कर रहे हैं? माइनस। इलेक्ट्रॉन माइनस करने का यहां पर माइनस इलेक्ट्रॉन लिख दिया, इसका मतलब ये बेसिकली इलेक्ट्रॉन अपन इसको दे रहे हैं। तो बेसिकली ये वाला जो प्रोसेस है ये आपका कैसा होगा भाई, आप इलेक्ट्रॉन एक इसमें जोड़ रहे हो, जब आपने इसमें से इलेक्ट्रॉन निकाला था, इलेक्ट्रॉन जोड़ रहे हो तो आपके पास ये डेल्टा एच जो है वो क्या होगा आपका? नेगेटिव होगा। इसी प्रकार से सोडियम से Na plus को एक इलेक्ट्रॉन आप दे रहे हो तो यहां पर भी ये वाली वैल्यू भी क्या होगी बोलो स्टूडेंट, यहां पर भी नेगेटिव होगी। क्या होगी? नेगेटिव होगी। तो आपको एनर्जी एब्जॉर्ब पूछा है तो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? सेकंड वाला। और अपन जैसा कि जानते भी हैं कि सेकंड डेल्टा एच इजी जो होता है वो हमेशा ही क्या होता है? पॉजिटिव। तो ये क्वेश्चन तो आपका चलो सही हुआ होगा। अब अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के बारे में। In which of the following pair both the species are isoelectronic but the first one is large in size than the second. तो सबसे पहले स्टूडेंट अपन आइसोइलेक्ट्रॉनिक जो नहीं है उसको कैंसिल करते हैं। तो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है स्टूडेंट 8, इसके पास में 10 इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर एग्जैक्टली इसके पास 18 इलेक्ट्रॉन है, तो ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक नहीं है तो अपना आंसर भी नहीं हो सकता। Cl minus इन दोनों के पास में स्टूडेंट 18 इलेक्ट्रॉन है और अगर अपन बात करें कि, अ, सल्फर और क्लोरीन, इनके पास में 18 इलेक्ट्रॉन है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, ठीक है ना, आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, तो इस साइड में Z बढ़ेगा तो Z effective बढ़ेगा और Z effective बढ़ेगा तो साइज जो है वो घटेगी। तो यहाँ पर बेसिकली साइज का ऑर्डर ये होगा। तो इसमें ये बोला है कि first one should be large, तो इसमें फर्स्ट वन तो यहाँ पर स्मॉल है तो ये आंसर अपना नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर ऑर्डर क्या होगा स्टूडेंट, ये वाला होगा। F माइनस और Na plus इन दोनों के पास में 10 इलेक्ट्रॉन है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक है तो अपना एक तो कंडीशन अपने को मिल गई। अब जैसा कि अपन जानते हैं कि Z बढ़ेगा तो Z effective बढ़ेगा और Z effective बढ़ेगा तो उसकी साइज क्या होगी, कम। इसमें Z का मान ज्यादा है Na plus का, तो फर्स्ट वाली स्पीसीज यहाँ पर लार्जर होगी सेकंड की तुलना में, तो आंसर कौन सा मिल गया अपने को। अगर अपन इनकी बात करें तो ये तो आइसोइलेक्ट्रॉनिक ही नहीं है, तो आंसर अपना कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 की बात करें तो select the amphoteric substance in the following. तो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है, एम्फोटेरिक होता है। स्टूडेंट अगर अपन बात करें एल्यूमिनियम एम्फोटेरिक है, एल्यूमिनियम का ऑक्साइड भी एम्फोटेरिक होगा, एल्यूमिनियम का हाइड्रोक्साइड भी एम्फोटेरिक नेचर का शो करेगा और एल्यूमिनियम क्लोराइड की भी एम्फोटेरिक नेचर से रिएक्शन अपन बता सकते हैं। जैसे रिएक्शन आपने यहाँ पर NaOH से करवाई, यहाँ पर भी NaOH से आपने रिएक्शन करवाई, यहाँ पर भी NaOH से रिएक्शन करवाई, यहाँ पर भी NaOH से रिएक्शन करवाई तो रिएक्शन हो जाएगी। लेकिन स्पेशली जब मेटल की रिएक्शन, एलिमेंट की रिएक्शन करवाएँगे तो यहाँ पर सोडियम मेटाएल्यूमिनेट बनेगा और यहाँ पर हाइड्रोजन भी बनेगी। अच्छा, ये सोडियम मेटाएल्यूमिनेट जो है वो बेसिकली इस टाइप से कॉम्प्लेक्स के रूप में होता है, जिसको अपन इस टाइप से लिख सकते हैं। लेकिन स्टूडेंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है कि हाइड्रोजन गैस निकलती है वो केवल मेटल के साथ में निकलती है, यहाँ पर रिएक्शन होगी ओनली कॉम्प्लेक्स बनेगा, हाइड्रोजन गैस यहाँ पर नहीं निकलती है, एक इंपॉर्टेंट बात है। और वैसे यहाँ पर आपको NaOH access में आपको लेना पड़ता है, पहले एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बनता है और फिर वो हाइड्रोक्साइड जो है वो NaOH के साथ में फिर से रिएक्शन करके और कॉम्प्लेक्स बनाता है। तो एम्फोटेरिक नेचर का जब भी क्वेश्चन आए तो आप कुछ एलिमेंट्स ध्यान रख सकते हो, जैसे बेरिलियम हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, Zn हो गया, Sn हो गया, Pb हो गया, ये कुछ एलिमेंट्स हैं। और बेस से रिएक्शन का भी कोई क्वेश्चन आए तो ये थोड़ी जनरल बात आप ध्यान रख सकते हो। इस टाइप की रिएक्शन जो है बेरिलियम के साथ में आप करवा सकते हो, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 13 की अगर अपन स्टूडेंट्स बात करें तो 13 में the ionic radii of lithium beryllium boron. देखो स्टूडेंट्स, लिथियम बेरिलियम बोरॉन आप जानते हो स्टूडेंट यहाँ पर इन सब के पास दो इलेक्ट्रॉन है, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है, ठीक है ना। आइसो इलेक्ट्रॉनिक का मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो इनमें सेम है। Z इफेक्टिव जो है वो Z के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो इलेक्ट्रॉन सेम है तो आप ये कह सकते हो कि Z बढ़ेगा तो Z इफेक्टिव बढ़ेगा, और Z इफेक्टिव बढ़ेगा तो साइज घटेगी, तो साइज घटेगी तो स्टूडेंट साइज का ऑर्डर ये आएगा। तो ये ऑर्डर अपने को किस में मिल रहा है स्टूडेंट? लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन लगातार साइज घट रही है, आंसर कौन सा होगा इसमें? फोर्थ। क्वेश्चन नंबर 14 की अपन बात करें तो क्वेश्चन नंबर 14 की बात, which has maximum ionization potential. तो नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और सोडियम भी आपको दे रखा है। सोडियम अपना थर्ड पीरियड का ये सेकंड एलिमेंट हो गया, फर्स्ट एलिमेंट हो गया, और आपको दे रखा है एक ऑक्सीजन प्लस। तो स्टूडेंट ये अपना सेकंड पीरियड है और ये स्टूडेंट अपना थर्ड पीरियड है। आपको पता है नीचे जाने पर ग्रुप के अंदर आईपी डिक्रीज होता है, तो डिक्रीज होता है तो इनमें से आईपी ज्यादा किसका होगा? इन, इन दोनों में से तो आईपी किसका ज्यादा होगा स्टूडेंट? नाइट्रोजन का आईपी ज्यादा होगा, क्योंकि यहाँ पर configuration two S two two P three है और यहाँ पर two S two two P four है। तो due to stable configuration nitrogen has more IP than expected and केवल नेबर एलिमेंट से ज्यादा होगा। लेकिन स्टूडेंट नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के अंदर तो आप ये कह सकते हो कि नाइट्रोजन का आईपी ज्यादा होगा, बट ऑक्सीजन और ऑक्सीजन प्लस के अंदर किसका आईपी ज्यादा होगा? ऑक्सीजन प्लस का। अब ऑक्सीजन प्लस का आईपी ज्यादा होगा तो क्या वो ऑक्सीजन प्लस जो है वो नाइट्रोजन से भी आगे आ जाएगा क्या? बिल्कुल आगे आ जाएगा, क्योंकि इससे इलेक्ट्रॉन अगर आप निकाल रहे हो तो ये अपने पास आईपी टू है, ये अलग स्टैंडर्ड हो गया एनर्जी का, और ये दोनों जो है आईपी वन के लेवल पर है, ये आईपी टू, आईपी टू काफी ज्यादा होता है, ठीक है ना। तो स्टूडेंट आप ये कह सकते हो इसमें सबसे ज्यादा आईपी, यहाँ पर आईपी टू की बात कर रहे हो आप, है ना, तो आंसर कौन सा होगा इसमें? थर्ड आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 15 की अगर अपन बात करें student, which pair is different from other, ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें अपन देखो, अगर अपन बात करें lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, तो सोडियम पोटेशियम एक ही ग्रुप के एलिमेंट है। Beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, तो आप ये कह सकते हो स्टूडेंट अपने पास कैल्शियम और मैग्नीशियम एक ही ग्रुप के एलिमेंट है। Boron, aluminium, gallium, indium, thallium, ये अपने को बोरॉन और एल्यूमिनियम भी एक ही ग्रुप के हैं। लेकिन स्टूडेंट लिथियम और मैग्नीशियम अलग ग्रुप के हैं, ठीक है ना, तो ये औरों से थोड़ा डिफरेंट पैटर्न हो गया, तो आंसर कौन सा होगा इसमें? फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में अपन बात करें Correct order of ionic radii. तो आयोनिक रेडियाई का ऑर्डर अपन बात करें तो स्टूडेंट अपना आंसर इसमें डायरेक्ट ही अपने को कौन सा मिल गया, फोर वाला। कैसे? क्योंकि अपन जानते हैं कि कैटायन जो है अगर आप इलेक्ट्रॉन निकालते जाते हो तो जेड इफेक्टिव बढ़ता जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन घटा रहे हो आप तो जेड इफेक्टिव जो है वो बढ़ता जाता है, तो साइज जो है वो कैटायन की करस्पॉन्डिंग जो आपको आयन मिलते जाते हैं उनकी साइज जो है वो घटती जाएगी। समझ में आ रही बात? तो P plus three P plus five की तुलना में बड़ा होगा, लेकिन ये गलत जो है इनको भी अपन चेक कर लेते हैं। देखो पोटेशियम प्लस और Cl minus जो है बोथ are isoelectronic 18 electron species है, जिसका Z ज्यादा होगा, Z effective ज्यादा होगा और साइज कम होगा, ठीक है ना। तो Z ज्यादा इसका है तो साइज का ऑर्डर ये गलत है, रॉन्ग है, है ना। Z जिसका ज्यादा है उसकी साइज क्या होगी, कम। अब स्टूडेंट एक अपने को ये दे रखा है दोनों आइसो इलेक्ट्रॉनिक क्या दोनों सेम स्पीसीज है, केवल न्यूट्रॉन का चेंज है। तो स्टूडेंट साइज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है अपने पास एक तो खुद एटम की एटम कौन सा है, एटम तो सेम है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी इनके पास सेम है, और साइज को सबसे ज्यादा अफेक्टिंग फैक्टर होता है जेड इफेक्टिव। जेड इफेक्टिव जो है वो बेसिकली एक तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर डिपेंड करता है और एक प्रोटॉन्स इसमें कितने हैं। तो बेसिकली वो तो दोनों में सेम है, तो ये अपना आंसर नहीं होगा। टाइटेनियम और मैग्नीज, इवन अगर titanium plus four M N plus four को भी कंपेयर करते तो लेफ्ट टू राइट जाने पर जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, तो साइज घटनी चाहिए थी, ठीक है ना। लेकिन आपको ये है ना साइज घटनी चाहिए थी, इस टाइप का ऑर्डर होता तो इवन यहाँ पर टाइटेनियम एम एन प्लस फोर की जगह प्लस सेवन और कर रखा, तो यहाँ तो हंड्रेड परसेंट साइज जो है वो एम एन प्लस सेवन की ही कम होगी। इवन एम एन प्लस फोर होता तो भी कम होती। तो आंसर अपना जो है वो इसमें कौन सा जाएगा, फोर्थ, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं student, question number 17। Atomic number 64 will have electronic configuration. Student अगर अपन एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में बात करते हैं तो जो अपनी फोर एफ सीरीज होती है, देखो एक तो अपने पास फोर एफ सीरीज है और एक अपने पास फाइव एफ सीरीज है। फोर एफ सीरीज जो है वो अपने पास स्टूडेंट कौन से पीरियड के अंदर आती है, ये है ना सिक्स्थ पीरियड के अंदर आती है और ये सेवंथ पीरियड के अंदर आती है। तो ये पीरियड की अपन बात कर चुके हैं। और ये स्टूडेंट अपने पास सीरियम से लेकर ल्यूटेशियम तक है और ये वाली अपने पास थोरियम से लेकर लॉरेंसियम तक है। एटॉमिक नंबर 58 से 71 और ये 90 से लेकर 103। 14 एलिमेंट इसके अंदर है स्टूडेंट्स और 14 एलिमेंट ही इसके अंदर है। और ये सब के सब टोटल 14, 14, 28 एलिमेंट जो है वो अपने पास थर्ड या थर्ड बी ग्रुप के अंदर सारे एलिमेंट्स हैं।
अब स्टूडेंट इनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होता है वो इसमें 64 जीडी का होता है, 64 जीडी गैडोलिनियम, और ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसका कॉन्फ़िगरेशन जो है वो क्या होगा, देखो अगर आपको चलो नहीं पता है कि गैडोलिनियम का कॉन्फ़िगरेशन डायरेक्ट से याद नहीं है तो आप इसका बना लो। आपको पता है 64 से ठीक पहले इनर्ट गैस कौन सा आएगा, जीनॉन। जीनॉन पांचवे का लास्ट एलिमेंट है तो ये सिक्स पीरियड का होगा, और सिक्स पीरियड के अंदर इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं six S, four F, five D और सिक्स पी के अंदर। ये सब सेल है जो छठे आवर्त में अपन भरते हैं। तो यहाँ पर इसके इलेक्ट्रॉन चौवन इलेक्ट्रॉन तो हो गए स्टूडेंट। चौवन के बाद दो इलेक्ट्रॉन एस में भरेंगे, एक इलेक्ट्रॉन डी में भरेंगे और उसके बाद में बचे हुए इलेक्ट्रॉन अपन जो है वो एफ में भरेंगे। तो अपने पास चौवन, छप्पन, सत्तावन और फिर सात इलेक्ट्रॉन अपने पास अपने एफ में भर दिए, तो ये कॉन्फ़िगरेशन इसका होगा। तो ये एफ ब्लॉक के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्फ़िगरेशन है, तो six S two, four F seven, five D one वाला कॉन्फ़िगरेशन काफी इंपॉर्टेंट है। आप इसको ध्यान भी रख सकते हो बनाने की बजाय, क्योंकि बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एफ ब्लॉक के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट हो गया और ये अपने पीरियोडिक टेबल के हिसाब से जनरल क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें student upon, which is correct order of size. तो देखो स्टूडेंट इसमें अपने को O minus और O minus two की बात करी है तो इसकी साइज ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि Z तो स्टूडेंट सेम है, Z तो सेम है, इलेक्ट्रॉन जो है वो बढ़ रहे हैं इस साइड में जाने पर, और इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं तो Z effective अपन जानते हैं कि Z by E होता है। इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं तो Z effective घटेगा, और Z effective घटेगा तो आप कह सकते हो कि साइज जो है वो बढ़ेगी। Z effective अगर घट रहा है तो साइज बढ़ेगी, तो O minus two की साइज क्या होगी, ज्यादा। इसी प्रकार से F और F minus में साइज जो है वो एनायन की, न्यूट्रल एटम की तुलना में एनायन की साइज क्या होती है, ज्यादा। तो स्टूडेंट इसके अंदर सबसे लार्ज साइज वाला कौन होगा, है ना। अपन बात करें फ्लोरीन, तो फ्लोरीन F minus, अब अपन इन पे बात करें तो सबसे ज्यादा साइज वाला कौन होगा, O minus two होगा। कैसे होगा देखो, अपने पास ऑक्सीजन और फ्लोरीन इस साइड में लेफ्ट टू राइट जाने पर, इस साइड में जाने पर साइज डिक्रीज होती है, तो F की साइज कम है, है ना। तो अगर आप O minus और F minus को कंपेयर करते हो तो इनकी साइज का ऑर्डर भी यही आएगा। तो O minus और F minus में साइज किसकी ज्यादा बड़ी होगी, O minus की ज्यादा होगी। और स्टूडेंट O minus की तुलना में O minus two तो अपन पहले ही बता चुके हैं, तो अपने पास F minus और F minus की तुलना में F छोटा होगा, तो आंसर अपना कौन सा होगा स्टूडेंट, अपना फर्स्ट आंसर होगा। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 19।
19 जो क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसमें अपने को क्या बोला देखो, यूरेनियम टू थर्टी एट है और इसका एटॉमिक नंबर 92 दे रखा है। ये थर्ड बी ग्रुप का है, ये अपने को इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दे रखी है। इसमें से एक अल्फा पार्टिकल निकल गया। अल्फा पार्टिकल हीलियम का न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस का मतलब इसके पास दो इलेक्ट्रॉन कम कर दिए अपन ने, तो क्या हुआ, प्रोटॉन तो अपने पास उतने ही है और न्यूट्रॉन में कोई चेंज नहीं आया। इसका मतलब अगर आप अल्फा पार्टिकल निकाल रहे हो तो प्रोटॉन की दो की कमी आएगी, तो थोरियम देखो दो प्रोटॉन कम हो गए, और मास में चार की कमी आएगी तो 234 सही दे रखा है। तो स्टूडेंट इसमें पूछा है कि ये डॉटर एलिमेंट जो है वो कहाँ आएगा, कौन से पीरियड में आएगा। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट, अभी अभी मैंने इसीलिए आपको डिस्कस किया था कि अगर अपन बात करें फोर एफ सीरीज और फाइव एफ सीरीज, ये पूरे के पूरे एफ ब्लॉक के एलिमेंट जो है वो तीसरे या थर्ड बी ग्रुप के अंदर होते हैं। तो आप जानते हो कि ये थोरियम से लेकर लॉरेंसियम तक, 90 से लेकर 103 तक, ये सभी 14 एलिमेंट जो है वो आपको थर्ड बी ग्रुप के अंदर प्रेजेंट है। तो भले ही एलिमेंट का एटॉमिक नंबर कम हो गया, लेकिन वो अभी भी कौन से ग्रुप के अंदर है, थर्ड बी ग्रुप के अंदर है। आंसर इसके अंदर कौन सा होगा, देखो इसको थोड़ा और तरीके से देख लेते हैं अपन। तीसरा या थर्ड बी ग्रुप है, स्कैडियम, इट्रियम, लेंथेनम और एक्टिनियम, ये चार एलिमेंट तो है ही है। इसके साथ ही यहाँ पर 14 एलिमेंट और हैं, वो है लेंथेनोइड्स हैं, यहाँ पर एक्टिनोइड्स हैं, ठीक है ना। तो टोटल यहाँ पर ये तो अपने पास हो गए 28 एलिमेंट और ये अपने पास चार एलिमेंट डी वाले हो गए, तो अपने पास टोटल एलिमेंट इस ग्रुप के अंदर कितने हैं, 32 एलिमेंट। तो ये largest group of periodic table है थर्ड बी, तो एटॉमिक नंबर 90 वाला भी थर्ड बी के अंदर ही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 की अपन बात करें student, atomic radii of F and neon. तो स्टूडेंट एफ और नियॉन की अगर अपन बात करें तो इसके लिए अपन वांडरवाल रेडियाई डिस्कस करते हैं और इसके लिए अपन कोवलेंट रेडियाई। तो वांडरवाल रेडियाई का डाटा क्या आएगा, ज्यादा, तो सेकंड वाला डाटा क्या होना चाहिए, ज्यादा। तो आंसर अपना कौन सा हो जाएगा। अब देखो स्टूडेंट अपन बात करते हैं next question, which is are correct order of ionic mobility, which is correct order of ionic mobility in aqueous solution. तो स्टूडेंट मोबिलिटी, आयोनिक मोबिलिटी के बारे में अगर अपन बात करें, आयोनिक मोबिलिटी, आयोनिक मोबिलिटी की अगर बात करें तो जितनी ज्यादा size of hydrated, size of hydrated ion, hydrated ion की साइज जितनी ज्यादा होगी उसकी मोबिलिटी उतनी ही क्या होगी, कम।
अगर हाइड्रेटेड आयन की साइज ज्यादा है तो उसकी मोबिलिटी क्या होगी, कम। अब हाइड्रेशन ज्यादा किसका होता है, स्मॉल आयन का, ठीक है ना, स्मॉल आयन का हाइड्रेशन क्या होगा, ज्यादा। तो यहाँ पर इसका हाइड्रेशन जो है, हाइड्रेशन इसका ज्यादा होगा तो आयनिक मोबिलिटी क्या होगी इसकी, कम। और इस साइड में जाने पर साइज बढ़ रही है, तो साइज बढ़ रही है तो हाइड्रेशन जो है वो कम होता जाएगा, और साइज ऑफ हाइड्रेटेड आयन अगर घटती जाएगी तो मोबिलिटी बढ़ती जाएगी। तो आंसर अपना ये पहला तो होगा ही होगा। एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम और सोडियम के अंदर सोडियम अपना सबसे बड़ा आयन है, तो सबसे बड़ा आयन है तो इसका हाइड्रेशन सबसे कम होगा। हाइड्रेशन कम होगा तो हाइड्रेटेड साइज की बात करें तो सोडियम सबसे छोटा होगा, तो मोबिलिटी इसकी क्या होगी, सबसे ज्यादा। तो अपना आंसर जो है इसके अंदर कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट, थर्ड अपना आंसर हो जाएगा। आगे अपन बात करते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 22 की। तो most metallic of the following element. तो मेटेलिक कैरेक्टर जो है स्टूडेंट, अगर अपन बात करें तो आईपी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो आईपी सबसे कम किसका होगा, ठीक है ना। तो पोटेशियम का आईपी सबसे कम होता है, ठीक है ना। अगर अपन बात करें beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, नीचे जाने पर आपको पता है कि आईपी जो घटेगा या बढ़ेगा, घटेगा। अगर अपन बात करें इधर lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium की अगर अपन बात करें तो इधर जाने पर भी आईपी घटेगा। लेकिन पोटेशियम फर्स्ट वालों का आईपी काफी ही कम होता है, तो आईपी सबसे कम यहाँ पर इन दिए गए एलिमेंट में पोटेशियम का कम होगा, इवन कैल्शियम से भी क्या होगा, कम होगा। तो आंसर अपना कौन सा हो जाएगा, कैल्शियम, है ना, पोटेशियम अपना आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 के बारे में अपन बात करते हैं स्टूडेंट। इसमें अपने को बोला है the compound of vanadium has magnetic moment of 1.73 Bohr magneton, the vanadium chloride has the formula. देखो ये अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन एक, अनपेड इलेक्ट्रॉन दो, अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन स्टूडेंट अपने को दे रखे हैं तो अपन मैग्नेटिक मोमेंट निकालते हैं under root N N plus two Bohr magneton वाले फॉर्मूले से। तो वैल्यू आती है यहाँ पर 1.73, यहाँ पर 2.83, यहाँ पर 3.87 और यहाँ पर 4.90 और यहाँ पर आती है 5.92। कुल मिलाकर बात यह है कि आपको अगर मैग्नेटिक मोमेंट का मान दिया तो इनडायरेक्टली आपको अनपेड इलेक्ट्रॉन दिया है। अब अनपेड इलेक्ट्रॉन दिया है तो स्टूडेंट अगर अपन वेनेडियम की बात करें, vanadium plus five, plus four, plus three, plus two, plus one, vanadium के कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो यहाँ लिख सकते हैं अपन आर्गन, यहाँ पर लिख सकते हैं आर्गन थ्री डी वन और यहाँ पर लिख सकते हैं अपन आर्गन थ्री डी टू और यहाँ पर लिख सकते हैं अपन आर्गन थ्री डी थ्री और यहाँ पर लिख सकते हैं अपन argon three D three four S one और यहाँ पर लिख सकते हैं अपन argon three D three four S two.
तो स्टूडेंट एक अनपेड इलेक्ट्रॉन आपके पास होना चाहिए। तो बेसिकली अनपेड इलेक्ट्रॉन एक कौन से केस में अपने पास आएगा, वेनेडियम प्लस फोर वाले के अंदर। यहाँ पर अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर तीन है, यहाँ पर चार है। तो अपना आंसर जो है वो एक प्रकार से कौन सा जाएगा, VCl four. VCl four compound जो है उसमें वेनेडियम का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर आ रहा है। इसमें अपन सपोज कर सकते हैं कि इसके अंदर वेनेडियम प्लस फोर में है, तो यहाँ पर अनपेड इलेक्ट्रॉन अपने को एक मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो स्टूडेंट, क्वेश्चन है अपने पास, recently element with atomic number 110 has been named by IUPAC। तो सबसे पहली बात तो ये स्टूडेंट 110 वाला जो एलिमेंट होगा वो कौन से पीरियड में आएगा और कहाँ उसकी पोजीशन या लोकेशन आप देखोगे। तो स्टूडेंट अगर अपन three D, four D, five D और सिक्स डी की बात करें, जो कि फोर्थ पीरियड, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवन्थ पीरियड के अंदर है, ये पीरियड है, तो ये स्कैंडियम, इट्रियम, लेंथेनम, एक्टिनियम से स्टूडेंट स्टार्ट होती है। 89 एक्टिनियम है, उसके बाद में थोरियम 90 से लेकर 103, लॉरेंसियम 103 तक एक प्रकार से ये सीरीज आ गई। उसके बाद में वापस से कंटिन्यू हो जाएगा रदरफोर्डियम, ये आप कह सकते हो स्टूडेंट। उसके बाद में अपने पास ये 104 आ गया, 105, 106, 107, 108, 109 और 1110। तो 110 नंबर पर अपने पास जो एटम आएगा वो आएगा अपने पास डीएस। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड। तो आपको अगर ये सीरीज याद है तभी आप ये आंसर कर पाओगे, अगर सीरीज का आपको नहीं पता है तो आप सिंबल नहीं बता पाओगे। तो आंसर अपना कौन सा हो गया इस, इसमें आंसर थर्ड। क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं student. The relative extent to which the various orbital penetrate the electron. Basically ये अपने पास जैसे एक इलेक्ट्रॉन है और ये अपना न्यूक्लियस है, तो बेसिकली न्यूक्लियस का तो इस इलेक्ट्रॉन पर क्या लगेगा, अट्रैक्शन। लेकिन यहाँ पर जो इनर सेल इलेक्ट्रॉन्स हैं उनका इस इलेक्ट्रॉन पर क्या लगता है स्टूडेंट, रिपल्सन, ठीक है ना। इस रिपल्सिव इफेक्ट को, इस रिपल्सिव इफेक्ट को अपन क्या बोलते हैं, स्क्रीनिंग इफेक्ट, स्क्रीनिंग इफेक्ट, ठीक है ना। और न्यूक्लियस का अट्रैक्शन इन इलेक्ट्रॉनों पर जो, अच्छा इन इलेक्ट्रॉनों पर जो न्यूक्लियस का अट्रैक्शन लगता है उसको अपन एक प्रकार से पेनिट्रेशन पावर के द्वारा भी बता सकते हैं। तो basically relative extent to which the various orbital penetrate the electron cloud of other orbital. तो एस इलेक्ट्रॉन का पेनिट्रेशन पावर सबसे ज्यादा होगा, पी का उससे कम, डी का उससे कम और एफ का सबसे कम। उसका कारण क्या है स्टूडेंट कि एस ऑर्बिटल जो होता है वो स्फेरिकल होता है, सिमेट्रिकल होता है, तो उस पर न्यूक्लियस का अट्रैक्शन भी बहुत अच्छे से लगता है और इसका रिपल्सिव इफेक्ट भी आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन पर सबसे अच्छा, सिग्मा भी क्या होगा सबसे ज्यादा।
ठीक है ना। और पी ऑर्बिटल डी एफ इस साइड में आते हैं तो थोड़ी ऑर्बिटल की साइड डिफ्यूज होती जाती है, तो उसमें प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन जो है वो एक प्रकार से आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को, है ना, कम एक प्रकार से स्क्रीन कर पाएगा, तो सिग्मा का मान घटेगा और पेनिट्रेशन पावर का मान भी घटेगा। तो आंसर अपना कौन सा हो जाएगा इसके अंदर, फर्स्ट। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 26। 26 वाला जो क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसके अंदर अपने को पूछा in which case effective nuclear, uh, charge is minimum, ठीक है ना, effective nuclear charge is minimum. तो अपन जानते हैं स्टूडेंट beryllium, beryllium plus two, beryllium plus three, इसके अंदर बेसिकली जेड तो क्या है, सेम, जेड सेम है, इलेक्ट्रॉन घट रहे हैं तो जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, तो सबसे कम जो है वो जेड इफेक्टिव किसका आएगा, बेरिलियम का। आंसर कौन सा होगा, first. Next question 27, screening effect is not observed in, परिरक्षण प्रभाव प्रदर्शित नहीं होता है। देखिए स्टूडेंट्स, इसके अंदर होता क्या है कि अगर इलेक्ट्रॉन का इनर सेल इलेक्ट्रॉन का रिपल्सन होता है, जैसे ये अपना एटम हो गया, ये इलेक्ट्रॉन है, ये इनर सेल इलेक्ट्रॉन है, तो इनर सेल इलेक्ट्रॉन्स का जो रिपल्सन होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, स्क्रीनिंग इफेक्ट, ठीक है ना। अब अगर मान लो कोई सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज, तो सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के अंदर कोई रिपेल करने के लिए दूसरा इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, तो वहां पर सिग्मा कितना होगा, जीरो। तो स्टूडेंट हीलियम प्लस के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, एक। लिथियम प्लस टू के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, एक। बेरिलियम प्लस थ्री के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है, एक। तो आप ये कह सकते हैं इन सब के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन वन है, तो स्क्रीनिंग इफेक्ट इन तीनों केस के अंदर अपने पास सिग्मा कितना होगा, जीरो। तो not observed in fourth, answer will be four. Question number 28, with respect to oxygen maximum valency is shown by. तो स्टूडेंट वैलेंसी सबसे ज्यादा हेलोजन फैमिली के अंदर अपन प्लस सात तक अपन वैलेंसी बताते हैं, तो आंसर कौन सा हो जाएगा इसके अंदर, फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 29, 29 की अगर अपन बात करें, the separation of lanthanoid in ion exchange method is based on. Basically student ये वाला जो पॉइंट है सेपरेशन ऑफ लेंथेनाइड, वो आयन एक्सचेंज मेथड के द्वारा करते हैं, और ये किस पर बेस्ड होता है, साइज ऑफ हाइड्रेटेड आयन। कारण क्या है कि जैसे ये एलिमेंट है स्टूडेंट, आप अगर यहाँ 58 एटॉमिक नंबर से लेकर आप यहाँ 71 तक जाते हो तो Z तो एक से वन बाई वन बढ़ता जा रहा है, बट इलेक्ट्रॉन एंटर कर रहा है किसमें, एफ सबसेल में। और आप जानते हैं कि स्टूडेंट एफ सबसेल का जो सिग्मा होता है वो क्या होता है, वेरी वीक।
वेरी वीक। तो इस साइड में अगर आप जा रहे हो तो स्टूडेंट जेड इफेक्टिव जो है वो काफी ज्यादा बढ़ता है। यहाँ से आप यहाँ गए, इस टाइप से जेड इफेक्टिव जो है वो काफी ज्यादा बढ़ता है, इसलिए साइज में डिफरेंस काफी ज्यादा आएगा, ठीक है ना। और यहाँ से यहाँ तक आते आते काफी ज्यादा जेड इफेक्टिव बढ़ चुका होगा, जिसको अपन लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन के नाम से भी अपन जानते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर साइज में डिफरेंस काफी ज्यादा होगा, तो यहाँ पर size of hydrated ion, water की प्रेजेंस में इनका हाइड्रेशन जो है वो हाइड्रेटेड साइज में लार्ज डिफरेंस होगा, उसके बेसिस पर जो है वो अपन इनको है ना सेपरेट करते हैं। वैसे आपको पता है इनकी प्रॉपर्टीज में काफी ज्यादा सिमिलरिटी होते हैं। अगर अपन बात करें एफ ब्लॉक के एलिमेंट की, चाहे फोर एफ हो चाहे फाइव एफ हो, है ना, इस सीरीज के एलिमेंट प्रॉपर्टी में क्लोजनेस शो करते हैं, क्योंकि आउटर मोस्ट कॉन्फ़िगरेशन तो सेम रहता है, electron enters in pre penultimate shell. तो आप ये कह सकते हो कि इनकी प्रॉपर्टीज में काफी क्लोजनेस होती है, इसलिए इनको अलग करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो अलग करने के लिए अपन आयन एक्सचेंज मेथड काम में लेते हैं और उसका बेस क्या है, साइज ऑफ हाइड्रेटेड आयंस के बेसिस पर अपन इसको अलग करते हैं। क्वेश्चन नंबर अपन बात करें student thirty, valence electron in the element A R three. A के अंदर वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तीन, और बी में कितने हैं स्टूडेंट, छह। तो अगर अपन एनायन की बात करें तो आठ माइनस आठ में से माइनस करेंगे तो इसके पास वैलेंसी इसकी माइनस टू आएगी और ये तीनों इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा तो इसकी आएगी प्लस थ्री। तो स्टूडेंट अपने पास ए प्लस थ्री और बी माइनस टू से अपने को कंपाउंड बनाना है, तो अपने पास कौन सा बनेगा बोलो, A two B three type का कंपाउंड बनेगा। आंसर कौन सा होगा, फोर। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की बात करें स्टूडेंट तो थर्टी वन में अपने को पूछा which of the following is a transition element. तो ट्रांजिशन एलिमेंट के बारे में अगर स्टूडेंट अपने से क्वेश्चन पूछा है तो बेसिकली अपन जानते हैं कि एल्यूमिनियम नॉर्मल एलिमेंट का ग्रुप है, आर्सेनिक भी और रुबिडियम भी। निकल जो है वो एक प्रकार से डी ब्लॉक से बिलोंग करता है और डी ब्लॉक में Z N C D H G को छोड़कर, Z N C D H G को छोड़कर आप कह सकते हो, और एक कॉपरनीशियम ले लो, ये ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं माने जाते, है ना। टेंथ ग्रुप है, सॉरी ट्वेल्थ ग्रुप है, इस ग्रुप को छोड़कर बाकी सभी ट्रांजिशन एलिमेंट होते हैं। तो आप यहाँ पर निकल को आंसर करोगे कि ये ट्रांजिशन एलिमेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका thirty two, element with valence shell electronic configuration N minus one D five N S one. तो ये स्टूडेंट अपन अगर क्रोमियम वाला ग्रुप अपन जानते हैं तो जैसे उसका कॉन्फ़िगरेशन आप three D five four S one होता है, वैसे ही ये कॉन्फ़िगरेशन तो एलिमेंट डी ब्लॉक से बिलोंग करेगा, ठीक है ना, डी ब्लॉक से बिलोंग करेगा। और डी ब्लॉक का जब भी कोई एलिमेंट होता है तो उसका ग्रुप फाइंड करने का एक तरीका होता है कि एन माइनस वन डी और एन एस के इलेक्ट्रॉन आप जोड़ दो तो आपके पास ग्रुप आ जाएगा। और बी सब ग्रुप अपन डी ब्लॉक पे लेके चलते हैं तो यहाँ पर एन माइनस वन डी और एन एस इलेक्ट्रॉन छह आ रहे हैं, तो ये सिक्स्थ बी ग्रुप का एलिमेंट होगा।
क्वेश्चन नंबर 33 के बारे में अगर अपन बात करें, most stable cation of element 113 will be, ये काफी अच्छा क्वेश्चन है। इसके अंदर अपने को अगर 113 की बात करनी है तो ये बोरॉन फैमिली में आएगा। ये अपने पास सेकंड पीरियड, ये थर्ड हो गया, ये फोर्थ हो गया, ये फिफ्थ हो गया, ये सिक्स्थ हो गया, और सेवन्थ के अंदर एलिमेंट कौन सा आएगा, वो 113 होगा। अब कैसे पता लगा, तो आप 113 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो सिक्स्थ रेडॉन 86 इससे जस्ट पहले वाला इनर्ट गैस है, तो आपको पता है कि ये सेवन्थ पीरियड का एलिमेंट होगा। तो सेवन्थ पीरियड का एलिमेंट जो है, तो यहाँ पर अपने पास रेडॉन 86 सिक्स्थ पीरियड का लास्ट हो गया, तो ये seven S five F six D और सेवन पी। आप जानते हो कि सेवन्थ पीरियड के अंदर इलेक्ट्रॉन इस प्रकार से भरे जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉन अपन इस टाइप से भर देते हैं, दो एक इसमें भरा, फिर 14 इलेक्ट्रॉन, फिर बच गए 9 इलेक्ट्रॉन इसमें भर दिए, तो अपने पास यहाँ तक 112 हो गए। एक सौ तेरहवां इलेक्ट्रॉन पी में गया, इसका मतलब सेवन पी वन, इसका मतलब ग्रुप नंबर कैसे, अगर पी ब्लॉक का ये एलिमेंट है तो पी ब्लॉक का एलिमेंट का ग्रुप कैसे पता करते हैं student, N S N P electron plus ten. तो अपने पास दो इलेक्ट्रॉन तो ये हो गए, एक इलेक्ट्रॉन ये, तो 113 है ना, 113 एलिमेंट वाला ये अपने पास तेरहवें ग्रुप का एलिमेंट है, तो ये 13 ग्रुप या थर्ड ए का एलिमेंट हो गया। अब आप स्टूडेंट जानते हो कि इनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। इस ग्रुप का general electronic configuration N S two N P one, जैसे for example two S two two P one है, यहाँ पर three S two three P one होगा, और यहाँ पर अब इसका कॉन्फ़िगरेशन अपन देख चुके हैं student seven S two seven P one. अब होता क्या है, इनर्ट पेयर इफेक्ट आप जानते होंगे स्टूडेंट। इनर्ट पेयर इफेक्ट के अंदर आपने ये पढ़ा है कि यहाँ नीचे जाने पर एनएस इलेक्ट्रॉनों पर अट्रैक्शन जो है वो बढ़ता जाता है। एनएस इलेक्ट्रॉनों पर अट्रैक्शन बढ़ता जाएगा तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ती जाती है। लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी जो है, स्टेबिलिटी जो है वो बढ़ती जाती है। तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट इस ग्रुप की कौन सी है, प्लस वन। तो नीचे जाने पर इवन टेल्यूरियम प्लस, टेल्यूरियम का जो प्लस वन है वो ज़्यादा स्टेबल होगा as compare to plus three. तो यहाँ पर इसकी सबसे ज़्यादा स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी होगी, प्लस वन। आपको पता है थर्टीन ग्रुप के अंदर oxidation state plus one plus three ये पॉसिबल है, लेकिन नीचे जाने पर इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण plus three higher oxidation state की स्टेबिलिटी घटती है, तो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट वहां पर आपको नजर आएगी। तो आंसर यहाँ पर कौन सा होगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है student, M plus three has electronic configuration argon three D ten. तो अपन जानते हैं कि स्टूडेंट आर्गन थ्री डी टेन अगर आपको कॉन्फ़िगरेशन दे रखा है तो आगे तीन इलेक्ट्रॉन वापस से भरोगे तो ये four S two four P one P block का एलिमेंट होगा। तो आंसर कौन सा होगा, P block. Question number thirty five देखो स्टूडेंट, The electronegativity of nitrogen, carbon, silicon and phosphorus are such that. तो अपने को नाइट्रोजन, कार्बन, सिलिकॉन और फॉस्फोरस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो बेसिकली अपने को पता है कि इसमें, अ, बेरिलियम, अगर अपन यहाँ पर वैल्यू आपको पता है तो sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, और जैसे अपन lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, इस टाइप से कम से कम ये दो ग्रुप की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो आपको याद होनी भी चाहिए। तो यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है कितनी है 1.0, इसकी 1.5, इसकी 2.0, इसकी 2.5, इसकी नाइन, 3.0, इसकी 3.5 और यहाँ पर 4.0, यहाँ पर 0.9, यहाँ पर 1.2, यहाँ पर 1.5, यहाँ पर 1.8 और यहाँ पर 2.1 और यहाँ पर 2.5 और यहाँ पर 3.0। तो जो दिए गए एलिमेंट है उसमें सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सिलिकॉन की आएगी 1.8, फिर फॉस्फोरस के 2.1 और उसके बाद में कार्बन 2.5 और उसके बाद नाइट्रोजन। आंसर कौन सा होगा? थर्ड। क्वेश्चन नंबर 36 देखो student, the electron affinity of nitrogen, oxygen, sulphur और क्लोरीन आर सच that. तो देखो स्टूडेंट सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इनमें क्लोरीन की होगी। ऑक्सीजन, सल्फर, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस दे नहीं रखा है अपने को, क्लोरीन अपने को दे रखा है। सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इनमें किनकी होगी? क्योंकि सेकंड ग्रुप की तुलना में तो थर्ड की ज्यादा होती है और इधर जाने पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है, तो क्लोरीन अपना आंसर होगा। तो क्लोरीन एक में दे रखा है अपने को फर्स्ट के अंदर। अब अपन बात करते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 37 की। 37 क्वेश्चन है आयनिक त्रिज्याओं का सही घटता हुआ क्रम होगा। तो correct decreasing order of ionic radii अपने को पूछा है। तो देखो इधर fluorine, chlorine, bromine, iodine, oxygen, sulphur, selenium, tellurium, ठीक है। और एक अपने को अब इसमें एलिमेंट कौन-कौन से इसने डिस्कस किए देखो, एक तो आयोडीन है, एक ब्रोमीन है, एक ये वाला हो गया, एक ऑक्सीजन और एक फ्लोरीन। अब स्टूडेंट एक चीज तो अपने को पता है, क्या पता है देखो, ऑक्सीजन, अ, माइनस टू लिया है और फ्लोरीन माइनस, तो ये आइसोइलेक्ट्रॉनिक हो गए। आइसोइलेक्ट्रॉनिक हो गए तो इन दोनों में से जिसका जेड ज्यादा उसकी साइज क्या होगी, कम होगी। तो इन दोनों में से साइज का ऑर्डर यह आएगा।
यहाँ पर माइनस टू लिखा हुआ है, यहाँ पर माइनस का मतलब ये भी आइसोइलेक्ट्रॉनिक हो गए, आइसोइलेक्ट्रॉनिक हो गए, इसका मतलब जेड जिसका ज्यादा, जेड इफेक्टिव उसका ज्यादा होगा, साइज कम होगी तो इनका ऑर्डर ये होगा। और आई माइनस लिया तो नीचे जाने पर एन का मान बढ़ने से आप जानते हो साइज बढ़ेगी, तो सबसे ज्यादा साइज तो होगी किसकी, आई माइनस की। उसके बाद में आएगी एस सी माइनस टू, उसके बाद बी आर माइनस, ठीक है ना, उसके बाद ओ माइनस टू, उसके बाद एफ माइनस। आंसर कौन सा होगा, फोर्थ। क्वेश्चन नंबर 38 देखते हैं student. The basic character of the oxide MgO, SRO, K2O, NiO, CS2 increasing in the order, increases in the order. तो आपको बेसिकली इसमें इंक्रीजिंग ऑर्डर आपको पूछा है, तो अपन इसमें कौन कौन से दे रखे हैं देखो, एक तो आपको सीजियम दे रखा है, एक बेरिलियम, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम दे रखा है, एक पोटेशियम आपको इसमें दे रखा है, K2O दे रखा है, MgO दे रखा है, एक CS2O आपको दे रखा है, ठीक है ना। और इसके बाद में इस ग्रुप के अंदर यहाँ पर एक NiO दे रखा है आपको, और यहाँ पर, यहाँ पर एक आपको SR दे रखा है, SRO। तो बेसिकली अपने को इसमें आपको पूछा गया है बेसिक कैरेक्टर पूछा, तो बेसिक कैरेक्टर जो होता है, basic nature of oxide and hydroxide, वो क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आईपी। तो इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछा है, तो आपको बेसिक नेचर का इंक्रीजिंग का मतलब आईपी का डिक्रीजिंग ऑर्डर आपको ध्यान देना है। तो सबसे कम बेसिक कौन होगा, इस साइड में जाने पर आप जानते हो आईपी बढ़ता है, आईपी बढ़ता है तो बेसिक नेचर घटेगा, तो सबसे कम आईपी होगा निकल ऑक्साइड का, तो निकल ऑक्साइड का सबसे कम आईपी होगा, उसके बाद में एमजीओ का, ठीक है ना। निकल ऑक्साइड का आईपी ज्यादा होने के कारण बेसिक नेचर क्या होगा, सबसे कम, और ये ऑर्डर आपका क्या आएगा, करेक्ट। तो कुल मिलाकर बात ये स्टूडेंट, ये आपको आईपी से आपको देखना है, आईपी ऑर्डर पता है तो आप ये क्वेश्चन आसानी से कर लिया होगा। क्वेश्चन नंबर 39 देखो student, which is correct order of acidic strength. तो एसिडिक स्ट्रेंथ का आपको ऑर्डर पूछा है, तो इसमें एलिमेंट है एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, फॉस्फोरस और सल्फर। इस साइड में जाने पर आप जानते हो स्टूडेंट ई एन बढ़ती है, और ई एन बढ़ने पर एसिडिक करेक्टर जो है वो बढ़ते हैं। तो A L two O three amphoteric है, एस आई ओ टू है, पी टू ओ थ्री है, पी टू ओ फाइव है और एस ओ थ्री है। तो इस साइड में जाने पर एसिडिक करेक्टर बढ़ेंगे। तो आंसर कौन सा हो जाएगा अपना, ये वाला हो जाएगा। फिर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 40।
इस क्वेश्चन में which of the following set which one does not contain isoelectronic species. तो स्टूडेंट चार ऑक्सीजन के कारण नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो अपन एक से जोड़ेंगे, बट बच गया क्या फिर यहाँ पर P minus three, S minus two और सी एल माइनस। तो चार ऑक्सीजन के कारण अपन इलेक्ट्रॉन बराबर जोड़ देते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। तो बत्तीस बत्तीस इलेक्ट्रॉन चलो सब में जोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और इन सब के पास ऊपर अठारह इलेक्ट्रॉन है, तो अठारह प्लस बत्तीस अपन करेंगे तो इसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो अपने पास C L O four minus में टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे, अठारह माइनस अठारह प्लस बत्तीस, S O four minus two के अंदर अठारह प्लस बत्तीस, इस टाइप से आइसोइलेक्ट्रॉनिक है ये, लेकिन पूछा है कौन सा नहीं है। तो सी एन माइनस के पास फोर्टीन इलेक्ट्रॉन, इसके पास भी फोर्टीन फोर्टीन, ये भी आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, ये भी आइसोइलेक्ट्रॉनिक है। अब जैसे तीन ऑक्सीजन है, तीन ऑक्सीजन तीनों में कॉमन है, तो ऑक्सीजन के कारण चौबीस इलेक्ट्रॉन तो तीनों के अंदर ऑक्सीजन के कारण होंगे, और फिर बी माइनस थ्री और सी माइनस टू और एन माइनस के कारण आप इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ पर आठ आठ इलेक्ट्रॉन और जोड़ सकते हो। तो कुल मिलाकर तीनों के अंदर इलेक्ट्रॉन क्या है अपने पास बराबर, ये भी आइसोइलेक्ट्रॉनिक है, ये वाला आइसोइलेक्ट्रॉनिक पेयर नहीं है, ठीक है ना। तो आंसर कौन सा हो जाएगा अपना थर्ड। क्वेश्चन नंबर 41 देखो student, among the following oxo acid the correct decreasing order of acidic strength. तो एसिडिक स्ट्रेंथ का काफी फेमस ये क्वेश्चन है, H C L O four का एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होगा और सबसे कम किसका होगा, एच सी एल ओ का। अब होता क्या है कि जब आप एक ही एलिमेंट का जब अलग अलग ऑक्सी एसिड की बात करते हैं तो ई एन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, सॉरी चार्ज के। तो यहाँ पर प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट है, यहाँ पर इस टाइप से ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर बढ़ती जा रही है प्लस सेवन तक। तो ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ने पर एलिमेंट अगर सेम है, ऑक्सी एसिड में एलिमेंट सेम है और ऑक्सीडेशन स्टेट अगर मान लो बढ़ रहा है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट पॉजिटिव चार्ज बढ़ने पर एक प्रकार से एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ती है। तो आंसर कौन सा होगा इसमें, फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 42, 42 जो क्वेश्चन है student, the pair that has similar atomic radii. अब स्टूडेंट ये वाला क्वेश्चन जो है ना, इसमें बेसिकली क्या है देखो, स्कैंडियम, इट्रियम, लेंथेनम, ये थ्री डी का एलिमेंट है, ये फोर डी का एलिमेंट है और ये फाइव डी का एलिमेंट है, और ग्रुप कौन सा हो गया स्टूडेंट, ये थर्ड बी, ठीक है ना। अगर अपन बात करें इसमें नेक्स्ट फोर्थ बी के बारे में, तो टाइटेनियम, जर्कोनियम और हाफनियम। स्टूडेंट यहाँ पर एटॉमिक नंबर 21 से 22 हो गया, यहाँ पर 39 से 40 हो गया, यहाँ पर 57 से यहाँ पर 72 हो गया। तो बीच में ऐसा क्यों हो गया, क्योंकि 14 एलिमेंट जो है वो आपके लेंथेनोइड्स आ गए। लेंथेनोइड्स आने के कारण यहाँ पर जेड इफेक्टिव काफी ज्यादा बढ़ चुका है।
यहाँ पर जेड इफेक्टिव काफी बढ़ चुका है लेंथेनम से हाफनियम आने पर, इसलिए जर्कोनियम से हाफनियम सेल बढ़ता है, सेल के कारण साइज बढ़नी चाहिए थी, लेकिन जेड इफेक्टिव इतना बढ़ गया है कि सेल का इफेक्ट आपको नजर नहीं आएगा। यहाँ पर 4D और 5D की करस्पॉन्डिंग एटम्स के साइज जो है ऑलमोस्ट क्या रह जाती है, सेम। तो इसको अपन बोलते हैं लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन। और ये लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन जो है वो 4D और 5D के एलिमेंट्स में आपको नजर आएगा, और बेसिकली ये, अ, थर्ड बी ग्रुप में अप्लाई नहीं कर पाएंगे अपन। तो आपका आंसर जो है इसके अंदर आंसर कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट, थर्ड, क्योंकि ये क्रोमियम, मोलिब्डेनम और टंगस्टन ये थ्री डी का है, ये फोर डी का है, और ये कौन से का है, फाइव डी का। तो मोलिब्डेनम और टंगस्टन की जो रेडियाई है वो ऑलमोस्ट क्या होगी, सेम। बाकी ऑप्शन भी आप देख सकते हो, ऐसा आंसर आपको नहीं मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 43 पे आते हैं student. The increasing order of atomic radii of the following group 13 element is. तो स्टूडेंट अगर अपन बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम की अगर अपन बात करें तो ये अपना second period, third period, fourth period, fifth period और ये सिक्स्थ पीरियड, ठीक है ना। आप जानते हो स्टूडेंट इसमें करस्पॉन्डिंग जो है वो आपकी फोर डी सीरीज वाले एलिमेंट आएंगे और इसमें आपके फाइव डी सीरीज वाले एलिमेंट आएंगे। तो lanthanide contraction four D five D यहीं पर आपको देखा था, तो यहाँ पर साइज में डिफरेंस काफी कम मिलेगा, ठीक है ना, जिसको लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन अपन बोलते हैं। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर ट्रांजिशन कॉन्ट्रेक्शन आएगा। कौन सा कॉन्ट्रेक्शन आएगा, ट्रांजिशन कॉन्ट्रेक्शन। अब अपन बात करें स्टूडेंट कि सबसे कम साइज, वैसे नीचे जाने पर साइज जो है वो बढ़ती है, नीचे जाने पर साइज बढ़ती है, लेकिन एल्यूमिनियम और गैलियम वाला मामला उल्टा हो जाता है स्टूडेंट। गैली, गे, है ना, गैलियम और एल्यूमिनियम में साइज जो है एल्यूमिनियम की स्लाइटली ज्यादा होती है, और यहाँ पर लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन है बट साइज इतनी भी कम नहीं हुई कि इंडियम से कम हो जाए, तो यहाँ पर स्लाइटली ग्रोथ होती है साइज के अंदर। तो आंसर जो है उसके बाद इंडियम और उसके बाद में आएगा टेलुरियम। तो आंसर आपका कौन सा होगा, सेकंड। क्वेश्चन नंबर फोर है ना, 44। तो boron, boron aluminium, boron aluminium, gallium, indium और थैलियम। जैसा स्टूडेंट अभी अभी अपन ने डिस्कस किया है कि यहाँ पर ट्रांजिशन कॉन्ट्रेक्शन आपको मिला था, ट्रांजिशन कॉन्ट्रेक्शन, और यहाँ पर आपको लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन आपको मिला। बेसिकली ट्रांजिशन कॉन्ट्रेक्शन का मतलब जेड इफेक्टिव बढ़ना ही है और यहाँ पर जेड इफेक्टिव बढ़ना ही है, ठीक है ना। लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन मतलब जेड इफेक्टिव यहाँ पर काफी बढ़ेगा, तो जेड इफेक्टिव तो यहाँ पर आईपी को बढ़ा देगा, ठीक है ना। और यहाँ पर साइज वाला मैटर अपन साइज, अ, बढ़ेगी तो आईपी घटेगा, यहाँ पर भी साइज घटेगा। तो एग्जैक्टली इसका जो करेक्ट ऑर्डर होता है कि टेल्यूरियम का आईपी इतना बढ़ जाता है कि वो बोरोन के जस्ट बाद में आएगा, एल्यूमिनियम की तुलना में गैलियम ज्यादा है, उसके बाद आएगा एल्यूमिनियम, और इंडियम का इसमें आएगा सबसे कम। तो ये आईपी का ऑर्डर काफी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। तो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा इसके अंदर? थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट देखो question number 45, 45, which of the following element are discovered later in the Mendeleev periodic table. तो ये स्टूडेंट एलिमेंट जो है ये बाद में डिस्कवर किए थे, इनके बारे में प्रेडिक्शन मेंडलीफ ने कर दिया था। जैसे इसको क्या बोला था, एक का एल्यूमिनियम, इसके लिए जो खाली जगह छोड़ी थी उसको अपन क्या बोला था, एका। और स्कैडियम के लिए उन्होंने एका बोरोन बोला था स्टूडेंट, और इसके लिए एका सिलिकॉन, और इसके लिए एका मैग्नीज। तो ये एलिमेंट जो है बाद में डिस्कवर किए गए थे, ठीक है ना। तो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर 46 की अगर अपन बात करें तो 46 वाला जो क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसके अंदर अपने को क्या पूछा था, एसिडिक, बेसिक और एम्फोटेरिक। तो एसिडिक तो आपका ये हो गया, नॉन मेटल का ऑक्साइड एसिडिक होता है और मेटल का ऑक्साइड जनरली बेसिक अपन लेंगे, और ये काफी फेमस एम्फोटेरिक है ही। तो अपना आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट, फर्स्ट, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो एसिडिक, बेसिक बट एम्फोटेरिक नहीं मिल रहा अपने को, बेसिक, एसिडिक, एम्फोटेरिक मिल रहा है। तो अपने पूछा एसिडिक, बेसिक, एम्फोटेरिक, तो आंसर अपना कौन सा होगा, फर्स्ट होगा student. Question number 47, question number 47, तो covalent radii of nitrogen can be calculated in. तो देखो स्टूडेंट, कोवलेंट रेडियस की जो अपन डेफिनेशन पढ़ते हैं उसके अंदर जिस भी एटम की आप कोवलेंट रेडियस निकालते हो वो सिंगली कोवलेंट बॉन्डेड होना चाहिए। तो आपको सिंगल कोवलेंट बॉन्ड से बॉन्डेड नाइट्रोजन जो है वो केवल इसी कंपाउंड के अंदर मिलेगा। तो आंसर आपका कौन सा होगा? ऐसा सिमिलर क्वेश्चन जैसे ऑक्सीजन की आपको रेडियस चाहिए तो ऑक्सीजन के लिए आपको O three, O two, H two O two, है ना, इस टाइप के ऑप्शन दे रखे हैं। तो आपके लिए Best कौन सा रहेगा, एच टू ओ टू, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड से बॉन्डेड है। तो आंसर इसमें कौन सा होगा, फोर्थ। अब ये वाला जो क्वेश्चन है स्टूडेंट 48, ठीक है ना। अब इस क्वेश्चन के अंदर स्टूडेंट जो है अपने को बॉन्ड लेंथ आपको दे रखी है। अगर मान लो होमोमोलिक्यूल हो तो उसमें तो क्या है स्टूडेंट, जैसे फॉर एग्जांपल किसी की रेडियस का डबल कर दिया तो वो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस हो जाएगा। जैसे मान लो दो एटम है बिल्कुल एग्जैक्टली एक जैसे हैं, तो उनके इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस का हाफ जो कोवलेंट रेडियस होता है और इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस जो रेडियस का आधा होता है, या फिर बॉन्ड लेंथ आपको दे दिया तो बॉन्ड लेंथ का आधा कर दो तो आपके पास इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस आ जाती है या रेडियस आ जाती है। लेकिन अगर हेटेरोमोलिक्यूल हो हेट्रोमोलिक्यूल हो, जैसे ए बी कोई मॉलिक्यूल है, तो उसमें इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस या फिर बॉन्ड लेंथ या फिर बॉन्ड लेंथ जो है उसके लिए एक फॉर्मूला होता है R A plus R B minus zero point zero nine into delta E N. तो ई एन के मान आपको स्टूडेंट दे रखे हैं और अब आपको यहाँ पर आर ए निकालना है तो basically bond length by two करना पड़ेगा। बॉन्ड लेंथ आपको दे रखा है फ्लोरीन का और उसको आप दो से डिवाइड करोगे तो आर ऑफ फ्लोरीन हो जाएगा। इसी प्रकार से आपको अगर बी की जगह पर यहाँ पर हाइड्रोजन है तो are of hydrogen कैसे आएगा, बॉन्ड लेंथ ऑफ हाइड्रोजन आपको जो दे रखा है उसको आप दो से डिवाइड करेंगे, zero point zero nine into delta E N वाला आप फॉर्मूला लगाओगे तो डेल्टा ई एन का मान कितना हो गया स्टूडेंट, यहाँ पर फ्लोरीन और हाइड्रोजन के लिए आप यहाँ से माइनस करोगे तो कितना वन पॉइंट नाइन आ गया। इसको सिंपल कैलकुलेट करना है स्टूडेंट, आंसर आपका इसमें कौन सा आएगा, थर्ड। नेक्स्ट देखो इसके अंदर question number forty nine, forty nine, which has largest jump between I E two and I E three. इसमें होता क्या है कि अगर आपने M से M एक इलेक्ट्रॉन निकाला, फिर आपने दूसरा इलेक्ट्रॉन निकाला, फिर आपने तीसरा इलेक्ट्रॉन निकाला, इस टाइप से यहाँ पर जो एनर्जी का इन्वॉल्वमेंट होगा वो I P one होगा, यहाँ पर I P to होगा, यहाँ पर I P three होगा। अपन जानते हैं कि यहाँ पर कैटायन से इलेक्ट्रॉन निकालते जा रहे हैं, जेड इफेक्टिव बढ़ेगा तो सक्सेसिव I P बढ़ेगा। लेकिन आपको अगर बहुत ज्यादा जंप की बात करनी है, I P to से I P three यहाँ पर काफी जंप आपको नजर आए, उसके लिए जरूरी है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो इनर सेल से निकले या वैलेंस इलेक्ट्रॉन खत्म हो जाए। जैसे मान लो ये दो इलेक्ट्रॉन तो बाहर से निकले, एक सेल अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन खत्म हो गए तभी एक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन से इलेक्ट्रॉन निकलता है तो आईपी मोर देन एक्सपेक्टेड। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है इसके पास में वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है वो सात है, इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है वो तीन है, ठीक है ना, इसके पास पांच है, इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन है और इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, दो। तो आंसर कौन सा होगा, मैग्नीशियम। क्यों? क्योंकि देखो मैग्नीशियम से मैग्नीशियम प्लस बनाओगे, मैग्नीशियम प्लस टू बनाओगे और इससे फिर मैग्नीशियम प्लस थ्री बनाओगे, तो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन थ्री एस टू से निकलेगा, यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन थ्री एस वन से इलेक्ट्रॉन निकलेगा और यहाँ पर two S two two P six से निकलेगा। तो I P one, I P two, I P two, I P three जो है वो काफी ज्यादा इसमें लार्ज डिफरेंस यहाँ पर होगा। तो आंसर कौन सा होगा इसमें, मैग्नीशियम। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, क्वेश्चन नंबर अगर अपन 50 की बात करें, in which of the following compound carbon is suppose to be maximum EN। तो वैसे तो EN तो अपन कार्बन की अपन 2.5 बताते हैं स्टूडेंट, लेकिन होता क्या है कि कार्बन से अगर हाई EN वाला एलिमेंट जुड़ा होता है तो वो इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचेगा, तो इस पर पॉजिटिव चार्ज इसका बढ़ेगा, इसका जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, और जेड इफेक्टिव अगर बढ़ेगा तो EN इसकी बढ़ेगी। तो स्टूडेंट कार्बन से जब फ्लोरीन जुड़े हुए हाई EN वाले जुड़े हुए हैं, तो इसके अंदर सबसे ज्यादा पॉजिटिव चार्ज जो है वो आप इसी पर कंसिडर करेंगे। इस पर प्लस फोर चार्ज है, इसी टाइप से आप ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे तो इस कार्बन का ऑक्सीडेशन स्टेट तो माइनस चार है, तो EN जो है वो बेसिकली पॉजिटिव चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है और नेगेटिव चार्ज के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। इस बेसिस पर सबसे ज्यादा EN किसकी सपोज कर सकते हैं अपन, CF4 में कार्बन की। क्वेश्चन नंबर 51 की अपन बात कर रहे हैं। 51 की अपन बात करें तो number of unpaired 4p electron in the element having atomic number 33। तो 33 वाले का अगर आप कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो आर्गन लिखोगे क्या, आर्गन यहाँ पर 18, कौन से का एलिमेंट है ये, थर्ड का लास्ट है, तो ये फोर्थ का होगा, तो 4s, 4s, 3d और 4p में आप इलेक्ट्रॉन भरोगे तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पर 20 और 10 30 और 3 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर भरोगे, तो P के अंदर 3 इलेक्ट्रॉन है तो अनपेड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर कितने आएंगे बोलो, 3। Number of unpaired electron in four, four P electron in element having atomic number 33, तो इसमें 4p में जो अनपेड इलेक्ट्रॉन है वो 3 आ रहे हैं, तो आंसर अपना कौन सा हो जाएगा इसमें स्टूडेंट 0 3। क्वेश्चन नंबर अपना है second, how many metals give amphoteric oxide among, तो Zn, Zn oxide बनाएगा, कॉपर का ऑक्साइड Sn जो है वो चाहे SnO बनाए चाहे SnO2 बनाए, एल्यूमिनियम अपना ऑक्साइड अगर Al2O3 बनाएगा तो बेसिकली ये एम्फोटेरिक है, ये वाले जो ऑक्साइड है वो क्या है एम्फोटेरिक, और कॉपर का ऑक्साइड एम्फोटेरिक नहीं होगा। तो how many metals, there are 3 metals which form amphoteric oxide. Question number 3 देखो स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 3 में है फर्स्ट लॉन्ग पीरियड। तो बेसिकली अपन बात करें कि first period, second, third, fourth, fifth, sixth और सेवंथ। तो फर्स्ट में इलेक्ट्रॉन एंटर करता है अपना वन एस के अंदर, दूसरे में टू एस टू पी, यहाँ पर थ्री एस थ्री पी और यहाँ पर four S three D four P, यहाँ पर five S four D five P और यहाँ पर six S four F five D six P और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एंटर करते हैं इन सब सेल के अंदर। तो आप जानते हो कि यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन, आप दो एलिमेंट आएंगे, इसके अंदर आठ एलिमेंट आएंगे, इसमें भी आठ एलिमेंट, इसमें अठारह एलिमेंट, इसमें अठारह एलिमेंट, इसमें थर्टी टू और इसमें थर्टी टू। तो ये स्टूडेंट अपना स्मॉलेस्ट हो गया, ये अपना फर्स्ट स्मॉल हो गया, ये अपना सेकंड स्मॉल पीरियड हो गया और ये अपना फर्स्ट लार्ज हो गया। और इसी में अपने को पूछा है तो आंसर अपना कितना हो जाएगा एटीन। अब अपने को पूछा है स्टूडेंट इसके अंदर write the two right side digits of the atomic number of element having I U, है ना, आईयूपीएसी सिंबल यूएनक्यू। तो देखो यूएनक्यू का मतलब अगर अपन बात करें यूएनक्यू, इसका मतलब हो गया अन नील क्वाडियम। अन का मतलब हो गया स्टूडेंट वन, नील का मतलब हो गया जीरो और क्वाडियम का मतलब हो गया, तो राइट साइड के दो डिजिट आपको अगर लिखने हैं तो जीरो फोर आपका आंसर होगा। इसमें पूछा है स्टूडेंट कि निम्न में से कितने कथन गलत हैं, तो नंबर ऑफ इनकरेक्ट स्टेटमेंट, तो चेक कर लेते हैं अपन। Ionization potential and size remain unaffected on Z effect, Z effective increment, मतलब जेड इफेक्टिव बढ़ने के साथ में आयोनाइजेशन पोटेंशियल और साइज जो है वो अपरिवर्तित रहते हैं। तो ये स्टूडेंट अपना स्टेटमेंट गलत हो गया, क्योंकि जेड इफेक्टिव अगर बढ़ेगा, जेड इफेक्टिव बढ़ेगा तो इलेक्ट्रॉन्स पर अट्रैक्शन बढ़ेगा, उससे साइज घटती है स्टूडेंट और आईपी बढ़ता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन बढ़ेगा तो आप कह सकते हो इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होगा, इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होगा तो आईपी आपको ज्यादा देनी पड़ती है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। Metallic character increases when lowering in ionization potential value, तो आईपी अगर घटता है तो इलेक्ट्रॉन निकालना आसान होता है, आसान होने का मतलब मेटेलिक कैरेक्टर इंक्रीज होता है, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। आईपी घटने पर मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ता है। Lanthanide contraction is responsible for higher ionization potential than accepted value for five D series. आप जानते हो स्टूडेंट, अगर अपन बात करें कि फोर डी से फाइव डी जाते हैं तो लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन नजर आता है, मतलब जेड इफेक्टिव बढ़ता है, जेड इफेक्टिव बढ़ता है तो अपने को आईपी जितना सोचते हैं उससे अपने को ज्यादा मिलेगा।
वैसे अपन किसी ग्रुप में नीचे जाते हैं तो साइज बढ़ने के कारण आईपी घटना चाहिए, बट यहाँ पर लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन के कारण जेड इफेक्टिव बढ़ने से आईपी बढ़ जाता है घटने के बजाय। तो आप कह सकते हो लेंथेनाइड संकुचन के कारण फाइव डी जो एलिमेंट हैं उनके आईपी जो है वो आप जो सोचते हो उससे आपको ज्यादा मिलते हैं। स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। Half filled and fully filled electronic configuration does not affect the periodicity in ionization potential. तो आप जानते हो स्टूडेंट, अगर अपन हाफ फील्ड फुली फील्ड की बात करें तो नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरीन में बात करें तो आईपी वैसे बढ़ता है, बट हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन के कारण आईपी नाइट्रोजन का ऑक्सीजन से क्या होता है ज्यादा। इसी प्रकार phosphorus sulphur chlorine half filled configuration के कारण फॉस्फोरस का आईपी जो सल्फर से क्या होता है ज्यादा। तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया जिसमें ये बोला है डज नॉट इफेक्ट, बिल्कुल अफेक्ट होता है आईपी, है ना। तो आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा, जीरो टू। क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं स्टूडेंट, इसमें क्या पूछा है देखो, number of the correct statement regarding the ionization potential value. तो इसमें अपने को नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की बात कर रहा है, तो यहाँ पर two S two two P three है और यहाँ पर two S two two P four है। तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन के कारण इसका आईपी ज्यादा होगा, तो नाइट्रोजन का I P one more than I P one of oxygen बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। I P two of boron is more than I P two of carbon. तो बोरोन आईपी टू का मतलब प्लस से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, कार्बन प्लस से, तो बोरोन प्लस का मतलब टू एस टू कॉन्फ़िगरेशन हो गया, है ना। और यहाँ पर कार्बन का two S two two P two होता है, लेकिन यहाँ पर टू पी वन करना पड़ेगा। तो स्टूडेंट आपने ये जानते हो, आप जैसे बेरिलियम और बोरोन की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर टू एस टू कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पर two S two two P one, तो इसका आईपी बोरोन से क्या होता है ज्यादा। ठीक उसी प्रकार से ये कॉन्फ़िगरेशन जो है वो ज्यादा आईपी रखेगा कार्बन से, तो I P two of boron is more than, ये भी स्टेटमेंट अपना करेक्ट है। अब अपन बात करते हैं स्टूडेंट थर्ड, सोडियम का कॉन्फ़िगरेशन थ्री एस वन होता है, लेकिन आईपी टू की बात कर रहा है, इसका मतलब two S two two P six से इलेक्ट्रॉन निकलेगा। I P one of neon, neon का मतलब हो गया two S two two P six से इलेक्ट्रॉन निकलेगा। अब स्टूडेंट इलेक्ट्रॉन तो कॉन्फ़िगरेशन तो सेम है, बट ये I P to है, इसमें जेड इफेक्टिव बढ़ चुका है। न्यूट्रल की तुलना में कैटायन का जेड इफेक्टिव ज्यादा होता है, ठीक है ना। आइसोइलेक्ट्रॉनिक भी है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक है तो जिसका जेड ज्यादा उसका जेड इफेक्टिव ज्यादा, तो इससे इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होगा। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन जो निकालने में खर्च होगी एनर्जी, यहाँ की तुलना में क्या होगी ज्यादा, I P one of neon की तुलना में क्या होगी ज्यादा। तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। अब स्टूडेंट अपन बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं फोर्थ ऑप्शन के बारे में, आईपी थ्री ऑफ कैल्शियम। तो कैल्शियम के लिए आईपी थ्री का मतलब हो गया यहाँ पर कैल्शियम प्लस टू से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, और आर्गन के लिए ये सिमिलर टाइप का ऑप्शन हो गया, तो इसमें बिल्कुल आईपी थ्री का मान ज्यादा होगा। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन कितने हो जाएंगे, चार जो है वो करेक्ट आंसर आपका होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर अपन बात करें, क्वेश्चन नंबर अपन सेवन की बात करें स्टूडेंट, तो इसमें आपको ये पूछा है कि how many statement is incorrect, how many statement incorrect अपने को पूछा है। तो electron gain enthalpy of noble gases is negative. तो देखो नोबल गैस एलिमेंट जो होते हैं उनकी स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन का डेल्टा एच ई जी वन जो है वो क्या होता है, पॉजिटिव। तो ये स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हुआ। As well as the atomic number increase in period, तो ये स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो गया। As well as the atomic number increase in period, जैसे जैसे एटॉमिक नंबर बढ़ता है तो electron gain enthalpy become more negative, बिल्कुल इस साइड में आने पर डेल्टा एच ई जी का मान जो है वो ज्यादा नेगेटिव होता जाता है। ये स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है ना, इनकरेक्ट हो गया, ये करेक्ट हो गया। In period effective nuclear charge decrease left to right, ये इनकरेक्ट हो गया। पीरियड में आप अगर लेफ्ट टू राइट जाते हो तो जेड इफेक्टिव इंक्रीज होता है, जबकि इसमें क्या दे रखा है, डिक्रीज, तो ये भी अपना इनकरेक्ट हो गया। Addition of more than one electron to a atom is always endothermic process, तो एंडोथर्मिक प्रोसेस के बारे में बोल रखा है। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट कि अगर मान लो अक्स जो है वो एक इलेक्ट्रॉन लेकर क्या बनाए, अक्स माइनस, फिर अगला इलेक्ट्रॉन लेकर अक्स माइनस टू बनाता है, यहाँ पर डेल्टा एच ई जी वन होगा और यहाँ पर डेल्टा एच ई जी टू होगा। ये तो हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव होगा और ये मैग्नीट्यूड हमेशा इससे ज्यादा होता है। इसका मतलब ये वाला टर्म जो है, ये प्रोसेस जो है वो हमेशा क्या होता है, एंडोथर्मिक होगा, पॉजिटिव होगा। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया, ये करेक्ट, ये करेक्ट, ये इनकरेक्ट, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, जीरो टू। क्वेश्चन नंबर एट की अगर अपन बात करें तो ये क्वेश्चन जो है ना स्टूडेंट आपके लिए एक फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, जिसमें अगर डेल्टा ई एन आपको दे रखा है तो परसेंटेज आयोनिक कैरेक्टर आप निकाल सकते हो, sixteen into delta E N plus three point five into delta E N का स्क्वायर। तो यहाँ पर डेल्टा ई एन का मान आपको दे रखा है, तो इसको आप दो से मल्टीप्लाई कर लो, थ्री पॉइंट फाइव और दो के स्क्वायर से आप इसको, तो आंसर फोर्टी सिक्स आ जाएगा इसके अंदर, forty six. Question number nine, देखो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 9 के अंदर अपने को क्या पूछा है, how many diagonal relationship are present in Mendeleev periodic table. तो मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल के अंदर लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, यहां पर अपने पास मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और सिलिकॉन, तो ये तीन डायगोनल रिलेशनशिप वाले अपने पास पेयर हैं जिनके बारे में ये क्वेश्चन है। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, 0 3। और लास्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं students, in which of the group transition contraction is maximum observed. तो अभी अभी अपन ने बात की थी कि बोरॉन वाला जो फैमिली है, बोरॉन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम, तो transition contraction only in 13 या थर्ड ए ग्रुप के अंदर आपको मैक्सिमम आपको नजर आएगा। जनरली अपन इसी ग्रुप की बात करते हैं, तो आंसर आपका इसमें कौन सा हो जाएगा, 13, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि आपका ये पेपर अच्छा हुआ होगा और आपने किसी भी क्वेश्चन का आपने सॉल्यूशन देखा है तो आपको सारा कंसेप्ट उससे आसपास का क्लियर हुआ होगा, है ना। तो आप इसी प्रकार से आप टेस्ट देते रहिए, नेक्स्ट पेपर भी आपका बहुत ही अच्छा हो। इसी के साथ थैंक यू वेरी मच।